वो आपका जाएगा जो बैलेंस 20% है। तो इस तरह से मैंने आपको बता दिया कि लेआउट आपको बता दिया कि आपको अभी कहाँ फोकस करना है। और अभी मैं आपको स्टार्ट करने वाला हूं, आपके क्वेश्चंस जो हैं वो मैं भी शेयर करूंगा स्क्रीन के ऊपर। जय हिंद एनएस, आपका स्वागत है। अभी तक हमने जस्ट जो प्रीवियस क्लासेस में जो हमने कवर किया था उसको रिकैप किया है और अभी हम स्टार्ट करते हैं, आपको एक एक करके जो क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आप कंफर्म करें कि आपको स्क्रीन पे जो मैं दिखा रहा हूं, शेयर कर रहा हूं, वो क्लियर दिख रहा है। वेलकम अंसारी, गौतम आपका भी स्वागत है। आ, क्या आप स्क्रीन पे जो है वो अच्छे से देख पा रहे हैं question paper? Chat off, mic off, हाँ ये तो किया हुआ है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, what do you understand by life skill? तो जो भी लाइफ स्किल है जो आपके उसको डब्ल्यू एच ओ ने जो डिफाइन किया हुआ है उसका डेफिनेशन नीचे लिखा हुआ है। W H O has defined life skill as ability for adopting positive behaviour that enable individuals to deal effectively with the demand and challenges of everyday life. तो इसमें आपको कुछ वर्ड को हमने बोल्ड कर रखा है। बीजीएमआई लवर नो सर, अच्छा आपको लग रहा है कि देखने में दिक्कत आ रही है, बट यहाँ हमने चैट को ऑफ कर रखा है। आ, कोशिश करता हूँ कि देखता हूँ चैट को कैसे हम डिसेबल कर सकते हैं। स्क्रीन में चैट तो एक मिनट, चैट को डिसेबल यहाँ पे add the chat widget on the prism by, ठीक है, चैट कैमरा ऑन, ठीक है, हाँ इट्स ओके, वी मैनेज। चलो थैंक यू विश्वकर्मा। गौतम, कोशिश करेंगे, मैं अभी आपको रिपीट करने की कोशिश करूंगा। और वैसे भी आप अगर देखोगे तो फॉन्ट हमने काफ़ी बड़ा रखा है, तो इससे आपको उतनी दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे पहले जो मैंने आपको यहाँ पे स्क्रीन पे जो शेयर किया हो किया हुआ है क्वेश्चंस, उसमें अगर आप देखेंगे तो कुछ वर्ड हैं जो बोल्ड किए हुए हैं। तो जो बोल्ड किए हुए वर्ड हैं वो आपके कीवर्ड हैं, कैचवर्ड हैं, उनको ध्यान रखना है। इस बार जो परीक्षा होगा वो पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टाइप होगा।
और it has to be bilingual. Bilingual में जो दो भाषा यूज किया जाएगा वो होगा हिंदी और English. और हिंदी और English में क्या है कि चूंकि जैसा कि आपको मालूम होना चाहिए कि पैन इंडिया में जो हमारे ncc के काम करने वाले लोग हैं वो अलग-अलग स्टेटों से आते हैं, तो एग्जैक्ट हिंदी का जो ट्रांसलेशन है वो स्टेट वाइज में थोड़ा फर्क आ सकता है, क्योंकि English वर्ड का हिंदी में जब हम ट्रांसलेट करते हैं तो उसके बहुत सारे होता है। तो वैसे सिचुएशन में मैंने यहाँ पे बाइलिंगुअल में हिंदी और English दोनों को यूज करने की कोशिश की है कि ताकि आपको समझने में आसानी हो। लेकिन जब कभी आपको कंफ्यूजन हो, चूंकि आपके जो प्रश्न पत्र हैं वो दोनों भाषाओं में है, हिंदी और अंग्रेजी, तो आप फर्स्ट प्रायोरिटी जो है उस दोनों में आप English वर्ड को ही देंगे। जैसे पहले क्वेश्चन से ही लेते हैं कि यहां पे लिखा हुआ है what do you understand by life skill. जीवन, उसका जो हिंदी में उन्होंने लिखा है जीवन कौशल से आप क्या समझते हैं। तो जीवन, अब लाइफ स्किल का जो ट्रांसलेशन है वो जीवन कौशल भी हो सकता है, जीवन पद्धति भी हो सकता है, जीने का तरीका भी हो सकता है। तो हिंदी में आप देखेंगे कि शब्दों में फर्क या थोड़ा सा उसके जो समानांतर शब्द हैं, समान अर्थ रखने वाले, वो भी इस्तेमाल हो सकते हैं। लेकिन चूंकि हमारा जो मेन स्क्रिप्ट है, जो मेन हमारा टेक्स्ट बुक है वो English बेस्ड है, तो जब वैसे सिचुएशन आए कि जहां पर आपको हिंदी शब्द को समझने में दिक्कत आ रही है तो आप उसमें English शब्द जो है उसके जो English क्वेश्चन पेपर है उसको देखें और उसके जो वर्ड हैं उसके वैल्यू देखें कि उसका नजदीकी वैल्यू कौन सा है, उसी आंसर को टिक करना है। तो इस तरह से पहला जो क्वेश्चन बन रहा है what do you understand by life skill. तो लाइफ स्किल को जो WHO ने डिफाइन किया है, ability for adopting positive behaviour that enable individuals to deal effectively with the demand and challenges of everyday life. सकारात्मक व्यवहार को अपनाने की क्षमता के रूप में परिभाषित किया गया है जो व्यक्ति को रोजमर्रा की जिंदगी की मांगों और चुनौतियों से प्रभावी ढंग से निपटने में सक्षम बनाता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये जो हिंदी ट्रांसलेशन है ये आपका लग रहा है कि गूगल से किया हुआ है। तो गूगल से जब आप ट्रांसलेट करते हैं तो जो उसका स्पिरिट है, जो उसकी आत्मा है, भावना है, वो थोड़ी बदल जाती है। तो आपको इवन आप अगर हिंदी भाषी भी हैं तो आपको समझने में थोड़ी दिक्कत आएगी। तो मैं आपको English बोलूंगा, हिंदी लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, और मैं कोशिश करूंगा कि English को हिंदी में आपको समझाने की। तो जैसा कि मैंने बताया कि लाइफ स्किल जो होता है, जो जीवन कौशल या जीवन की जो पद्धति है या जीवन जीने का जो तरीका है, वो एक आपकी काबिलियत है जो आपके पॉजिटिव बिहेवियर, जो सकारात्मक बिहेवियर है आपका, उसको अडॉप्ट करना, ताकि जो आप हैं इंडिविजुअल जो है वो इफेक्टिवली, जो मतलब इफेक्टिवली जो उसके व्यक्तिगत जिंदगी में जो डे टू डे लाइफ में जो चैलेंजेज आते हैं, जो उसकी उसके सामने जो उसके प्रॉब्लम्स आते हैं, उसको वो इफेक्टिवली जो है हैंडल कर पाता है। तो यही एक लाइफ स्किल है कि आप अपने आने वाले जिंदगी में जो भी आपके सामने चुनौतियां आती हैं, जो भी आपके सामने डिमांड आता है, उसको आप प्रभावी तरीके से उसको हैंडल कर पाते हैं। अब हम पहुंचते हैं इस दूसरे प्रश्न के ऊपर। What are the ten core life skill which help in enhancing the personality of an individual? किसी भी व्यक्ति के जो व्यक्तित्व है उसका, इंडिविजुअल का, उसको आप कैसे बढ़ा सकते हैं? तो उसके आपके टेन स्किल हैं, टेन फार्मूला है, टेन मेथड है। जो वो मेथड है वो यहाँ पे आपको लिखा हुआ है। लेफ्ट साइड आप देखेंगे English में लिखा हुआ है और उसके राइट साइड में जो है आपको हिंदी में लिखा हुआ है। उनमें से पहला है सेल्फ अवेयरनेस, आत्म जागरूकता। आप कितने सजग हैं, अगल बगल के माहौल में क्या चल रहा है उससे आप कितने अवगत हैं, ये एक आपके लाइफ को इन्हांसमेंट करने में, पर्सनालिटी को आपको इंप्रूव करने के अंदर ये स्किल आपको मदद करता है। आप अगर जागरूक नहीं होंगे, अगल बगल माहौल क्या चल रहा है, तो फिर आपका व्यक्तित्व का विकास नहीं होगा। मैं ये जो दस पॉइंट हैं इनको डिटेल में नहीं समझाऊंगा, और क्योंकि ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव में आपको ये नहीं आएगा कि सेल्फ अवेयरनेस को एक्सप्लेन करें, आपको आएगा कि इनमें से कोई भी जो ये दस है, दस में से चार पॉइंट डाला होगा और एक जो चौथा होगा, तीन पॉइंट डाला होगा, चौथा पॉइंट जो होगा इनमें से नहीं होके कोई अलग होगा जो ऑड होगा, तो आपको उसमें से ऑड को सेलेक्ट कर देना है। या हो सकता है कि आउट ऑफ फोर थ्री जो है ऑड होगा और फोर्थ वन जो करेक्ट होगा वो इन्हीं दस में से कोई एक होगा। तो आपको जब ये दस पॉइंट पता होंगे, दस दस वर्ड जो है, तो आप उनमें से आसानी से उस चीज को सेलेक्ट कर सकते हैं। आ, अभी अंसारी ने बोला है सर हिंदी वाला नहीं दिख रहा है। कोई बात नहीं, मैं हिंदी वाले को रिपीट कर दूंगा। और आप अगर आपके स्क्रीन पे क्लियर नहीं दिख रहा है तो आप अपने जो यूट्यूब खोल रखा है उसके राइट कॉर्नर पे जाइए, वहां पे एक सेटिंग होगा, सेटिंग में जाके देखिए आपका रिजोल्यूशन क्या है स्क्रीन का। अगर आपका 144 या 240 होगा तो आपको हेजी दिखेगा, आप उस सेटिंग को मैक्सिमम कर दीजिए या ऑटो कर दीजिए। आपको 360 और उसके ऊपर, 360 और अगर 480 के आसपास है तो आपको क्लियर दिखेगा। और अगर आपके पास इंटरनेट अच्छा है, बैंडविड्थ अच्छा मिल रहा है, तो आप उसको 720 तक जा सकते हैं। ये जो मैं अभी ट्रांसमिट कर रहा हूं एचडी मोड में कर रहा हूं, तो आपको यूट्यूब के ऊपर मैक्सिमम 720p के अंदर मिलेगा और 720 के ऊपर आपको ये क्लियर दिखाई देगा। फिर भी आपके सहूलियत के लिए मैं इसको हिंदी और English दोनों को बोलूंगा। तो अभी हम बात कर रहे थे कि जो इंडिविजुअल की पर्सनालिटी है उसको इन्हांस करने के क्या दस तरीका है, क्या दस फार्मूला है। उस फार्मूले का ऑटो है, चलो कोई बात नहीं, अगर ऑटो है तो इसका मतलब है कि आपका जो भी मोबाइल नेटवर्क है उस वहां पे सफिशिएंट बैंडविड्थ नहीं है। और अगर आप देखें, अगर ऑटो के बाद में वो बगल में ब्रैकेट में लिखा हुआ आता है कि ऑटो में भी वो किस रिजोल्यूशन पे चल रहा है, तो उससे वन स्टेप आप अप करके देखें। तो इसमें से सबसे पहला पॉइंट है सेल्फ अवेयरनेस। सेल्फ अवेयरनेस को हिंदी में जो यहाँ पे लिखा हुआ है आत्म जागरूकता। सेल्फ अवेयरनेस बेसिकली आपको होता है कि आपके माहौल में, आपके अगल बगल, समाज में, क्लास में, स्टेट में, नेशन में, हर जगह जो है क्या चल रही है, क्या हो रहा है, क्या इवेंट घट रहा है, कैसे कैसे सिचुएशन फोल्ड अप हो रहा है। तो ये सेल्फ अवेयरनेस बहुत जरूरी है ताकि आप अपनी पर्सनालिटी को उसी के हिसाब से अडॉप्ट कर सकें और उसी के मुताबिक अपने आप को इंप्रूव कर सकें। इसके बाद जो सेकंड पॉइंट है एम्पैथी, जिसको हिंदी में लिखा हुआ है सहानुभूति। ये भी एक आपकी पर्सनालिटी का अभिन्न अंग है। अगर आप बहुत अच्छा पर्सनालिटी है लेकिन अगर आपके अंदर एम्पैथी या सहानुभूति नाम की चीज नहीं है, वो पर्सनालिटी फेल होनी ही होनी है और वो बेकार है। तो एम्पैथी और सहानुभूति, ये जो दूसरी क्वालिटी है, ये बहुत जरूरी है, जिससे कि हम अपने व्यक्तित्व को विकास कर सकते हैं, ऊपर उठा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तीसरा जो पॉइंट है वो है क्रिटिकल थिंकिंग। इसका हिंदी में जो लिखा हुआ है गंभीर सोच। क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब हम सभी मनुष्य हैं, मनुष्य के पास अगर आप बॉडी को देखेंगे तो बॉडी में आपके ऊपर सबसे ऊपर जो है दिमाग होता है, पेट उसके नीचे होता है। कहने का मतलब मानव और मनुष्य को बाकी प्रजातियों से भिन्न क्यों है? क्योंकि बाकी जो प्रजातियां हैं, जो एनिमल्स हैं, अगर आप उनको देखेंगे तो उनमें मस्तिष्क और पेट, हृदय, ये सब एक लाइन में होते हैं। जबकि मनुष्य के अंदर अगर आप देखेंगे तो हमारे ऊपर सबसे ऊपर मस्तिष्क होता है, ब्रेन होता है, और उसके बाद हमारा दिल होता है और उसके नीचे फिर हमारा पेट होता है। तो ये आप एक कह सकते हैं कि जो ईश्वर ने हमें बनाया है उसी ऑर्डर के मुताबिक बताया है। सबसे पहले हमें अपने मस्तिष्क को वरीयता देनी है, प्रियोरिटी जो है सबसे पहले ब्रेन को देनी है, उसके बाद आपको दिल को देनी है और तीसरा आपको पेट को देना है। तो उसी में ये शब्द आता है गंभीर सोच, क्रिटिकल थिंकिंग। गंभीर सोच बहुत जरूरी है क्योंकि कोई भी घटना होती है, कोई भी चीजें होती हैं, जब तक आप उसको अच्छे तरीके से सोचेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तब तक आप उसके ऊपर काम नहीं कर सकते और उसको अच्छे से जब तक समझेंगे नहीं तो आपका जो एक्शन होगा, आउटपुट होगा, वो फिर अच्छा नहीं होगा। तो क्रिटिकल थिंकिंग, गंभीर सोच जो है पर्सनालिटी डेवलपमेंट इन्हांसमेंट का एक अभिन्न अंग है। आ, Star ji good evening sir, जय हिंद। रुक्मिनी, खुशबू अंसारी, बहुत खुशी है कि आप लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। और अभी हमने जो पिछला सेशन सैटरडे को हमने किया था उसी को मैं आगे कंटिन्यू कर रहा हूं। और अभी मैं आपको पर्सनालिटी डेवलपमेंट के अंदर तकरीबन 20 से 30 प्रश्न करवाऊंगा। इस सिर्फ 30 प्रश्न को जिसने कर लिया उसके सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन के का जो है 15 से 21 प्रतिशत का जो तैयारी है वो कंप्लीट हो जाएगा। शुरू के जो ये 20 प्रश्न मैं जो हैंडल करूंगा वो ए, बी और सी के कॉमन होंगे। 21वें के बाद जो आगे का जो प्रश्न होगा वो बी और सी के लिए एक्सक्लूसिव होगा। क्योंकि ये हमारा जो सेशन है वो सारे कैडेट्स के लिए है, उसमें से बहुत सारे कैडेट्स ए की भी तैयारी कर रहे हैं, बी की भी तैयारी कर रहे हैं और सी की भी तैयारी कर रहे हैं। तो इस तरह से मैंने अपने जो आपके जो ये कैप्सूल बनाया है इस तरह से बनाया है कि हर बच्चे इसका फायदा उठा सके। सर मेरा बहुत सारा क्लास नहीं हो पाया है, आप चिंता मत करें। आप अगर इस चैनल पे हैं तो अभी से लेके एग्जामिनेशन तक आपके सारे थ्योरी पेपर के क्लास मैं यहां चला दूंगा और प्रैक्टिकल से संबंधित मैं आपको कैप्सूल दे दूंगा, वीडियो दे दूंगा। उनको देख के अगर आप यहां पर जो भी ncc exam का जो Playlist है, अगर आपने उस Playlist के सारे वीडियो को देख लिया तो आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी। आपके इंस्टीट्यूट में दूरी के वजह से, शेड्यूल के वजह से या किसी वजह से अगर कोई क्लास नहीं हुआ है तो उससे आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। वो सारा क्लास आपको यहां पे मिल जाएगा और आपकी तैयारी पूरी हो जाएगी एग्जाम के लिए। जैसा कि मैंने बताया था पहले, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, इस बार का सारा एग्जाम जो है ए, बी और सी का वो ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, जिसके अंतर्गत आपको एमसीक्यू है, मल्टीपल चॉइस आपके वाले क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपको चार चॉइस दिया हुआ होगा। आउट ऑफ फोर आपको एक सेलेक्ट करके टिक करना है। ए, बी और सी में आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, एमसीक्यू टाइप। आंसर आपको डिपेंड करता है कि आपके बटालियन या किस लेवल पे आप एग्जाम दे रहे हैं, लेकिन बी और सी में ओएमआर सीट का इस्तेमाल होगा। ए के अंदर ओएमआर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन प्रश्न का जो पैटर्न है, जो क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो एमसीक्यू ही होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, मल्टीपल चॉइस टाइप का होगा और उनमें से एक करेक्ट आंसर को टिक करना है। इसमें मेरे तरफ से आप लोगों के लिए एक सुझाव है कि कभी भी जब भी कंफ्यूजन हो कि इनका कौन सा बेस्ट आंसर है, जो आपको सबसे बेस्ट लगे उसी एक को टिक करें।
क्योंकि एक से अगर आपने ज्यादा टिक किया और उन दोनों में से एक सही भी है बट बाय डिफॉल्ट वो आपका आंसर रॉन्ग में काउंट हो जाएगा। तो कभी भी ये नहीं कि चारों टिक कर दो, मशीन है वो कंफ्यूज हो जाएगा, वो तो आपको उसके मार्क्स दे देगा। तो ऐसा मत करना। पर्सनालिटी डेवलपमेंट के जो हर क्वेश्चन है वो आपके पांच मार्क्स के होंगे। अगर आपके प्रश्न का उत्तर सही है आपको पांच नंबर मिलेगा, और अगर आपके प्रश्न के उत्तर गलत हो गए तो पांच नंबर आप लूज कर जाओगे। तो ये सुनिश्चित करना कि किसी भी प्रश्न के उत्तर एक ही देना है, एक से ज्यादा नहीं देना है। टिक करना जो होगा, या जिसको आपको एचबीओ पेंसिल से, एचबी पेंसिल से आप डार्क सर्कल बनाएंगे या मार्क करेंगे, वो आउट ऑफ फोर वन ही होना चाहिए, ये नहीं कि चारों मार देना है। तो अब हम वापस फिर से क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। जो आपका जो नेक्स्ट पॉइंट है, जो आपकी पर्सनालिटी इन्हांसमेंट को अफेक्ट करता है, इंप्रूव करता है, वो है क्रिएटिव थिंकिंग, रचनात्मक सोच। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मनुष्य जाति के अंतर्गत जो मस्तिष्क होता है, दिमाग होता है, ब्रेन जो होता है, वो सबसे ऊपर होता है। और ब्रेन का एक इनहेरेंट क्वालिटी है थिंकिंग। हम हमेशा कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं। तो जब आप सोचते हैं तो कोई भी थिंकिंग जनरली आप कह सकते हैं तीन तरह की होती है, एक क्रिएटिव, एक डिस्ट्रक्टिव, एक यूज, यूजलेस थिंकिंग जिसका कोई लॉजिक नहीं हो। तो अभी ये तीनों थिंकिंग आपके दिमाग में होती है, और आपको अगर पर्सनालिटी को इंप्रूव करना है, इन्हांस करना है, तो आपको किसको प्रमोट करना है? क्रिएटिव थिंकिंग, रचनात्मक सोच। वैसे चीजों को दिमाग में लाएं जो आपको क्रिएटिविटी देता हो, जो आपको पॉजिटिविटी, पॉजिटिविटी देता हो, जो आपको आगे की तरफ बढ़ाए। कोई भी निगेटिव थिंकिंग जो होगा या जो डिस्ट्रक्टिव थिंकिंग होगा वो आपको भी नुकसान पहुंचाएगा, आपके फैमिली को नुकसान पहुंचाएगा, आपके समाज को नुकसान पहुंचाएगा और आपके देश को भी नुकसान पहुंचाएगा। तो आपको ये जोर देना है कि आपकी जो पर्सनालिटी है उसको इन्हांस करने के लिए आप क्रिएटिव थिंकिंग के ऊपर फोकस करेंगे, जोर देंगे और उसी पर आगे बढ़ेंगे। और क्रिएटिव थिंकिंग का जो हिंदी रूपांतरण है वो है रचनात्मक सोच। इसके बाद आता है नेक्स्ट जो आपका पांचवा पॉइंट है वो है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल। इसका हिंदी है समस्या समाधान कौशल। पर्सनालिटी डेवलपमेंट के अंदर जो है आपका जो एनहांसमेंट का जो होता है उसमें एक आता है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल। आपने देखा होगा कि जैसे आप ncc में आते हैं, ncc आप ज्वाइन करते हैं, तो आप एक टीम और ग्रुप की तरह काम करते हैं। डे टू डे आपके सामने प्रॉब्लम्स आती हैं, आप as a team, as a group उसको आप सॉल्यूशन देते हैं। और आपने देखा होगा कि आपके स्कूल और क्लास में ही जो मॉनिटर है या जो आपका ग्रुप का लीडर है वो क्यों आप उसको लीडर मानते हैं? वो ये रीजन है कि आपके पास जब भी कोई प्रॉब्लम आता है वो उसको सॉल्यूशन में कन्वर्ट करके आपको देता है। तो किसी भी समस्या का समाधान ढूंढना ये अपने आप में एक टैलेंट है, ये एक स्किल है। तो अगर आपकी पर्सनालिटी इंप्रूव करे, एनहांस हो, आगे बढ़े, इसके लिए जरूरी है कि आपके अंतर्गत ये जो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है, समस्या का समाधान खोजने का जो हुनर है, ये आप में होना चाहिए। तो पांचवा पॉइंट जो है वो है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, समस्या समाधान कौशल। और ये जो चीजें मैं बता रहा हूं, आप अगर कल को किसी भी साक्षात्कार में, इंटरव्यू में अगर आप बैठेंगे तो कोई भी जो इंटरव्यू लेने वाला आदमी होता है आपसे जब डिस्कस करता है तो वो कुछ भी बातें करेगा, लेकिन उसके बैक ऑफ माइंड में ये सब चीजें चलती हैं और वो आपको इन्हीं सारे मुद्दों के ऊपर आपको एनालाइज करता है कि क्या आपके पर्सनालिटी में ये सारे पैरामीटर हैं, क्या आपका जो पर्सनालिटी है वो ये चीजों को दिखाता है कि नहीं दिखाता है। तो ये जरूरी है कि इन चीजों को ध्यान दें और खास करके जो English में जो वर्ड यूज किए गए हैं उनको दिमाग में बिठा लें और अपने नोटबुक में उसको नोट कर लें। उसके बाद नेक्स्ट आता है डिसीजन मेकिंग। आपने सोच लिया, क्रिएटिव थिंकिंग कर लिया, आप अवेयरनेस, सेल्फ अवेयरनेस भी आप में ठीक ठाक है, आपने उसको प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल भी कर आप में है, लेकिन उससे फिर एक, एक आता है अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है डिसीजन मेकिंग। क्या आपने जो भी एनालिसिस किया प्रॉब्लम को, उस प्रॉब्लम, हाँ तो अभी हम थे डिसीजन मेकिंग। तो उसके बाद जो हमारा सिक्स्थ पॉइंट्स आता है वो आता है डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी थोड़ा सा डिस्टरबेंस आ गया था, चलिए अभी क्या कर सकते हैं, क्लास के अंतर्गत जो आपके दोस्त होते हैं उनको आप रोक नहीं सकते हो। हमने फ्लाइट मोड में डाल रखा था, फिर भी अभी उन्होंने कॉल कर दिया व्हाट्सएप के ऊपर, तो इसलिए थोड़ा सा ये आपका क्लास डिस्टर्ब हुआ, इसके लिए खेद है। तो अभी हम आ जाते हैं आपके नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नेक्स्ट पॉइंट है डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग का जो हिंदी है वो है निर्णय लेना। आपने प्रॉब्लम आया, आपने उसके ऊपर क्रिएटिव थिंकिंग की, क्रिटिकल थिंकिंग की, सब कुछ किया, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल लगाया। लगाने के बाद उसके जो सॉल्यूशन है वो आपके मान लीजिए कि तीन सॉल्यूशन है। एक सॉल्यूशन ए, सॉल्यूशन बी और तीसरा हो गया सॉल्यूशन सी। उसके बाद आता है कि क्या आप में ये कैपेबिलिटी है कि आप उस जो सॉल्यूशन आपने निकाला, ऑप्शन जो आपको निकला, क्या वो ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो वो जो निर्णय लेना होता है कि which option will be most appropriate और करेक्ट, वो भी एक पर्सनालिटी इन्हांसमेंट का इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। डिसीजन मेकिंग, जैसे कि अभी मैं आपको बता रहा था कि इस बार के सारे एग्जाम जो होंगे वे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। अब ऑब्जेक्टिव टाइप में जब आपने पढ़ना शुरू किया तो आपने चार ऑप्शन आपके पास हैं, उस चारों ऑप्शन को जब आपने पढ़ा तो उसमें आपको लगा कि यार ये दो तो ठीक है, गलत है, इसको हमने रूल्ड आउट कर दिया। बट दो में आपको कंफ्यूजन हो गया कि यार ये भी सही है, ये भी सही लग रहा है, तो वहां पे आपको डिसीजन लेना पड़ेगा अपने एक्सपीरियंस से, अपने नॉलेज से, अपने हुनर से कि इन दोनों में से which one is best, which one is most appropriate, which one is most near to correct answer. तो एक डिसीजन लेना जो होता है वो एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है और वो आपके अंतर्गत होना चाहिए कि डिसीजन लेना। हो सकता है कि डिसीजन आपका रॉन्ग भी हो, हो सकता है कि डिसीजन आपका राइट भी हो। तो राइट और रॉन्ग वो आपके अनुभव, तजुर्बा, आपका नॉलेज, उन सब पे निर्भर करता है। लेकिन डिसीजन न लेना, असमंजस की स्थिति जो है वो और भी विनाश का कारण होती है। तो राइट रॉन्ग डिसीजन जो भी है, आपको डिसीजन लेने की क्षमता आप में होनी चाहिए। और डिसीजन अगर आप ऊपर के जो चीजें हैं आप उन सबको ध्यान में रखते हुए लोगे तो you will feel कि 99% आपका जो डिसीजन होगा वो करेक्ट होगा। उसके बाद आता है आपकी पर्सनालिटी का जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, जिसको कि हिंदी में बोलते हैं पारस्परिक संबंध। आ, अभी एक प्रश्न किया है एमटी गेमर ने, सर पेंसिल यूज कर सकते हैं? अभी मैंने जो बोला, अगर आपको ओएमआर सीट दिया गया है, ओएमआर, ओएमआर बोले तो उसका फुल फॉर्म है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन सीट। तो ये जो सीट होता है इसमें आपके एक साइड में, लेफ्ट साइड में आपके प्रश्न के नंबर लिखे होंगे 1 2 3 4 5 6 7 8, और उसके राइट में ए बी सी डी करके लिखा होगा लेटर, और उसके ऊपर गोल सर्कल या स्क्वायर जो है, सर्कल, सर्कल या स्क्वायर बना होगा। तो उसमें आपको इस, इन सब में जब ओएमआर सीट मिलता है तो सबसे पहले ओएमआर सीट के ऊपर में एक इंस्ट्रक्शन लिखा रहता है, सूचना लिखा रहता है। साथ ही साथ आपके प्रश्न पत्र के ऊपर भी सूचना लिखा रहता है कि जो ओएमआर सीट है उसको किस चीज से डार्क करना है। कहीं कहीं पे इंस्ट्रक्शन में लिखा रहता है कि आप एचबी पेंसिल से इस्तेमाल करके डार्क करना है, कहीं कहीं पे लिखा रहता है कि ब्लैक पेन से करना है, कहीं हो सकता है लिखा हो ब्लू पेन से करना है। तो मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि अभी चूंकि ये फर्स्ट टाइम एग्जामिनेशन हो रहा है और आपको नहीं पता है कि किस चीज से होगा, तो आप एग्जामिनेशन हॉल में जब जाएंगे तो तीनों चीज आपके पास होना चाहिए। एचबी पेंसिल के साथ साथ इरेजर, दूसरा ब्लू पेन, तीसरा ब्लैक पेन। तो अभी तक जितने भी ये ओएमआर के एग्जामिनेशन होते हैं उन तीनों में यही तीनों का इस्तेमाल होता है, या तो ब्लैक, या तो ब्लू, या तो एचबी पेंसिल। अभी ये नहीं पता है कि हर जगह जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करेंगे वो अपने इंस्ट्रक्शंस में क्या देते हैं, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि जो उस ओएमआर सीट को जो चेक करने वाली मशीन है वो कैसी मशीन है, वो मशीन किस चीज को रिकॉग्नाइज करती है, ब्लू पेन को, ब्लैक पेन को, या एचबी पेंसिल के द्वारा डार्क किए हुए को। तो वो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर जो मशीन चेक कर, चेक करने वाला होता है उसके ऊपर निर्भर करता है। बट एज ए कैडेट्स जो है आप तीनों के लिए प्रिपेयर रहें। एचबी पेंसिल मैं दोबारा बोलता हूं, क्योंकि जब आप पेंसिल लेने के लिए मार्केट में जाते हैं तो वो आपको दुकानदार ढेर सारा पेंसिल दिखा देता है। तो पेंसिल जो होता है सॉफ्ट से हार्ड होता है और इनके जो बीच का बाउंड्री वाल है जहां से हार्ड और सॉफ्ट का डिस्टिंग्विश होता है वो एचबी कहलाता है। एच से अगर आप एच की, एचबी से अगर एच की तरफ जाओगे H one, H two, H three, H four, तो आपके पेंसिल हार्ड होते जाएंगे। और अगर बी की तरफ जाइएगा B one, B two, B three, तो वो आपके सॉफ्ट और डार्क कलर होते हैं। इन सब चीजों में ओएमआर सीट के ऊपर जो पेंसिल हम यूज करते हैं एचबी पेंसिल यूज करते हैं। तो जब कभी आप दुकान पे जाते हैं तो आपको जो ब्रांडेड, जो फेमस ब्रांड है नटराज और अप्सरा, इनके एचबी पेंसिल आप खरीदें और इसके साथ साथ एक इरेजर भी खरीदें, ताकि आप पेंसिल में देखिए ये एक फायदा होता है कि अगर आपने चारों ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन को टिक किया और परीक्षा के दरमियान हो सकता है कि आपको कहीं ये लगे कि नहीं वो प्रश्न का उत्तर जो मैंने टिक किया था वो आ, सही नहीं है, उसके जगह पे दूसरा सही है। तो एचबी पेंसिल वाले मार्किंग में ये बेनिफिट होता है कि आप इरेजर से मिटा के दूसरे वाले को टिक कर सकते हैं। लेकिन जहां पे आपको ब्लू बॉल पेन या ब्लैक बॉल पेन यूज करने को बोला जाता है वहां पर ये चेंज करने का नहीं होता है। और अगर आप चेंज नहीं किया और आपने दोनों को मार दिया टिक, मतलब डार्क कर दिया, तो फिर आपका वो निगेटिव नंबर में हो जाएगा। तो इसीलिए सारे जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उनसे अनुरोध है कि जब कभी आपको प्रश्न पत्र, क्वेश्चन पेपर और मिलता है और एचबी ओएमआर सीट मिलता है तो उसके इंस्ट्रक्शंस को बखूबी पढ़ें कि उसमें जो आपको मार्किंग करनी है वो किस चीज से करनी है, पेंसिल से करनी है, ब्लू पेन से करनी है कि ब्लैक पेन से करनी है। और जिस चीज को लिखा है कृपया करके उसी से करें, दूसरे से मत करें।
तो अभी हम आके आपको ये छठे जो इंग्रेडिएंट है उस पर डिस्कशन कर रहे थे, डिसीजन मेकिंग, निर्णय लेना भी एक आपकी पर्सनालिटी इन्हांसमेंट का इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आता है इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, पारस्परिक संबंध। जैसा कि मैंने बताया कि ncc जो है पूरा का पूरा एक टीम वर्क है, एक ग्रुप एक्टिविटीज है। आपने कहीं नहीं देखा होगा कि ncc में कोई इंडिविजुअल कुछ करता है, क्योंकि ये आपका जो बेसिक इथोज जिसके ऊपर ncc बेस्ड है वो इसी के ऊपर है कि आपके अंदर टीम स्पिरिट पैदा की जाए। और इसी से आता है कि अगर आपका इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, आपका एक कैडेट का दूसरे कैडेट के साथ, एक स्टूडेंट का दूसरे स्टूडेंट के साथ, चाहे वो आपके इंस्टीट्यूट का हो, चाहे दूसरे इंस्टीट्यूट का हो, चाहे आपके जिले का हो, चाहे आपके सब डिवीजन का हो, चाहे आपके कमिश्नरी का हो, चाहे बिहार का हो, चाहे बिहार एंड झारखंड स्टेट का हो, चाहे वो इंडिया के किसी कोने का हो, तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण क्वालिटी है कि आपके अंतर्गत दूसरे कैडेट के साथ, दूसरे आदमी के साथ आपका जो है रिलेशन बनाने का जो कला है, हुनर है कि कैसे आप जल्द से जल्द सामने वाले से घुल मिल जाते हैं, कैसे आप अपनी विचारधारा को उसको बता पाते हैं, उसकी विचारधारा को समझ पाते हैं, आप दोनों का जो कहते हैं ना ट्यूनिंग कितना अच्छा बन, जल्दी बनता है और अच्छा बनता है, ये आपकी इस क्वालिटी पर डिपेंड करता है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, पारस्परिक संबंध। तो ये एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है आपके पर्सनालिटी इन्हांसमेंट करने के लिए। इसी से रिलेटेड जो नेक्स्ट अभी आपको मैंने कवर किया, इफेक्टिव कम्युनिकेशन, प्रभावी संचार। अब जब दो आदमी मिलते हैं तो दो आदमी एक दूसरे से जब तक कम्युनिकेट नहीं करेंगे वो अपने विचार, अपने आइडिया, अपने थॉट प्रोसेस को एक्सचेंज नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए इफेक्टिव कम्युनिकेशन जो है बहुत ही जरूरी है, जिसके मदद से आप एक कैडेट दूसरे कैडेट से कम्युनिकेट करता है। और खासकर कि ये और भी तब इंपॉर्टेंट होता है कि जैसे अभी आपने देखा होगा कि रिसेंटली जो भारत सरकार ने एक भारत श्रेष्ठ भारत का जो कैंप स्टार्ट करवाया था हर डायरेक्टरेट के अंतर्गत, हमारे यहाँ भी यहाँ पे मोतिहारी में हुआ था, जहां पे आपको पंजाब, चंडीगढ़, हिमाचल के कैडेट्स आए थे। तो कहीं कहीं पे आपको, जैसे अब आरडीसी में अगर आप जाते हैं तो आरडीसी में आपको ऑल इंडिया लेवल पे आपको कैडेट से इंटरेक्ट करने को मिलता है। तो वहां पे आपके केरला के भी होंगे, वहां पे आपके नॉर्थ ईस्ट के भी होंगे, वहां पे आपके जम्मू के भी होंगे। तो इन सब जो राज्यों में जहां पर की भाषाएं विभिन्न है, कल्चर डिफरेंस है, रिलीजन अलग है, उनका कस्टम एंड ट्रेडिशन जो है उनके अलग अलग हैं, तो वहां पर आपका ये हुनर काम आता है कि आप उनसे कैसे अच्छे से कम्युनिकेट करते हैं। क्योंकि जब तक आप कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे आप एक दूसरे को फ्रेंड्स नहीं बना पाएंगे, आपका रिलेशनशिप में स्ट्रांगनेस नहीं आएगा और आप चाह के भी कम्युनिकेट नहीं कर सकते। वो जैसे एक कहावत है ना हिंदी में, कूप मंडूक, फिर आप कूप मंडूक बने रहेंगे अपनी दुनिया में ही। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन एक ऐसा टूल है जो आपके व्यक्तित्व को निखारता है और दूसरे से बाउंड्री जो आपका है, आपका जो पर्सनालिटी का जो बाउंड्री है वो आपका व्यापक हो जाता है। तो अभी आप स्टेट हैं, स्टेट के बाद आप पूरे कंट्री में आते हैं, और यही अगर चीज आपका अब अच्छा रहा तो आप एक अभी आज की डेट में ग्लोबल कैडेट से भी आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कोपिंग विथ इमोशन, अपने भावनाओं को, भावनाओं से मुकाबला करना। हर आदमी है, हम सब कैडेट्स हैं, आप कैडेट हैं, ह्यूमन बीइंग हैं, तो नेचुरली आपके अंतर्गत भावनाएं आएंगी, अच्छी बुरी, खुशी दुख, इस तरह की भावनाएं आपके अंदर आएंगी। घटना के ऊपर निर्भर करता है कि आपके व्यक्तिगत जिंदगी में किस तरह की घटनाएं घटती हैं। जरूरत है कि उन भावनाओं को हम कैसे उसका सामना करते हैं, कैसे उसको एब्जॉर्ब करते हैं, कैसे उसको ऊपर ओवरकम, उसके ऊपर हम अपना कब्जा करते हैं। मान लीजिए कि आप कहीं गए, आपके साथ कोई अगर अच्छी घटना हुई तो आप खुश होइएगा। खुश होने का मतलब ये नहीं कि आप आंख बंद करके रोड पे दौड़ने लगे या आप रेलवे लाइन के ऊपर हेडफोन लगा के गाने सुन के डांस करने लगे, तो वो एक हादसे में भी तब्दील हो सकता है। उसी तरह से अगर आपके जिंदगी में कोई दुखद घटना घटती है तो ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल उसको डिप्रेशन में चले जाते हैं, आप बिल्कुल अपने आप को नहीं संभाल पाते हैं। तो एक सच्चे अच्छे पर्सनालिटी के अंदर यह होना चाहिए कि जो भी उसके अंदर भावनाएं हैं, चाहे अच्छा हो बुरा हो, खुशी का हो दुख का हो, उन भावनाओं को काबू करे, कंट्रोल करे और उसको समझे, और समझ के उससे फिर जो मैंने ऊपर बोला क्रिएटिव थिंकिंग करते हुए आगे की तरफ अपना प्रोग्रेसिव स्टेप बढ़ाए। तो कोपिंग विथ इमोशन भी एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है आपके पर्सनालिटी को एनहांस करने के लिए, ये जरूरी है। जैसे अभी आप कैंप जाते हैं तो कैंप में आप देखते होंगे कि जूनियर भी होते हैं, सीनियर भी होते हैं, लड़के भी होते हैं, लड़कियां भी होती हैं, उस्ताद भी होते हैं। उसमें आपको कभी पनिशमेंट भी मिलता है, मास पनिशमेंट में मिलता है। तो ये सब चीजों में आपको हो सकता है कि कभी खुशी भी होता होगा, कभी दुख भी होता होगा। तो ये चीज होता है कि आप अपने खुशी और दुख दोनों के ऊपर किस तरह से आप उस अपने भावनाओं पे काबू करते हैं, कैसे उसको एब्जॉर्ब करते हैं, क्योंकि ये एक स्ट्रांग पर्सनालिटी को इंडिकेट करता है। आपको ncc में लिया गया है और आपको एक देश में इस तरह से आपकी पर्सनालिटी को डेवलप किया जा रहा है कि आप किसी भी प्रेशर में आप बिखरे नहीं। एग्जाम में बैठे सडनली आपको लगा अरे मैंने तो पढ़ाई किया ही नहीं, आप घबराहट हो गया, घबराहट में आप जो जान रहे हैं वो भी भूल गए। तो ये सब चीजें जरूरी है कि आप अपने भावनाओं पे काबू पाइए। कहते हैं ना बूंद बूंद से घड़ा भरता है, आप उसको मेहनत कीजिए तो आपके धीरे धीरे नॉलेज बढ़ेगा, नॉलेज बढ़ेगा तो आप में डेप्थ आएगा, जब डेप्थ आएगा तो आप में स्टेबिलिटी आएगी। तो ये एक बहुत जरूरी है कि आप अपने भावनाओं पे काबू पाइए और उससे उसको पॉजिटिव तरीके से उसको हैंडल करिए। इसी से जुड़ा हुआ दूसरा जो है अभी आपके एक और क्वेश्चन आया है, ऑनलाइन क्लास रोज चलता है? और नहीं, मैं अभी ऑनलाइन क्लास रोज नहीं ले पा सकता हूं क्योंकि मैं भी अपना कार्य करता हूं। अभी फिलहाल हमने प्लान किया है कि हर संडे को दो बजे का जो ये टाइम है, क्योंकि बहुत सारे जो सब्सक्राइबर ने फीड दिया कि सर हम दो बजे फ्री रहते हैं और मैं भी फ्री रहता हूं, तो हमने सोचा कि चलो दो बजे से लेके चार बजे तक जो ये दो घंटे का शेड्यूल है इसमें हम क्लास चला सकते हैं, तो वो मैं क्लास चला रहा हूं। इसके बीच में आप इस चैनल पे अगर आप देखते रहिए, अगर आप लोगों की पॉपुलर डिमांड आई तो ये क्लास मैं ट्वाइस इन ए वीक, मतलब सप्ताह में दो बार भी चला सकता हूं, और डेली अगर आपकी रिक्वायरमेंट होगी तो मैं डेली भी चला सकता हूं। लेकिन फिर डेली में क्या होगा कि जो हमारा ऑफिस आवर है उस पीरियड में मैं नहीं चला सकता हूं। तो मैं चाहूंगा कि जो आप लोग इसको अटेंड कर रहे हैं इस चैट बॉक्स के अंतर्गत या कमेंट्स के अंदर, सबसे बेस्ट होगा कि आप कमेंट में डाल दीजिए, क्योंकि ये जो चैट के अंदर है इस सेशन के बाद वो चैट दिखता नहीं है मुझे भी। बट अगर आप कमेंट में, अगर आप अपने कमेंट में डाल देते हैं तो वो क्या है, परमानेंट वहां पे रहता है। तो अगर किसी भी सब्सक्राइबर को या आप लोगों की जो पॉपुलर डिमांड होगी कि ये क्लास डेली चले तो आप ये दे सकते हैं feedback. Twice in a week, सप्ताह में दो बार चाहिए तो आप बता देंगे तो ये दो बार भी चल सकता है। और साथ ही साथ आप उसमें एक टाइमिंग दे दें कि आप किस टाइम इसको अटेंड करना पसंद करेंगे, दोपहर के बाद, सुबह, शाम, रात, जो भी आप टाइमिंग देंगे, ताकि मेरा मुद्दा यह है कि मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे हूं, तो मेरा ये मुद्दा है कि जितना हो सके मैं जिस तरह से जब आपको दूं तो ज्यादा से ज्यादा बच्चे, ज्यादा से ज्यादा कैडेट, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर जो है उसको देखें और उसका फायदा उठाएं। और अल्टीमेट एम हमारा ये है कि आप अपने आने वाले जो एग्जामिनेशन है उस एग्जामिनेशन में बेहतर से बेहतर स्कोर करें। तो एम टी गेमर जो आप हैं, आप ये कमेंट्स के अंदर जाके डाल सकते हैं कि आपका क्लास ये जो चाहिए, कब चाहिए, कितने घंटे का चाहिए, ट्वाइस इन ए वीक चाहिए, डेली चाहिए या वीकेंड सफिशियंट है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको अच्छा, सबसे बेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसे ही मैं कोई ऑनलाइन डालूंगा क्लास का तो मैं उसके अंदर पूरे उसके डिस्क्रिप्शन अगर आप खोल के देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन में मैं पूरी डिटेल डाल देता हूं। तो पूरी डिटेल से आपको पता चल जाता है कि कितने बजे मेरा अगला क्लास होने वाला है। तो जो भी टाइम मैं देता हूं उस टाइम के हिसाब से आप अपना टाइमर लगा लें और टाइमर घंटी बजते ही आपको पता चल जाएगा कि आज ऑनलाइन क्लास स्टार्ट है। फिर आप ऑनलाइन ज्वाइन कर लें और उस क्लास का एंजॉय करें। और जो भी आपका फीडबैक है वो आप इसमें दे सकते हैं। तो अभी हम पहुंचे थे कोपिंग विथ इमोशन, हमने कवर कर लिया था। लास्ट पॉइंट है कोपिंग विथ स्ट्रेस। ये आपके ऊपर वाले पॉइंट से ही जुड़ा हुआ है। जैसा कि मैंने बताया अभी आने वाला हमारा जो जनवरी से मार्च का पीरियड है वो सारे एग्जामिनेशन से भरा हुआ होगा, चाहे आपके अपने कॉलेज के एग्जाम हैं, इंस्टीट्यूट के एग्जाम है, ncc के एग्जाम है, टेंथ का है, ट्वेल्थ का है, ग्रेजुएशन का है। तो अभी ये एग्जामिनेशन का दौर शुरू होने वाला है। तो नेचुरली जब आपको सामने आपके चैलेंजेज आते हैं तो जो भी लाइफ में चैलेंजेज आता है वो अपने साथ साथ एक स्ट्रेस लेके आता है। कोपिंग विथ स्ट्रेस, तनाव से मुकाबला। तो हर आदमी के मन में चिंता जो बोलते हैं, स्ट्रेस जो बोलते हैं, तनाव जो बोलते हैं, वो स्वाभाविक है। जैसे ही आपको स्ट्रेस होगा तो आपको अंदर एक काबिलियत होनी चाहिए कि आप उस स्ट्रेस को कैसे हैंडल करते हैं। और सबसे जो मैंने अभी बताया, किसी भी स्ट्रेस को हैंडल करने का तरीका है कि जो ऊपर की स्किल है, आप में क्रिएटिव थिंकिंग है, क्रिटिकल थिंकिंग है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है, डिसीजन मेकिंग है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन है, तो इन सब के टूल्स की मदद से आप उस स्ट्रेस को हैंडल कर सकते हैं। जैसे कि अभी मान लीजिए कि ये जो हमारा क्लास चल रहा है, ये क्लास चल रहा है कि भाई जो हमारे एग्जाम होने वाले हैं ए, बी और सी के, उसमें हम ज्यादा से ज्यादा कैसे स्कोर करें। हो सकता है किसी इंस्टीट्यूट में क्लास नहीं चला हो, हो सकता है कहीं पूरा क्लास चला हो लेकिन कैडेट को समझ में नहीं आया हो। तो इन सब चीजों की वजह से जब आपकी तैयारी नहीं रहती है, भविष्य में जो आने वाली घटना है या जो टेस्ट है या जो भी चीजें हैं, अगर उससे आप तैयार नहीं हैं तो आपके अंदर स्ट्रेस बिल्टअप होना शुरू होगा। अब जब स्ट्रेस है तो स्ट्रेस को कैसे हैंडल किया जाए, तो देखना है कि भाई क्या चीजें हैं जो आपके अंदर, आपके मस्तिष्क के अंदर, आपके दिमाग के अंदर स्ट्रेस क्रिएट कर रहा है। तो अभी जो ये हमारा क्लास चल रहा है, ये उसी स्ट्रेस को रिलीव करने का, हैंडल करने का एक जरिया है। अभी आने वाले टाइम में आपके ये जो ncc के एग्जाम हैगा, इसके लेके स्ट्रेस होगा, आपके किसी इंस्टीट्यूट में क्लास नहीं चला होगा उस वजह से आपको स्ट्रेस होगा, कोई कैडेट्स हैं जिन्होंने ये क्लास को अटेंड नहीं किया होगा अपने इंस्टीट्यूट में किसी वजह से, तो उनका स्ट्रेस होगा। तो इसी स्ट्रेस को कम करने का तरीका है यहाँ पे। यहाँ पे मैंने ये बताया है, मेरा मुद्दा ये है कि अभी समय कम है, एक साल या दो साल जो भी आपका पढ़ने का टाइम था वो अब लगभग समाप्ति की ओर जा रहा है। तो अब आपके पास वक्त कम बचा हुआ है, अभी से लेके जनवरी तक या फरवरी तक एक या दो महीना बचा हुआ है। तो इन दो महीनों में हम किस तरह से तैयारी करें ताकि हम एग्जामिनेशन में, जैसे वो कहते हैं ना, आप अपना एक स्टैंडर्ड सेट करते हो, जो बिल्कुल जीरो लेवल पे कैडेट्स हैं, पहले उनका स्टैंडर्ड सेट होगा कि मैं कैसे तैयारी करूं कि मैं अपने आने वाले एग्जाम में ए, बी और सी को क्वालिफाई करूं, पास करूं। जो भी आपके 30-40% मार्क्स होते हैं, तो पहला टारगेट होता है कि कैसे मैं 40% मार्क्स ऑब्टेन करूं ताकि मैं एटलीस्ट ncc के जो डिग्री है या सर्टिफिकेट है वो मैं हासिल करूं। तो जब वहां से आप तैयारी करना स्टार्ट करते हैं तो आप उस एरिया को, उस पोर्शन को पकड़ते हैं जहां से आप कम से कम जितना पास होने के लिए चाहिए उतना स्कोर कर सकें। जब वो मुद्दा हासिल हो जाए फिर आप उसके ऊपर बढ़ते हैं कि अब हमने यार पास करने पर तो पढ़ लिया, अब हमें अच्छे ग्रेडिंग चाहिए, फर्स्ट क्लास चाहिए, अल्फा ग्रेडिंग चाहिए, तो अब अल्फा ग्रेडिंग की तरफ बढ़ते हैं। तो इस तरह से ग्रेजुअली जो बोलते हैं स्टैंडर्ड और बार आप रेज करते जाते हैं। और जिस दिन आपका एग्जामिनेशन होता है, आपको आश्चर्य होगा कि आप अगर इस बताए हुए तरीके से अगर हमारे चलेंगे तो आप जिस दिन एग्जाम होगा उस दिन आप इन सारे हर्डल को पास करके बिल्कुल आप रेडी होंगे हाईएस्ट स्कोर करने के लिए। तो जैसा कि मैंने बताया कि इस बार का जो एग्जामिनेशन है वो ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टाइप होगा, तो आपको डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। जो कैच वर्ड है, जो कीवर्ड है, उन पे आप फोकस करें, उनको आप अपने दिमाग में बिठाएं। इसीलिए मैंने बोला था इस क्लास में कि आप नोटबुक और पेन लेकर बैठें, ये जो हमने वर्ड हिंदी और इंग्लिश में जो लिखा है इसको नोट करें कि ये जो वर्ड है ये वर्ड किस प्रश्न के अंदर यूज किया गया है, और एग्जामिनेशन में इसी वर्ड को ढूंढना है और उसी के मुताबिक उसको टिक करना है। आपकी सहूलियत के लिए मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर दे रहा हूं ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं हो। अब हम चलते हैं इस सेशन के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, what are the factor which shape oblique influence personality. आपका जो व्यक्तित्व होता है वो किन सब चीजों से प्रभावित होता है या उसको बिल्टअप करने में, आकार देने में कौन-कौन से फैक्टर हैं जो प्रभावित करते हैं आपके। <coughs> एक अभी प्रश्न आपने पूछा है कि सर ऑनलाइन क्लास कितने मिनट का है। देखिए, जब मैं पढ़ाना शुरू करता हूं तो मैं घड़ी नहीं देखता हूं, मैं तब तक पढ़ाता रहता हूं जब तक आप पढ़ते थे। वो एक घंटा भी चल सकता है, दो घंटा भी चल सकता है, बट वैसे मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द उसको कवर करूं। बट ये आप मान के चलें कि मिनिमम एक घंटे का होगा, मैक्सिमम दो घंटे का होगा। तो अभी अगला प्रश्न है कि क्या-क्या वैसे फैक्टर हैं जो आपकी पर्सनालिटी को प्रभावित करते हैं और उसको एक आकार देने में उसका योगदान होता है। तो इसमें जो सबसे पहला पॉइंट है हेरिडिट, हेरिडेटरी, वंशानुगत। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि हम सब के अंदर क्रोमोसोम होता है। हमारा जो क्रोमोसोम होता है, जो अनुवांशिक गुण होता है, वो हमारे माता-पिता दोनों, माता के साइड से भी और पिता के साइड से भी हमारे अंदर आता है। तो कुछ हमारे जो लक्षण हैं वो हमारे वंशानुगत होते हैं। कोई गोरा होगा, कोई काला होगा, कोई लंबा होगा, कोई चौड़ा होगा। तो ये जो हमारे हैं गुण, ये गुण, कुछ गुण जो होते हैं हमारे वंशानुगत होते हैं। तो इसीलिए आपकी पर्सनालिटी में ये जो पॉइंट्स मैंने बोला, नंबर वन हेरिडेटरी ऑब्लिक वंशानुगत, ये भी एक महत्वपूर्ण होता है, आपके योगदान होता है। और ये आपके हाथ में तो नहीं है कि आप अपने वंशानुगत क्वालिटी को चेंज कर सकें, तो ये जस्ट आप कह सकते हैं ये गॉड गिफ्टेड है, ईश्वर के द्वारा दिया हुआ चीज है। हाँ, उसके बाद का जो चीजें हैं उसको आप के हाथ में है, आप उसको चेंज कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं।
और उसको बेहतर कर सकते हैं। तो जो ऐसे मैंने बोला कि इतने सारे कारण हैं, उनमें अगर एक कारण नहीं भी है आपके हाथ में तो बाकी से आप उसके ऊपर ओवरकम कर सकते हैं। उसके ऊपर आप आ, उसको आप मतलब क्या कहा जाए सेकेंडरी करके बाकी को आप इतना इंप्रूव कर सकते हैं कि वो आपके उस गुण को, उस मतलब जो गुण का अभाव आप में है वो उसको खत्म कर देता है। तो पहला जैसे बताया मैंने हेरिडेटरी और वंशानुगत होता है। उसके बाद दूसरा आता है सेल्फ डेवलपमेंट, स्वयं विकास या स्व विकास। तो जो सेल्फ डेवलपमेंट होता है, जब हम एक बच्चा पैदा होता है तब से लेकर अब तक आपने देखा होगा कि किस तरह से आपने माँ बाप ने आपको जीना सिखाया, फिर आपको स्कूल गए तो आपके टीचर ने आपको पढ़ना सिखाया, फिर उसके बाद आपके दोस्त मिले, दोस्त ने आपको जीना सिखाया। तो ये एक हमारे मानव विकास का एक प्रोसेस है जिसमें हमको एक डाला जाता है कि भाई आप अगल बगल जो भी हमारे समाज के प्राणी हैं, रिश्तेदार हैं, जो भी हैं, टीचर हैं, शिक्षक हैं, ऑनलाइन मीडिया है, तो वहां से हम सीखते हैं। अगर आपके अंतर्गत सीखने की प्रवृत्ति है, अच्छी चीजों को अडॉप्ट करने की प्रवृत्ति है, तो ये सब चीजें आपके पर्सनालिटी डेवलपमेंट में काम आती है, आपका पर्सनालिटी डेवलप होगा। तो कहते हैं ना कि टीचर कितना भी पढ़ाए लेकिन अगर जब तक बच्चा पढ़ना ना चाहे वो नहीं पढ़ सकता है। तो उसी तरह से लिखा है विकास से पहले क्या लगा हुआ है वर्ड, स्व विकास। डेवलपमेंट से पहले क्या लगा है, सेल्फ। तो सबसे पहले आपके अंदर वो इच्छा शक्ति होनी चाहिए कि मुझे अपना विकास करना है, मुझे अपने आप को डेवलप करना है, मुझे अपने आप को इस लेवल से उठा के ऊंचे की लेवल पे जाना है। तो जब तक आपके अंदर डिटर्मिनेशन नहीं होगा, आपके अंदर वो भावना नहीं आएगी कि मुझे कुछ करना है, जज्बा नहीं आएगा, तब तक आप इसको नहीं कर सकते हैं। और ये अगर आपके अंदर आ गया तो ये आपके बाकी चीजों को भी प्रभावित करता है। जो ऊपर वाला पॉइंट मैंने बोला था जो कि आपके हाथ में नहीं है, लेकिन दूसरा पॉइंट ये जो स्व विकास और सेल्फ डेवलपमेंट है ये आपके हाथ में है। अगर इसको आप बढ़ाते हैं तो ऊपर वाला पॉइंट सेकेंडरी हो जाता है, गौण हो जाता है, ये उस पर हावी हो जाता है। तीसरा पॉइंट है एनवायरमेंट, पर्यावरण, वातावरण, माहौल। आप जब एक, जैसे ncc में आपको डाला गया है तो आपको एक एनवायरमेंट दिया गया है कि आप अपने आप को डेवलप कर सकें, आप अपने टैलेंट को बढ़ा सकें, आप अपने टैलेंट को दुनिया के लोगों को दिखा सकें। आपको एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है, लॉन्चिंग पैड दिया जाता है, जहां से आप एक जंप लेते हैं और एक डिफरेंट लेवल पे जाते हैं। आप में से किसी में फिजिकल अच्छा है, वो एथलीट बन के स्पोर्ट्स में नाम कमा सकता है। और किसी का अगर फायरिंग में अच्छा है तो जैसा कि आपने देखा होगा कि आपकी बेगूसराय की एक अंकिता लड़की थी जिसने ncc में गोल्ड मेडल लाया, जबकि उसका कोई पास्ट एक्सपीरियंस नहीं था, सिर्फ कुछ दिनों की मेहनत पे और उसको एक प्लेटफॉर्म मिला, एनवायरनमेंट मिला, उस एनवायरनमेंट में जो जो उसको बोला गया उसने स्ट्रिक्टली उसको फॉलो किया और अपने लिए, समाज के लिए, बटालियन के लिए, स्टेट के लिए गोल्ड मेडल लेके आई और सबका नाम सर ऊंचा किया। तो उसी तरह से ये एक एनवायरनमेंट जो है वो आपको पर्सनालिटी को बढ़ाने के लिए आपको प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। और ncc का मेन मुद्दा वही है कि जो भी हमारे ये कैडेट्स हैं उनको हम एक एनवायरनमेंट दें ताकि वो ग्रो करें अपने आप को। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है एजुकेशन, शिक्षा। नो डाउट एजुकेशन जो है सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एजुकेशन अगर नहीं है बाकी सब बेकार है। इसीलिए मैं बार बार आपको जोर देता हूं, कोई भी शॉर्टकट रास्ते को ना अपनाएं। वो कहते हैं ना, slow and steady wins the race, तो वही चीज है। एजुकेशन एक टूल है, आपको बताया गया है कि आप पढ़िए, सीखिए, कोई भी आर्ट है, हुनर है, कला है, उसको सीखिए, अपने शरीर के अंदर समाइए, अपने जीवन में प्रैक्टिस कीजिए, ताकि आप इस ऊंचाई पे पहुंच जाएं कि कोई आपको छू ना सके। तो एजुकेशन अभी जो हम यहाँ पढ़ रहे हैं बैठ के, इसका भी यही उद्देश्य है कि हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनका नॉलेज का लेवल नीचे से ऊपर की तरफ बढ़े और इतना बढ़े कि कोई उनको टच ना कर पाए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है लाइफ सिचुएशन, जीवन स्थितियां। ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। हर आदमी के लाइफ में जो सिचुएशन होता है वो अलग-अलग आता है। ये डिपेंड करता है कि आपके जिंदगी में क्या-क्या घटनाएं घटी हैं, वो आपके व्यक्तित्व को शेप देती हैं और उसको प्रभावित करती हैं। अगर किसी के लाइफ में बहुत सारी बैड एक्सपीरियंस हुआ है तो नेचुरली जो पिछला उसका जीवन में घटना घटा है वो उसको कहीं ना कहीं उसके पर्सनालिटी को प्रभावित करता है। अगर किसी के लाइफ में कोई अच्छी घटना घटी है वो भी उसके लाइफ को प्रभावित करती है। तो आपको ये देखना है कि आपके जो लाइफ में जो घटनाएं घटी हैं, आपके जीवन में जिस परिस्थिति से आप गुजरे हैं, गांव से, शहर से, घर से, परिवार से, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, उस सबसे निकलते हुए कैसे आप अपने पर्सनालिटी को चमकाते हैं, तो ये मायने रखता है। अगर आपने अपने पास्ट एक्सपीरियंस का जो कड़वा अनुभव है, अगर आपने उसको मन में बिठा के रखा हुआ है, तो वो आपको आगे बढ़ने नहीं देगा, वो आपको पीछे खींचेगा। वक्त का तकाजा है कि जो भी हो, अच्छा है अच्छी बात है, अच्छा अनुभव है, उसको अच्छे लेके बढ़ें। अगर आपके साथ में बुरा अनुभव हुआ है जीवन में, उसमें भी बुरे से सीख लेके आगे बढ़ना है, न कि उसकी कड़वाहट को अपने साथ लेके चलना। कि जैसे ही आप कड़वाहट रखेंगे, आपके बातचीत में, आपके कम्युनिकेशन में, आपके पर्सनालिटी बिहेवियर में वो इंडिकेट कर जाएगा, वो आपको फिर नुकसान करेगा। तो ये इस पॉइंट का मतलब ये है कि लाइफ के अंदर आपका सिचुएशन जैसा भी रहा हो, अच्छा हो या बुरा हो, उनमें से अच्छा लेकर ही आपको आगे बढ़ना है।
इसी से मिलता जुलता पॉइंट जो है पास्ट एक्सपीरियंस, पिछला अनुभव। पिछला अनुभव जो मैंने बोला, जो लाइफ की सिचुएशन आपके अंतर्गत बीती है, वही पास्ट एक्सपीरियंस भी है। पास्ट एक्सपीरियंस में जिसका जैसा अनुभव है, जो आदमी उसने उसको ऑलरेडी कर चुका है, तो वो उसको मालूम है कि यार ये मैं पहले कर चुका हूं, ये ये तजुर्बा है, तो इसको आप तजुर्बा कह सकते हैं पिछले अनुभव को। तो वो तजुर्बा आपके पर्सनालिटी में काम आता है। और यही कारण है कि जैसे मान लीजिए कि आपके कॉलेज में, इंस्टीट्यूट में अगर कैंप आता है, तो आप जो भी जूनियर कैडेट्स हैं वो क्या कहते हैं, भैया से पूछ लो, सीनियर से पूछ लो कि यार कैंप जाना है, <coughs> कैंप में क्या-क्या चीजें ध्यान देनी है, क्या-क्या एहतियात बरतना है, क्या-क्या सामान लेके जाना है और क्या-क्या वहां हो सकता है। तो वो जो सीनियर कैडेट्स होते हैं जिन्होंने पहले से कैंप कर रखा होता है, फिर वो आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि भाई देखो यहाँ ये जाना, ये करना, वो करना। तो जब उन्होंने अपना अच्छा एक्सपीरियंस शेयर किया तो फिर आप तैयार होके जाते हैं और आप भी अगले कैंप को एंजॉय करते हैं। लेकिन अगर किसी ने पास्ट एक्सपीरियंस का नेगेटिव पॉइंट आपको दे दिया तो आप पहले से ही बुरे ख्यालात से, बुरे फीडबैक से अगर आप पहुंचिएगा कैंप, तो आप चाह के भी आपका अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाइएगा। तो जरूरी है कि जो भी आपका पास्ट एक्सपीरियंस है उसमें से जो पॉजिटिव है उसको लें और उसी को आगे नेक्स्ट जनरेशन या जूनियर है या आपसे सीनियर है उनको पास करें। अ, सचिन जय हिंद, आपका थोड़ा लेट आए हैं अभी, कोई बात नहीं। अ, जो भी अगर आए हैं लोग कैडेट, अ, लेट से, वो मैं लास्ट में जब इसका एक रिकैप करूंगा तो उसमें आप ध्यान देंगे। अभी इस बार हम एक एक करके प्रश्न कवर कर रहे हैं और हर प्रश्न को मैं थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन कर दे रहा हूं ताकि आपको समझने में इजी हो। उसके बाद नेक्स्ट है ड्रीम्स एंड एम्बिशन, सपने और महत्वाकांक्षाएं। हर आदमी का एक अपना ड्रीम होता है, एक अपना एम्बिशन होता है। किसी का पढ़ लिख के अपना आगे नाम कमाने का होता है, किसी का आर्ट और टैलेंट अगर है उसमें तो उसके अंतर्गत उसका अपना एम्बिशन उसका होता है। किसी के अंदर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अगर है तो वो अपना होता है। तो जो भी है, हर आदमी के अंदर ड्रीम और एम्बिशन होने चाहिए और आपकी कोशिश होनी चाहिए कि जो भी आप ड्रीम और एम्बिशन रखते हैं बस उसका स्टैंडर्ड हाई रखें, उसके लिए लगातार सतत प्रयास करें। और अगर आप कंटिन्यूअस अपने एम्बिशन और ड्रीम को फॉलो कीजिएगा तो इसमें कोई शक नहीं है कि आप उस फील्ड के अंतर्गत बेस्ट बनिएगा। तो ये आपकी पर्सनालिटी का एक अहम हिस्सा है। तो हर आदमी को मैं बोलूँगा, हर कैडेट्स को बोलूँगा, हर सब्सक्राइबर को बोलूँगा कि आप अपने ड्रीम्स और एम्बिशन को जरूर रखें, बट उसके लिए मेहनत करें। अगर आप, अ, सच्चे और ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो आपका ड्रीम और एम्बिशन अवश्य पूरा होगा।
नेक्स्ट पॉइंट है सेल्फ इमेज, आत्म छवि। ये जो मैंने सारे ऊपर आपके डिस्कस किए पॉइंट्स, आपकी जो इमेज है वो ऊपर के जो भी चीज़ दिए हुए हैं उन्हीं से बनती है। तो सेल्फ इमेज नेचुरली आपका अच्छा बनेगा अगर आप अच्छा करेंगे तो। तो मैं चाहूँगा कि आप अपने dream, ambition, experience, life situation जो भी है, उनके जितने भी पॉजिटिव साइड्स हैं उनको आप अपने अंदर अडॉप्ट करें और उसी चीज़ को फॉलो करें, तो उससे आपका ऑटोमेटिक जो इमेज बनेगा वो आपका एक अच्छा इमेज बनेगा। अगर आप कॉलेज में हैं, इंस्टीट्यूट में हैं, अपने साथियों के साथ हैं, और अगर आप सबको हेल्प कर रहे हैं, सबको आप टीम के तौर पे लेके चल रहे हैं, सबको डिफ़िकल्ट सिचुएशन में आपको डिसीजन दे पा रहे हैं, उनको हैंडल करके वहाँ से निकाल पा रहे हैं, तो नेचुरली जो आपका इमेज होगा वहाँ पे आपके अपने दोस्तों के बीच, आपके अपने शिक्षकों के बीच, आपके अपने बटालियन के अंतर्गत, आपके अपने कंपनी के अंतर्गत, तो वहाँ पर आपका इमेज होगा कि नहीं, ये कैडेट जो है ये एक कैडेट है जो हमारा ट्रंप कार्ड है, किसी भी सिचुएशन में डालिए, किसी भी जगह पे जाता है, अपने समाज, अपने माता पिता, अपने परिवार के लिए, अपने इंस्टीट्यूट के लिए, अपने कैडेट के लिए, अपने कंपनी के लिए, अपने टीम के लिए ये एक रिजल्ट ला के देता है। तो ये आपकी छवि बिल्टअप होती है और ये छवि एक ऐसी होती है जो आपकी कैरी फॉरवर्ड होती है, ये आपको आगे की ज़िंदगी में भी ये आपको मदद करता है। और इसके बाद सबसे लास्ट में आता है पॉइंट वैल्यूज, मान। तो यहाँ पे वैल्यूज का मान लिखा है हिंदी, बट ये वैल्यूज का मतलब ये होता है कि जो हमारे संस्कार हैं, जो हमारा परिवार है, जो हमारी अपब्रिंगिंग है, उसके अंदर हमारे अंदर कुछ चीज़ें भरी जाती हैं। जब आपको बचपन में बड़ा पाला पोसा जाता है तो माता पिता से लेके दोस्त से लेके शिक्षक से लेके जो भी है वो आपके अंतर्गत कुछ अच्छी बातें डालती है, कुछ रूल्स आपके अंदर डालते हैं कि ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, ये अच्छा है, ये अच्छा नहीं है। तो जो कहते हैं ना सच झूठ, अच्छा बुरा, तो ये सब वैल्यूज जो हम अपने रिलीजन के मुताबिक भी डालते रहते हैं अपने बच्चों में, तो वो यही वैल्यूज हैं। ये वैल्यूज आपके सबकॉन्शियस माइंड में रहता है जो आपको अपने रास्ते से भटकने से रोकता है। एक जो आपका अंदर का हृदय है वो उसको पता है कि ये चीज सही है, ये गलत है। तो अब आपको अपने, अगर आपके अंदर वैल्यूज को आपने अच्छे से एब्जॉर्ब किया है, अपने अंदर आत्मसात किया है, तो आप निसंदेह अच्छा वैल्यू पकड़ के लाइफ में अच्छा काम करेंगे। और अगर आपने वैल्यूज को ठीक से नहीं समझा है तो आप फिर गलत रास्ते पे चले जाएंगे और आप गलत रास्ते में जाके आप डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। तो मैं चाहूँगा कि हर आदमी अपने अंदर जो है कैडेट्स जो हैं वो अच्छे वैल्यू को इम्बाइब करें, आत्मसात करें और उसी को आगे बढ़ाएं, क्योंकि वो जो आपका वैल्यू होता है वो आपकी जो पीछे जो ऊपर जो पहला पॉइंट था वंशानुगत, वो ऊपर के सारे चीजों को बताता है कि आप कहाँ से आए हैं, आपके परिवार कैसा है, आप किस समाज के आए हैं, आप किस इंस्टीट्यूट के हैं, आप किस कंपनी के हैं, आप किस बटालियन के हैं, ये सब चीजें जो है आपको इंडिकेट करता है। तो आप जो है सारे वैल्यूज को, अच्छे वैल्यूज को अपनाएं और उस पर आप काम करें। ओके।
अब आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला जो है, what are the characteristics of a creative person, एक रचनात्मक व्यक्ति की विशेषताएं क्या हैं। बाएं तरफ आपको लेफ्ट साइड जो दिख रहा है वो आपके इंग्लिश वाले पॉइंट्स हैं, राइट साइड उसी को हिंदी में लिखा है। Characteristics of a creative person, इसमें ढेर सारे पॉइंट्स हैं कि जो भी रचनात्मक प्रवृत्ति का व्यक्ति होगा उसमें क्या-क्या गुण होंगे। ये मैं इसलिए दिखा रहा हूं कि ये जो आपको मैंने बताया कि जो इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू में हम सब इसी सब मुद्दों के ऊपर जजमेंट करते हैं कि कैसे वो है। जैसे पहला पॉइंट है क्यूरियस, मतलब हर पर्सनालिटी में देखते हैं हम कि क्या वो जिज्ञासु है, क्या वो उत्सुक है, कोई भी नई चीज को जानने में, समझने के लिए वो उत्सुक है। सेकंड है आपका सिक्स प्रॉब्लम, समस्याओं की तलाश करना। क्या आप हमेशा कोई भी प्रॉब्लम जब आता है उसकी, उसका सॉल्यूशन ढूंढने में आप इंटरेस्ट रखते हैं। नेक्स्ट है एंजॉय चैलेंजेज, चुनौतियों का आनंद लेता है। आपके नेचुरली आपके लाइफ में चैलेंजेज आते हैं, तो क्या आप उन चैलेंजों से घबराते नहीं हैं, बल्कि आप एंजॉय करते हैं और उसमें आप उसका सामना करने में आप एंजॉय करते हैं, मजा लेते हैं कि नहीं इस चैलेंज को मुझे लेना है, मुझे देखना है, मुझे इस पे विजय हासिल करनी है। नेक्स्ट है ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है एबल टू सस्पेंड जजमेंट, क्या आप अपने निर्णय को स्थगित करने में सक्षम हैं। नेक्स्ट है कंफर्टेबल विथ इमेजिनेशन, अपनी कल्पनाओं के साथ सहज। फिर नेक्स्ट है सी प्रॉब्लम्स एज अपॉर्चुनिटी, जो भी प्रॉब्लम्स आपके लाइफ में आती है क्या आप उसको अपॉर्चुनिटी के तौर पे देखते हैं, समस्याओं को अवसर के रूप में देखना। सी प्रॉब्लम्स एज इंटरेस्टिंग, क्या आप समस्याओं को रोचक समझते हैं कि अच्छा ये प्रॉब्लम आया, देखते हैं इसको कैसे करते हैं। फिर नेक्स्ट है प्रॉब्लम्स आर इमोशनली एक्सेप्टेबल, जो आपकी समस्याएं क्या भावनात्मक रूप से आप स्वीकार करते हैं। नेक्स्ट है चैलेंजेज एजम्पशंस, क्या आप मान्यताओं को चुनौती के रूप में स्वीकार करते हैं। फिर नेक्स्ट है does not give up easily, preserve work hard, क्या आप आसानी से हार मान लेते हैं या आप में दृढ़ता है कि नहीं मुझे कठिन परिश्रम करके इस पे सफलता हासिल करनी है। तो ये सब जो मैंने बोला है कि आपने देखा होगा लेफ्ट साइड में जो वर्ड है ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन जो आएगा कि what are the characteristics of a creative person, तो इनमें से तीन होंगे, चौथा जो होगा वो गलत होगा, तो आपको टिक करना होगा फोर्थ वन। तो इसीलिए जो मैंने बोल्ड में लिखा है इन सब वर्ड को आप अपने नोटबुक पे लिख लेंगे और इसी की प्रैक्टिस या रिवीजन आप बार-बार करते रहेंगे।
नेक्स्ट है आपका डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग जो होता है, जो देखे हुए कि आप इस प्रश्न के अंदर हमने बोल्ड में लिखा हुआ है, define the problem, gather and analyse the relevant data, postulate solution to the problem, analyse the implication of each alternative, seek and act on the best alternative, follow up and modify the approach if necessary. तो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि जो डिसीजन मेकिंग है ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, जटिल प्रक्रिया है। एक अच्छा डिसीजन जो होता है वो पहले सबसे सिचुएशन को समझता है, उसके बाद देखता है कि क्या-क्या चॉइसेस मेरे पास है, फिर उसके कंसिक्वेंस क्या होंगे हर चॉइस का, उसके बाद वो हर चीज को लेने के बाद अपने, अ, अंदर उसके बाद वो डिसीजन लेता है। तो इसीलिए जो वर्ड रहेगा डिसीजन मेकिंग के क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं, डिफाइन द प्रॉब्लम, पहले प्रॉब्लम को डिफाइन करते हैं, फिर उसके इंफॉर्मेशन, उससे जो रेलेवेंट डाटा है उसको गैदर करके एनालाइज करते हैं। तीसरा, पोस्टुलेट सिचुएशन टू प्रॉब्लम, मतलब उस समस्या को एक सॉल्यूशन के रूप में हम कल्पना करते हैं कि इसको हम इस तरीके से कर सकते हैं, फिर उसको एनालाइज करते हैं, फिर हम देखते हैं कि उसका क्या इम्प्लीकेशन हो सकता है, अगर हम इस तरह से सॉल्व करेंगे तो उसके रिपरकशन क्या होंगे। फिर उसके हम अल्टरनेट को देखते हैं कि क्या हम उस तरह से एक अल्टरनेट क्या-क्या अवेलेबल है, फिर उस अल्टरनेट में से जो बेस्ट अल्टरनेटिव होता है उसको हम चूज करके डिसीजन लेते हैं। डिसीजन लेने के बाद हम क्या होता है कि उसको फॉलो अप करते हैं कि क्या हमारा डिसीजन जैसा हमारा डिजायर्ड रिजल्ट था क्या वो रिजल्ट दे रहा है कि नहीं दे रहा है, और अगर दे रहा है तो अच्छी बात है, नहीं दे रहा है लगता है कि नहीं उसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन की जरूरत है, फिर हम उसको मॉडिफाई करते हैं। तो ये सारे जो कीवर्ड हैं डिसीजन मेकिंग के अंतर्गत, इससे भी आपका एक प्रश्न बनेगा कि what are main ingredient of decision making. तो ये जो मैंने बोल्ड में लिखा हुआ है तीन चार होंगे, इनमें से एक हाइपोथेटिकली वो इनकरेक्ट होगा, आपको उसमें से सेलेक्ट करना होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन से आप क्या समझते हैं? कम्युनिकेशन का जो मेन कैचवर्ड है, कम्युनिकेशन जो होता है वो बिटवीन टू और मोर पर्सन के बीच में होता है, और जो कम्युनिकेशन होता है वो आपके तीन तरीके से हो सकता है। वर्बली हो सकता है, रिटन हो सकता है, through the use of sign भी हो सकता है।
तो इसमें आपने जो कैचवर्ड है कि भाई कम्युनिकेशन के लिए जरूरी है दो या दो से ज्यादा, ऐसा नहीं होगा कि कम्युनिकेशन सिर्फ एक ही आदमी के बीच में होता है। तो ऑप्शन में अगर कहीं लिखा होगा कि बिटवीन ओनली वन पर्सन, मतलब that is the wrong answer. तो वो आपको पता होना चाहिए कि which one is right and which one is wrong. Next था कम्युनिकेशन जो होता है कितने टाइप के होते हैं, verbal, written, through the use of sign. Fourth one कुछ और लिखा होगा, तो वो फिर मान लो वहां पे लिखा होगा मोबाइल या कुछ डिफरेंट लैंग्वेज, मनी, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई ये जो फोर्थ वन है ऑड है इसका, तो वो आपका इनकरेक्ट हो जाएगा और वो उसमें से निकल जाएगा। तो इसीलिए इस चीज को ध्यान देंगे। फिर नेक्स्ट आता है what are three ways of communication. तो जो कम्युनिकेशन के तीन प्रकार हैं, पहला है एग्रेसिव, दूसरा है पैसिव, तीसरा जो है आपका एसर्टिव। इसी चीज को हिंदी में जो लिखा हुआ है कि जो आपके कम्युनिकेशन होते हैं वो मौखिक रूप से भी हो सकते हैं, लिखित हो सकते हैं और संकेत के माध्यम से हो सकते हैं। तो जो संचार है, एक जगह से दूसरे जगह जो संदेश जाता है वो इन्हीं तीन तरीके से जाता है। तो चौथा तरीका नहीं होगा। तो आंसर में जो आपका प्रश्न होगा, प्रश्न में आपके कुछ चार ऑप्शन दिए होंगे, तो चौथा हो सकता है गलत होगा, तो आपको उसमें आइडेंटिफाई करके उसको टिक करना है। अब ये आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन हम हैंडल करते हैं, कंपोनेंट ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन। आपके इफेक्टिव कम्युनिकेशन के क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं? तो जो कंपोनेंट होते हैं वो तीन ही होते हैं, verbal communication, non verbal communication और तीसरा होता है लिसनिंग। प्रभावी संचार के तीन घटक होते हैं। पहला घटक है मौखिक समाचार, दूसरा है गैर मौखिक समाचार, तीसरा है सुनना। चौथा जो होगा आपका वो रॉन्ग आंसर होगा, ऑड होगा। तो ये आपको पता होना चाहिए कि इसमें से किन किन को जो है इस प्रश्न के उत्तरों में शामिल है। नेक्स्ट है listening barrier to effective communication. किसी भी कम्युनिकेशन का बैरियर जो होता है, जब आप किसी चीज का कम्युनिकेशन में अगर आप सुन रहे हैं तो उसको सुनने के दरमियान क्या-क्या चीजें हैं जो बैरियर, अवरोधक के रूप में काम करती हैं। तो जब आप किसी एक दो आदमी के बीच में कम्युनिकेशन होता है तो उस कम्युनिकेशन में जब आप सुन रहे होते हैं तो कुछ एक चीज होती है जो एक अवरोधक का काम करती है, बाधाएं का काम करती है, जिसको हमको अवॉइड करना चाहिए। तो वो क्या-क्या चीजें हैं जो ऑब्स्ट्रक्ट करती हैं कम्युनिकेशन को, उसमें से पहला है इंटरप्टिंग द स्पीकर। अगर स्पीकर बोल रहा है सामने वाला, उसकी बात को बीच में ही काट देना एक आपके कम्युनिकेशन को ब्रेक कर देता है, तो इसको अवॉइड करना चाहिए। दूसरा, not maintaining eye contact with the speaker. अगर आप दो आदमी के बीच में कम्युनिकेशन हो रहा है तो जरूरी है कि दोनों आदमी एक दूसरे को देखते हुए, आई कांटेक्ट बनाए हुए एक दूसरे से बात करें। एक आदमी किसी को देख के बात कर रहा है और दूसरा पता चला कहीं और देख रहा है, इसका मतलब उन दोनों के बीच में इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। नेक्स्ट है rushing the speaker to complete. कोई कम्युनिकेशन अगर कर रहा है, बोलता है यार तू छोड़ दे, जल्दी बता कि एंड बता, फाइनल बता दे, तो ये भी एक आपका इफेक्टिव कम्युनिकेशन के अंतर्गत नहीं आता है। मतलब कि आप उसके कम्युनिकेशन को ब्रेक करके स्ट्रेट वे आप बोलते हैं कि तू मुझे सिर्फ रिजल्ट बता दे, कंप्लीट कर जल्दी, मेरे पास टाइम नहीं है। नेक्स्ट है आपका making the speaker feel as thought he is wasting the listeners time. जैसे हमारे स्कूल कॉलेजों में दोस्तों के साथ होता है, आपको लगता है कि कुछ एक दोस्त होते हैं जो आपके लिए टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो आप उनको बोलते हैं यार तू टाइम मत बर्बाद कर, जल्दी जल्दी बोलना है बोल, नहीं तो मैं चला। तो फिर वहां पर आपका इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं होता है। तो हर आदमी को इन सब मुद्दों को ध्यान में रखना चाहिए कि अगर आप सामने वाले को सुन रहे हैं, लिसनिंग मोड में हैं, तो इन सब चीजों का बिहेवियर में नहीं इंक्लूड करें ताकि सामने वाले को बुरा ना लगे और आप उसके द्वारा बताए जो जा रहे हैं उसको ठीक से सुने। नेक्स्ट है डिस्ट्रक्टिंग बाय समथिंग। वो बीच में बात कर रहा है, आउट ऑफ वे मुद्दे पे आप जाके उसको कुछ बीच में उसको डिस्ट्रक्ट कर देते हैं। Getting ahead of the speaker, वो किसी पॉइंट टू पॉइंट कवर कर रहा है, आप सडनली जंप करके उसके आगे के पॉइंट पे पहुंच जाते हैं। नेक्स्ट है इग्नोरिंग द स्पीकर्स रिक्वेस्ट। अगर सामने वाला कुछ रिक्वेस्ट कर रहा है, आप उस रिक्वेस्ट को ध्यान नहीं दे रहे हैं। जैसे कि आप लोग देखे होंगे कि क्लास में जब टीचर पढ़ाते हैं, टीचर बार बार कहते हैं कि शांति बनाए रखो, क्लास में अटेंटिव रहो, ध्यान से सुनो कि क्या पढ़ाया जा रहा है। लेकिन कुछ कैडेट्स होते हैं या कुछ स्टूडेंट होते हैं जो क्लास में टीचर के बच-, पढ़ाई पे ध्यान न देने के बजाय आपस में गप्पे मारते हैं। तो ये एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन के अंतर्गत ये आपका एक हर्डल के तौर पे काम करता है। टॉपिंग द स्पीकर स्टोरीज, कोई अगर सामने वाला बोल रहा है उसी के बीच में आप अपना बीच में घुसड़ देना आवाज, वो कहलाता है टॉपिंग द स्पीकर्स स्टोरी। तो वो भी एक हर्डल के तौर पे उसमें होता है। Forgetting what is being discussed, और सबसे आखिरी में है कि जो चर्चा हो रही है किस बात की, वही आप भूल जा रहे हैं, तो वो आपको याद रखने की जरूरत है। नेक्स्ट है रिड्यूसिंग द कम्युनिकेशन गैप। जब आप दो आदमी एक दूसरे को कम्युनिकेट करना है तो हम क्या ऐसा चीज करें जिससे कि हमारा कम्युनिकेशन जो है गैप नहीं हो। जैसे एक माता पिता के साथ बच्चों का होता है तो एज डिफरेंस होता है, तो क्या ऐसा हम करें कि ताकि हमारे एक दूसरे को समझने में आसानी हो और हम एक दूसरे को जो समझा रहे हैं वो आसानी से समझ में आए, चाहे आप स्कूल में हो, कॉलेज में हो, कैंप में हो, कहीं पर भी हो। तो आपको अगर किसी से भी कम्युनिकेट करना है तो उस कम्युनिकेशन में गैप होता है। जैसे आप इंटर स्टेट कहीं गए, साउथ में गए, नॉर्थ ईस्ट में गए, तो आपको वहां लैंग्वेज बैरियर आएगा, वहां पे कल्चर का डिफरेंस आएगा। तो आपको ये मालूम है कि ये कल्चर डिफरेंस आने वाला है, तो आप उसको गैप को कैसे भरेंगे?
उसको गैप को भरने का तरीका यह है कि सबसे पहले आप प्लान करें कि मैं जो वहाँ जा रहा हूँ या जो मुझे करना है, मेरे कस्टमर या जो मेरे साथी होंगे, सहपाठी होंगे, वो कैसे कैसे होंगे। तो जब आपको मालूम है कि आपके पास नॉर्थ ईस्ट के भी होंगे, साउथ के भी होंगे, जो हिंदी भी नहीं समझेंगे, जो इंग्लिश भी नहीं समझेंगे, तो नेचुरली आप साइन लैंग्वेज या कुछ ऐसा ट्रांसलेटर या कुछ ऐसे चीज़ों का, शब्दों का एक कोर्स लेके जाएँगे जिसमें आपके इक्विवेलेंट वर्ड लिखे होंगे। तो आपको एक प्लान करना पड़ेगा कि मैं जब जिस इलाके में जा रहा हूँ, मेरे जो ऑडियंस हैं, जो मेरे सहपाठी हैं, मेरे जो दोस्त हैं या जो फ्रेंड्स हैं या कैंप में जो लोग मिलने वाले हैं, वो कैसे हैं और हम उनको कैसे उनसे कम्युनिकेट करना है। तो वो प्लानिंग जो अगर आप पहले से करके जाएँगे तो आपको कम्युनिकेट करने में ईजी होगा। नेक्स्ट आता है involve other to contribute to planning. जब आप प्लानिंग करते हैं, मान लीजिए अभी आप बैठे हैं, आप बंगाल जा रहे हैं, तो हो सकता है कि आपकी क्लास में कोई बंगाली स्टूडेंट भी होगा। तो जब आप प्लान बना रहे हैं बंगाल जाने का अपनी टीम के साथ और आपके साथ में एक बंगाली अगर कोई है, तो नेचुरली आप उसको टीम में ले लेंगे कि भाई बताओ, हम तुम्हारे स्टेट में जा रहे हैं जहाँ पे तुम्हारी भाषा बोली जाती है, तो तुम मुझे हेल्प करोगे कि हम कैसे अपना प्लान करें कि वो कम्युनिकेट करें। वही आदमी दुभाषिए का भी काम कर सकता है। कहीं पर आप अगर आप ठीक से उसको समझा नहीं पा रहे हैं, वो बीच में एक ट्रांसलेटर का काम कर सकता है। तो उससे क्या होगा कि आप किसी सिचुएशन में फंसने के बजाय ये आपको कम्युनिकेट करके आपकी विचार उनको बता सकता है, उनके विचार आपको बता सकता है, और आपके लिए वो एक जो कहते हैं ना, आपका वहाँ पे आपका एक वो गाइड के तौर पे काम कर सकता है। तो इसमें यही है कि हम जब कभी प्लान बनाते हैं तो उस प्लान से संबंधित जो भी आदमी हेल्पफुल है उसको हम उसमें शामिल कर लेते हैं। नेक्स्ट है listen to the suggestion made by other. ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो मैं बोल रहा हूं वही सही है, बाकी सबको कोई आइडिया नहीं है। एक अच्छा लीडर जो होता है अपने टीम और ग्रुप के अंतर्गत जो भी कैडेट्स हैं, जो भी साथी हैं, उनके सजेशंस को सुनता है, डिस्कस करता है, थ्रेडबेयर एनालिसिस करता है, और अगर उनका सजेशन सही है तो उसको अपने प्लान में इनकॉर्पोरेट करता है। फिर उसके बाद है speak with purpose and be specific. जब कभी आप कम्युनिकेशन करते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए, जो हमारा कम्युनिकेशन का बेसिक है, कि जो भी आप बोलें स्पेसिफिक बोलें और उसके खास पर्पस से बोलें। आपने ढेर सारा बोला लेकिन उसका कोई मीनिंग अगर नहीं है तो वो इनवैलिड हो जाता है। तो आप अपना टू द पॉइंट, जैसे कि मैंने अभी आपको ये जो प्रश्न मैं दिखा रहा हूँ, इसमें आप देखोगे कि हमने कुछ वर्ड्स को हाईलाइट कर रखा है। तो ये आपके कीवर्ड हैं, कैच वर्ड है, इनको ध्यान रखना है। आपके आंसर में ये सारे शब्द शामिल होने चाहिए, और अगर ये शब्द शामिल नहीं है तो जो नहीं है फिर वो आपका ऑड हो जाता है।
उसके बाद है justify your stand without upsetting the other. आप अगर किसी मुद्दे पर आपका मतभेद है तो आप अपने मुद्दे को, आप आपका अपना जो एजेंडा है, आपका जो अपना पॉइंट है, उसको लॉजिकल तरीके से रिप्रेजेंट करें और जस्टिफाई करें कि भाई जो मैंने ये डिसीजन दिया या जो मैंने ये सजेशन दिया वो इन इन बिंदुओं पे आधारित है, और उनका अगर कोई पॉइंट्स है कि भाई आपके जो पॉइंट्स हैं उसमें ये ये कमियां हैं, तो जब किसी भी सॉल्यूशन को अगर आप थ्रेड बेयर एनालिसिस करोगे, समझोगे, तो naturally at the end of discussion जो भी चीज निकलेगा वो आपका यूनानिमस होगा और उस पर सबकी सहमति होगी। उसके बाद नेक्स्ट आता है सेंस ऑफ ह्यूमर। आपके अंदर एक सेंस ऑफ ह्यूमर भी होना चाहिए, समझदारी भी होना चाहिए। आपको ये समझ में आना चाहिए कि कौन सा पॉइंट्स कैसा है, कौन सा रखने लायक है, कौन सा सरकास्टिक सॉल्यूशन दिया हुआ, कौन सा जो है सही सिंसियर एफर्ट है और कौन सा जो है मजाक के लहजे में बोला हुआ चीज है। नेक्स्ट होता है एम्पैथी। हर किसी के जो भी पॉइंट्स आते हैं प्लान के अंतर्गत उनको सहानुभूतिपूर्वक उनके ऊपर विचार करना चाहिए, देखना चाहिए कि क्या वो इम्प्लीमेंटेबल है कि नहीं है, है तो क्यों है, नहीं है तो क्यों है, ताकि जिस बंदे ने पॉइंट दिया है, जिस साथी ने ये मुद्दा रखा है, वो भी संतुष्ट हो कि नहीं मैंने तो मुद्दा दिया लेकिन वो करेक्ट नहीं है, क्यों नहीं है, तो उसको पता होना चाहिए कि ये ये बिंदु पर, बिंदुओं के ऊपर मेरा पॉइंट जो है वो सही नहीं है। नेक्स्ट आता है डोंट बी जजमेंटल। खुद ही आप अपने आप निर्णायक मत बनो, जो भी निर्णय लेना है वो सर्वसम्मति से, सबकी सहमति से होना चाहिए। Don't underestimate the ability of other to contribute. आप जो है बाकियों को भी योगदान जो है उनके लायक बनाओ, किसी की भी क्षमता को कम मत समझे। ऑब्जर्व द बॉडी लैंग्वेज। हो सकता है कि कोई आदमी ठीक से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा हो तो हम उसकी बॉडी लैंग्वेज को देखते हैं और बॉडी लैंग्वेज से भी उसकी बातों को समझने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट है बी ट्रांसपेरेंट। जब कभी आप इस तरह की डील करते हैं तो उसमें आपकी जो पारदर्शिता होनी बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप पारदर्शी हैं तो आपके जो निर्णय लिया जाएगा वो पूरी के पूरी टीम और ग्रुप के द्वारा माना जाएगा। नेक्स्ट है make modification in the plan. जरूरत के मुताबिक आप अपने प्लान में तब्दीली लाएं। ऐसा नहीं कि जो मैंने प्लान बना दिया वो यूनिवर्सल है, कभी किसी सिचुएशन में बदल नहीं सकता। तो जो आपके प्लान है वो डायनेमिक होना चाहिए, सिचुएशन के मुताबिक उसमें बदलाव का स्कोप भी होना चाहिए। Last not but the least आता है word of use of word yes and no. Yes और नो जो है, हाँ और ना, एक बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल शब्द है। आपको ये पता होना चाहिए कि कब हाँ बोलना है और कब ना बोलना है, तो उसको सही तरीके से यूज करें कि कब हाँ बोलना है, कब ना बोलना है, और उस पर फर्म कायम रखें। तो इस तरह से अभी ये क्लास में भी हमने टोटल जो है 10 प्रश्न हमने सॉल्व किया है इस भाग में। अभी जो अगला क्लास होगा उसमें हम बाकी के जो प्रश्न हैं उसको हम हैंडल करेंगे। उम्मीद है कि इस क्लास में आप लोगों को फायदा हुआ होगा। जो भी मैंने बताया है उसको आप नोटबुक में लिख लें। सारे ऑब्जेक्टिव जो प्रश्न होंगे वो यहीं से जनरेट होंगे। ये आपका डीजी ncc का ऑथेंटिक सोर्स है और इसी से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। उम्मीद है कि इस सेशन से आपको फायदा हुआ होगा। आप इस चैनल पे बने रहें और आने वाले सेशन को अटेंड करें ताकि आप अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे तरीके से करें। Welcome to NCC examination online class. We will discuss how to score marks in next forthcoming examination of A, B and C certificate. There is a good news for you. The details has been announced and it is a good news for everybody. The date has been given for C certificate is because C certificate will be conducted all over India, pan India on a same date, and date has been given to all India level पे third Sunday of February. तो थर्ड संडे जो है आपका वो संडे जो है 19 फरवरी को होता है। तो 19 फरवरी को आपका जो है सी सर्टिफिकेट का एग्जामिनेशन होगा। तो जो ये संडे को एग्जाम होगा 19 फरवरी को, वो आपका थ्योरेटिकल एग्जामिनेशन होगा जो बी, जो बी और सी सर्टिफिकेट के लिए 355 नंबर का है। तो ये जो अभी डेट आया है, अभी जस्ट एक दो दिन पहले ही ये डेट अनाउंसमेंट हुआ है कि जो सी सर्टिफिकेट है वो आपको फरवरी महीने के तीसरे रविवार यानी 19 फरवरी को ये जो है परीक्षा आपका पूरे भारत में एक ही दिन एक ही शेड्यूल पे कंडक्ट किया जाएगा। तो चूंकि ये पूरे भारत में एक ही शेड्यूल पे कंडक्ट किया जाएगा, इसका मतलब ये है कि इसके जो क्वेश्चन पेपर होंगे वो आपके सेम होंगे। और चूंकि ये पैन इंडिया है तो जो भी आपको, जो अभी आप देखोगे कि यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन पेपर आपको सॉल्व करा रहे हैं जो किसी किसी डायरेक्टरेट लेवल के हैं, क्योंकि पहले क्वेश्चन क्या है कि अलग-अलग डायरेक्टरेट के अलग-अलग होते थे, तो जो डिफिकल्टी का लेवल होता था वो अलग-अलग होता था। उन सब चीजों को न्यूट्रलाइज करने के लिए, मतलब इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए अभी पैन इंडिया जो है सी सर्टिफिकेट का एग्जामिनेशन एक ही दिन होगा और एक ही जो प्रश्न पत्र है, क्वेश्चन पेपर जो है वो सभी के लिए एक होगा। और वो प्रश्न पत्र जो होगा वो objective MCQ multiple choice type का होगा। एक और क्लैरिफिकेशन आ चुका है कि ओएमआर सीट का इस्तेमाल नहीं होगा।
आपका जो एग्जामिनेशन होगा ऑब्जेक्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव में ही आपको टिक करने हैं। चार आपके ऑप्शन होंगे, उस चारों ऑप्शन में से जो ऑप्शन आपको बेस्ट लगता है या नियर टू बेस्ट है उसको आपको सेलेक्ट करना है, जो गलत है उसको रिजेक्ट करना है। तो अभी आप सब नोट कर लें कि जो ncc सीट सर्टिफिकेट का जो डेट आया है वो डेट फरवरी महीने के तीसरे रविवार मतलब 19 फरवरी को होने जा रहा है। और आपका जो प्रैक्टिकल होगा उसका वो नेक्स्ट डे 20 फरवरी को मंडे को होगा। तो दोबारा नोट कर लें, पूरे भारत में लद्दाख रीजन को छोड़ के सी सर्टिफिकेट का एग्जामिनेशन तीसरे रविवार यानी 19 फरवरी को संडे को होगा और इसका प्रैक्टिकल 20 फरवरी को सोमवार को होगा। और अगर किसी वजह से ये परीक्षा कैंसिल होता है, वेलकम तेज, थोड़ा सा जो मैंने लिंक भेजा था उस लिंक में दिक्कत आ गई थी, इस वजह से अभी ये नए लिंक के साथ हुआ। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पे बने रहेंगे तो आपको कोई भी लिंक हो वो तुरंत आपको नोटिफिकेशन में आ जाएगा और आप देख सकते हैं। इसीलिए सब्सक्राइब करना जरूरी है ताकि कभी कोई भी लिंक में गड़बड़ी आती है तो आप उसको तुरंत सुधार कर जो भी फ्रेश लाइव हो रहा है आप उसमें अटेंड कर सकते हैं। तो अभी जैसा कि मैंने बताया सी सर्टिफिकेट का एग्जामिनेशन का डेट आउट हो चुका है। ये पूरे पैन इंडिया पे 19 फरवरी संडे जो है फरवरी को होगा और उसका जो प्रैक्टिकल है वो 20 फरवरी को मंडे को होगा। पैन इंडिया में एक ही दिन हो रहा है। ये सिर्फ लद्दाख रीजन को छोड़ के मैं बता रहा हूं। लद्दाख रीजन का डेट थोड़ा अलग है क्योंकि इस समय में लद्दाख रीजन में जो है बर्फबारी होती है, तो उस रिमोट एरियाज के अंदर स्कूल कॉलेज वगैरह खुले नहीं होते हैं, बच्चों को दिक्कत होती है, इसलिए उनके लिए एक सेपरेट है। तो लद्दाख रीजन को छोड़ के पूरे पैन इंडिया में सी सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन का डेट है 19 फरवरी, जो संडे है, तीसरा तीसरा रविवार है फरवरी महीने का, और 20 तारीख को आपका प्रैक्टिकल होगा। और ये पूरे के पूरे जो एग्जाम होंगे वो ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टाइप होंगे और इसमें ओएमआर सीट का इस्तेमाल नहीं होगा। और आपको बता दूं कि इस बार जो भी परीक्षा कंडक्ट की जा रही है उसका आधार SNCCO 2022 है, जिसका पीडीएफ मैं आप लोगों को शेयर कर रखा हूं। और अगर आप इस क्लास में बने रहेंगे तो आने वाले क्लास में मैं उसके जो महत्वपूर्ण पैराग्राफ हैं, जो महत्वपूर्ण उसके जो सारांश हैं, वो मैं डिस्कस करूंगा, जिससे आप लोगों को फायदा होगा। क्योंकि वही आपके लिए एक बाइबल है, आपके लिए गीता है, महाभारत है। उसी के बेस पे आपको पता चलेगा कि आपको रिवॉल्यूशन कैसे करना है, आपको रीअपियर कैसे होना है, आपको एक्सटेंशन कैसे लेना है, आपको एग्जाम कैसे कंडक्ट होगा। तो वो सारी चीजें जो बोलते हैं ना कि मैनुअल और रूल बुक, वो आपका SNCC 2022 है जो सितंबर महीने में रिलीज किया गया है।
गौतम वेलकम, कोई बात नहीं, आप अगर लेट से भी आए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। आप, आप सभी से अनुरोध है कि आप लोग नोटबुक और पेन लेकर बैठें और जो जो चीजें मैं बताते जाता हूं उसको आप नोट कर लें। तो इस बार मैंने बताया कि सी सर्टिफिकेट जो है 19 फरवरी को रविवार को किया जाएगा, जिसमें आपके थ्योरेटिकल पेपर के आप टेस्ट लिया जाएगा और 20 फरवरी मंडे को आपका जो है उसका प्रैक्टिकल एग्जाम होगा। और अगर किसी वजह से अगर वो एग्जाम का डेट कैंसिल होता है तो उसका ऑल्टरनेट डेट भी आ चुका है, तो वो जो अगर पोस्टपोन्ड या कुछ होता है तो जो नेक्स्ट एग्जाम होगा वो होगा फर्स्ट संडे ऑफ मार्च, पहला रविवार मार्च महीने का, जो आपको 5 मार्च होता है। तो अगर 19 फरवरी का अगर एग्जाम किसी वजह से कैंसिल होता है तो वो फिर अगला जो एग्जाम होगा सी सर्टिफिकेट का वो 5 मार्च को होगा। और जो बच्चे सी सर्टिफिकेट में फेल होते हैं उनका सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन जो है वो 19 मार्च 2023 को शेड्यूल किया गया है। तो ये डेट जो है इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट कर लें। वेलकम कुणाल। अभी मैं आपको बता रहा हूं कि इस बार जो है सी सर्टिफिकेट कब होगा, इसके डेट आउट हो चुके हैं। तो जो सी सर्टिफिकेट का थ्योरी पेपर होगा वो 19 फरवरी को होगा, प्रैक्टिकल जो है आपको 20 फरवरी को होगा। अगर किसी वजह से ये कैंसिल होता है तो ये रीशेड्यूल होके आपको फर्स्ट संडे ऑफ मार्च मतलब 5 मार्च को हो जाएगा थ्योरी और 6 मार्च को हो जाएगा प्रैक्टिकल। और जो बच्चे सी सर्टिफिकेट में अगर फेल होते हैं तो उनको एक और मौका मिल सकता है, वो है सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन। और सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन जो है वो 19 मार्च को होगा। और सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन उनके लिए भी होता है जो किसी वजह से कोई ncc के इवेंट के वजह से अगर मेन एग्जाम नहीं दे पाए तो वो सप्लीमेंट्री में अपीयर हो सकते हैं। तो इस तरह से जो मैंने बता दिया आपको कि सी सर्टिफिकेट फरवरी महीने में शेड्यूल किया गया है 19 फरवरी को। इसी के साथ साथ जैसा कि शेड्यूल में आपको पहले ही बता चुका मैं बता चुका हूं पिछले क्लास में, अगर आप मेरे पुराने वीडियो को देखेंगे तो वो जरूर देखें क्योंकि उसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है जो आपको मैं हर बार रिपीट नहीं कर सकता हूं। ए सर्टिफिकेट जो है एग्जामिनेशन वो आपको जनवरी महीने में लिया जाएगा और हर बटालियन का अलग अलग डेट है। आपके बटालियन का डेट आपके बटालियन के व्हाट्सएप ग्रुप पे बता दिया जाएगा। जनरली आपके ये फोर्थ जो वीक है उसके अंतर्गत लिया जाएगा ए सर्टिफिकेट का। फरवरी महीना मैंने आपको बता दिया, 19 फरवरी को जो है वो सी सर्टिफिकेट का हो गया। तो अब जो बच गया बी सर्टिफिकेट, बी सर्टिफिकेट का एग्जामिनेशन आपको मार्च महीने में लिया जा सकता है। तो अभी बी सर्टिफिकेट का डेट आया नहीं है क्योंकि बी सर्टिफिकेट का जो है हर ग्रुप हेडक्वार्टर लेवल पे ये कंडक्ट होता है। ये डिसीजन अभी नहीं हुआ है कि ये पूरे भारत में एक ही प्रश्न पत्र होंगे या अलग अलग होंगे, जैसा ही होगा वो आपको बता दिया जाएगा। सी सर्टिफिकेट पूरे भारत में एक ही प्रश्न पत्र होगा, एक ही क्वेश्चन पेपर होगा और उसकी जो भी वर्ड हैं वो सब सेम होंगे, क्वेश्चन पेपर सेम होगा, इसीलिए उसको एक ही डेट में रखा गया है जो 19 फरवरी को होने वाला है। तो इस तरह से जो है मैंने आपको बता दिया कि ए, बी और सी सर्टिफिकेट की जो एग्जामिनेशन है वो कब होंगे। अब इसी के साथ आता है कि आप जब देखेंगे कि काफी सारे जो आपको वीडियो या जो लोगों बताते हैं तो वो एक कहीं से कोई टॉपिक उठा के बताते हैं। अभी वक्त कम है तो आपको फोकस करना है कि पूरे सिलेबस में मैं कहां पे जोर दूं ताकि मैं मैक्सिमम स्कोर करूं। अब पूरे अगर सिलेबस का एनालिसिस किया जाए, जो कि मैंने ऑलरेडी कर रखा है, तो सबसे ज्यादा जो वेटेज है वो आपको पर्सनालिटी डेवलपमेंट पे दिया गया है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट में तीनों ए, बी और सी, तीनों ए बी सी सर्टिफिकेट के जो एग्जामिनेशन होंगे उसमें पर्सनालिटी डेवलपमेंट में सबसे ज्यादा जोर है। और आपने जो मेरे से इससे पहले वाले वीडियो अगर देखा होगा तो उसमें हमने पर्सनालिटी डेवलपमेंट के शुरुआती 10 प्रश्नों को हल किया था, देखा था, समझा था। और अब हम उसके बाद आगे स्टार्ट करेंगे। आप अगर पूरा देखना चाहते हैं तो इस वीडियो में बने रहें। इससे आपके जो सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन के अंदर जो मेजर पोर्शन है उसकी तैयारी आपकी पूरी हो जाएगी। और आपके मन में अगर कोई भी संदेह है वो आप चैट में डाल सकते हैं, मैं उसको डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो अब पर्सनालिटी डेवलपमेंट जो मैंने आपको बताया, ए सर्टिफिकेट के अंदर तीन सौ पचपन, तीन सौ पचास नंबर के थ्योरी होंगे, तो 350 में से आपके जो है वो 50 नंबर के जो है वो आएंगे पर्सनालिटी डेवलपमेंट के। उसी तरह से बी सर्टिफ-, बी और सी सर्टिफिकेट के अंदर जो है 355 का टोटल थ्योरी है, तो 355 में से बी सर्टिफिकेट में आपको 65 नंबर के आएंगे और सी सर्टिफिकेट में 75 मार्क्स के आएंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि पूरे सिलेबस का जो वेटेज है सबसे ज्यादा 14.3% है ए सर्टिफिकेट में, बी सर्टिफिकेट में 18.3 और सी में 21.1% का वेटेज है। तो आपको मैं तकरीबन 31 क्वेश्चंस कराऊंगा। 31 क्वेश्चन करते ही आपके जो है इतने परसेंट जो लगभग 15 से लेके 22% के जो सिलेबस है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो आउट ऑफ 31 मैंने ऑलरेडी 10 प्रश्नों को करवा दिया है, बच गए हैं जो बैलेंस वो हम आज सॉल्व करेंगे। इसके साथ साथ आप लोगों से मैं चाहूंगा कि आप लोग भी अपना पढ़ाई करें और गेस करके ये बताएं कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट के बाद कौन सा ऐसा चैप्टर है जिसके सबसे ज्यादा सेकंड वेटेज दिया गया है, ताकि आपको पहले से पता चल जाए कि अभी कौन सा मैं अगला चैप्टर इसके बाद स्टार्ट करने वाला हूं। जिनका गेस अच्छा होगा उनके लिए विशेष दिया जाएगा बेनिफिट। तो इस तरह से मैंने आपको ए, बी और सी सर्टिफिकेट के बारे में डिटेल में बता दिया है। तो अब हम शुरू करते हैं एक एक करके जो हमने पिछले लाइव सेशन जो हमने जहां पे छोड़ा था, अब हम उसके आगे स्टार्ट करेंगे।
तो सबसे पहले जल्दी से हम एक रिकैप कर लेते हैं। अभी आपको जो मैंने बताया कि मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन वो दिया हुआ है। पिछले सेशन में जो प्रश्न हमने 10 सॉल्व किए थे उसके बारे में मैं तेजी से आपको कवर कर दूंगा, रिकैप कर दूंगा, ताकि आपको पता चल जाएगा कि आपने क्या क्या कवर आपका हो चुका है। पहला था आपका लाइफ स्किल के बारे में प्रश्न था, जिसको हिंदी में हम जीवन कौशल बोलते हैं। और जो दूसरा प्रश्न हमने किया था कि आपका जो लाइफ स्किल है उसके जो टेन कोर फैक्टर हैं क्या क्या हैं जो उसको अफेक्ट करते हैं पर्सनालिटी इन्हांसमेंट में, वो उन दसों पॉइंटों को हमने कवर किया था। हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में किया था। इसी के साथ साथ था कि क्या क्या चीजें हैं जो आपको पर्सनालिटी को निखारते हैं और जो उसको प्रभावित करते हैं, जो पर्सनालिटी को जो शेप और इन्फ्लुएंस करते हैं उसके बारे में भी जो पॉइंट्स थे वो हमने बता दिया था। इसमें जो सबसे ध्यान देने वाली बातें हैं कि आप इन जो मैंने बोल्ड किया हुआ है, ये जो कीवर्ड है इनको ध्यान में रखें, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाला है और ऑब्जेक्टिव के अंदर जो है आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कीवर्ड मालूम होगा। आपका जो प्रश्न होगा इन्हीं में से कोई तीन डाला होगा, एक चौथा जो होगा ऑड होगा, वो या तो गलत होगा या उससे भिन्न मतलब रखता होगा अर्थ उसका, उसमें आपको सेलेक्ट करके उसको टिक करना है। उसके बाद हमने नेक्स्ट क्वेश्चन लिया था characteristics of a creative person, जो रचनात्मक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं उनकी क्या क्या विशेषताएं हैं। उसके बाद जो हमने नेक्स्ट प्रश्न लिया था डिसीजन मेकिंग के बारे में, वो आपको बताया था। उसके बाद हमने कम्युनिकेशन के बारे में बताया था। फिर थ्री वे ऑफ कम्युनिकेशन क्या होता है उसके बारे में आपको डिटेल में बताया था। फिर कंपोनेंट ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होता है वो मैंने बताया था। अभी मैं स्क्रॉल कर रहा हूं, जो हिंदी और इंग्लिश में लिखा हुआ है वो अगर आपने पिछले हमारे क्लास को अटेंड नहीं किया होगा तो वो इस वीडियो को आप देख के दोबारा स्लो मोशन में आप इसको नोट कर सकते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन हमने अटेंड किया था कि किसी भी इफेक्टिव कम्युनिकेशन में क्या क्या बाधाएं आती हैं, तो उनको कैसे दूर किया जा सकता है, जब आपको पता होगा तो वो कर सकते थे। दसवां हमारा जो क्वेश्चन पिछले में हमने अटेम्प्ट किया था कि जो कम्युनिकेशन गैप जो होता है उसको हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये दस प्रश्न जो थे हमने पिछले सेशन में कवर किया था। इस सेशन में हम क्वेश्चन नंबर इलेवन से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके लिए जो है, व्हाट इज स्ट्रेस, तनाव। आजकल आप हर बच्चों के मुंह से सुनते हैं कि मुझे बहुत तनाव है, मैं बहुत स्ट्रेस में हूं, चाहे परीक्षा का हो, चाहे अपने इंटरपर्सनल रिलेशन का हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे सामाजिक हो। तो ये उसी के बारे में बताया गया है। Stress is a very common phenomenon in universal in nature. ये करीब करीब कॉमन है, हर लोगों में ये पाया जाता है।
It is our body's reaction to people and event and to our own thoughts. तनाव जो है वो एक बहुत ही सामान्य घटना है और प्रकृति में ये सभी में पाया जाता है। यह हमारे शरीर पर लोगों की घटनाओं और हमारे अपने विचारों की प्रतिक्रिया है। It is our body's reaction to people and events and to our own thought. तो ये उसमें आप ध्यान रखें, कैचवर्ड स्ट्रेस के अंदर ये आप आ सकता है। इसी के साथ साथ some level of stress is normal. थोड़ा बहुत स्ट्रेस जो होता है हर आदमी में नॉर्मल होता है, क्योंकि स्ट्रेस ही आपको प्रेरित करता है एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस देने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि स्ट्रेस मतलब बहुत बुरी चीज है, स्ट्रेस है। स्ट्रेस जो है वो जरूरी भी है, क्योंकि ये आपको उसके जो आपने परफॉर्मेंस दिया उससे बोलते हैं ना थोड़ा सा अप करने के लिए आपको प्रोत्साहित करता है। Such as before a test, जैसा आप टेस्ट देने से, एग्जाम देने से पहले आपको स्ट्रेस हो जाता है। अगर आप कोई स्टेज पे परफॉर्मेंस दे रहे हैं तब हो जाता है। अगर आप स्पोर्ट्समैन हैं, कोई इवेंट हो रहा है तो उसके पहले होता है। तो ये सारे सामान्य चीज हैं और ये स्ट्रेस आपको पुश करता है कि आप अपने परफॉर्मेंस का जो लेवल है उसको और अप करें। इसी के बाद आता है कोपिंग विथ स्ट्रेस। आपके जो जिंदगी में स्ट्रेस है उससे कैसे, उसका सामना करें। फर्स्ट ऑफ ऑल जब सामना करने के लिए जो है वो है recognise the source of stress in our life. अगर किसी भी स्ट्रेस का सामना करना है तो सबसे पहले है कि आप उस स्ट्रेस जो आपकी जिंदगी में आया है उसके सोर्स क्या है। जैसे अभी आपको पता है कि आने वाले जनवरी से लेकर मार्च के बीच में आपके ए, बी और सी के एग्जामिनेशन होंगे। जब ये एग्जामिनेशन चलेगा तो आपको पता है, तो ये आपको मालूम है कि जो मुझे स्ट्रेस अभी हो रहा है वो एग्जाम की वजह से हो रहा है। तो जब आपको सोर्स मालूम होगा तब फिर आप उसके सॉल्यूशन के लिए उसके लिए काम करेंगे। उसके बाद है recognise how this affect us physically and emotionally. जब आपको एक बार सोर्स का पता चल गया कि किस वजह से मुझे स्ट्रेस हो रहा है, तो नेक्स्ट स्टेप आता है कि उसको हम करें कि ये जो सोर्स है वो हमारे शारीरिक और भावनात्मक रूप से हमें कैसे प्रभावित करेगा। अगर मान लीजिए कि आपको मालूम है कि स्पोर्ट्समैन है तो आपको फिजिकली आपको अगर मालूम है कि आपके मसल्स में कोई प्रॉब्लम्स हैं तो नेचुरली आपको अगर रनिंग करना है तो फिर उसके हिसाब से आपको उसको फिजियोथेरेपी या ट्रीटमेंट देना होगा। अगर आपको भावनात्मक रूप से है तो आपको फिर मोटिवेट करना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको जब सोर्स मालूम चल जाएगा तो आप फिर उसी के हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि ये सोर्स मेरे ऊपर किस प्रकार से प्रभाव डालेगा। जब आपको पता चल गया कि किस प्रकार से आपके ऊपर प्रभाव डालेगा तो फिर आप उसको कंट्रोल करने के लिए उस स्ट्रेस को आप अपने इन्वायरमेंट को चेंज करते हैं, लाइफ स्टाइल को चेंज करते हैं और सीखते हैं कि उस स्ट्रेस में भी कैसे रिलैक्स किया जाए।
जो अभी आपको मैं क्लास ले रहा हूं ये ऑनलाइन, ये भी आपके एग्जामिनेशन को स्ट्रेस को कम करने के लिए है, क्योंकि हमें मालूम है कि किसी वजह से आपके जो है आपने क्लास नहीं किया है या क्लास नहीं चला है या आपकी तैयारी पूरी नहीं हुई है, तो उन सब चीज़ों को दूर करने के लिए जब ये आपने स्ट्रेस का जो आप में है उसके लिए हमने आइडेंटिफाई किया, आइडेंटिफाई करने के बाद आपके लिए एक्सप्लेन करने के लिए ये वीडियो बनाया ताकि आप अपने समय में कभी भी इस चीज को पढ़ के अपनी तैयारी परीक्षा की जो है पूरी कर सकते हैं। जैसे ही आपकी ये तैयारी पूरी होगी, जब ये सेशन खत्म होगा, जब आपका पर्सनालिटी डेवलपमेंट के पूरे प्रश्न आपने सॉल्व कर लिया और समझ लिया, तो नेचुरली फिर क्या होगा, आप रिलैक्स हो जाएंगे, फिर आप अगले स्टेज की तरफ बढ़ेंगे। तो उसी चीज को यहां पर English और हिंदी दोनों में लिखा हुआ है। और ये जो हिंदी है थोड़ा सा आपका गूगल से चूंकि ट्रांसलेट किया हुआ है, तो आपकी जो ऑथराइज बुक और प्रेसी में है तो थोड़ा सा इसके मीनिंग को समझने में आप उसके जो भावना, उसके जो एसेंस है उसको समझे। एग्जैक्ट वर्ड का जो प्लेसमेंट है, शब्दों का जो उसमें डाला हुआ है वो थोड़ा उधर उधर हो सकता है। तो इस तरह से आपको पता चल गया कि स्ट्रेस क्या है, उसका रूट जो कॉजेज हैं वो क्या है, और उससे फिर हम कैसे उसको कोप अप करना है और वो हमारे ऊपर कैसे अफेक्ट करेगा। और जब आप इन सब चीजों की तैयारी कर लेंगे तो फिर आप अपने आप को रिलैक्स कर पाएंगे। उसके बाद अगला प्रश्न होता है स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक, तनाव प्रबंधन तकनीकी क्या है। इसमें जो ये पॉइंट्स लिखे हुए हैं इन पॉइंटों को रट लें, याद कर लें। थोड़ा बहुत मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, स्ट्रेस को कैसे कम किया जा सकता है। सबसे पहला है टेक ए डीप ब्रेथ, एक गहरी सांस ले। जब आप गहरी सांस लेते हैं तो आपके शरीर में ऑक्सीजन आता है, ब्लड सर्कुलेशन में इंप्रूवमेंट आती है और आप थोड़ा अच्छा फील करते हैं। Take it, talk it out. आपको अगर किसी बात का स्ट्रेस है मन में, जब आप अपने दोस्त से, अपने माता पिता से, अपने काउंसलर से, अपने शिक्षक से जब उसके बारे में, स्ट्रेस के बारे में बात करते हैं तो फिर आपको वो एक सलाह देते हैं कि भाई इस स्ट्रेस का कारण ये है, इसको ऐसे वर्कआउट करो, और वो फिर उसमें आपको हेल्प भी करते हैं। जैसे ये क्लास मैं अभी जो कंडक्ट कर रहा हूं ये आपको हेल्प करने के लिए है कि भाई आपकी जो तैयारी अगर नहीं हुई है तो इसके माध्यम से आप आने वाले परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट है टेक ए ब्रेक। अगर आप किसी काम को बहुत ज्यादा करने से आप स्ट्रेस में आ गए हैं तो उससे अगर आपको अगर रिलैक्स होना है तो फिर आप उसमें थोड़ा देर के लिए ब्रेक ले लें ताकि आपको एक फ्रेशनेस आ जाए, आपका माइंड थोड़े समय के लिए दोबारा रिचार्ज हो जाए और फिर जब आप ठीक महसूस करें तो फिर आप उसके बाद दोबारा उस काम में लग जाएं। तो कभी-कभी ज्यादा जो लोड वाला काम होता है उसमें कभी-कभी हम ब्रेक जो लेते हैं, चाहे चाय पीने के लिए हो, चाहे बाहर निकल के वॉक कर लेते हैं, तो वो ब्रेक आपको दोबारा रिचार्ज कर देता है कि उस काम को फिर आप फ्रेश के तौर पे स्टार्ट करते हैं। तो ये भी एक तरीका है जिससे स्ट्रेस आपका कंट्रोल में रहता है और कम होता है। नेक्स्ट है create a quiet place in your mind.
अपने दिमाग में एक शांत जगह बनाएं। जब कभी आपका मस्तिष्क पजल हो जाता है, आपके मन में बहुत सारी चीजें चलने लगती हैं, तो आप क्या करते हो? आप आंख बंद करके अपने माइंड को कंसंट माइंड के ऊपर कंसंट्रेट करते हो, फोकस करते हो और मन को शांत करने की कोशिश करते हो। इसी चीज को आपने देखा होगा, बहुत सारे लोग जब योगा करते हैं तो वो अपना जो माइंड है किसी एक पॉइंट पे कंसंट्रेट करते हैं। वो पॉइंट पूरे कमरे के अंदर एक दीवार के ऊपर डॉट भी हो सकता है, वो एक कैंडल भी हो सकता है, एक हल्का जलता हुआ लाइट सोर्स भी हो सकता है। तो ये सब चीजों से करने से क्या होता है कि वो आपके माइंड में एक क्वाइट प्लेस जनरेट करता है, जहां से आप फोकस करते ही आपका मन धीरे धीरे शांत होता है। जब मन शांत होता है तो आपका स्ट्रेस धीरे धीरे डाउन हो जाता है और कंट्रोल में आ जाता है। तो ये एक तरीका है स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक का। उसके बाद नेक्स्ट है pay attention to physical comfort, शारीरिक आराम के लिए ध्यान दें। जब कभी आपको स्ट्रेस अगर हो रहा है तो आप मान लीजिए कि आप स्पोर्ट्समैन हैं, अगर आपको लग रहा है कि नहीं मुझे हल्का पेन हो रहा है, मैं दौड़ नहीं पाऊंगा, मैं कर नहीं पाऊंगा, तो फिर आप उसके ऊपर यह देखें कि भाई आपने इतनी दिनों की प्रैक्टिस कर रखी है, बस ये कुछ क्षणों की बात है, इसका जैसे एक बार ये कंप्लीट होगा इवेंट, उसके बाद आप फिर आपको आराम मिलेगा। तो जब आप फ्यूचर में या आने वाले टाइम में जो आपको आराम मिलेगा शरीर को, जब उसको आप ध्यान देंगे, चाहे वो आप पढ़ाई में अगर हैं आप अच्छा रिजल्ट करेंगे तो फिर उसके बाद आपका एग्जाम के बाद वेकेशन होता है, तो उसमें जो आपको फिर कंफर्ट मिलता है, उन सब चीज़ों को जब ध्यान में रखेंगे तो फिर आपका थोड़ा बहुत जो आपके ऊपर स्ट्रेस आया है उसको आप आसानी से हैंडल कर सकते हैं। नेक्स्ट है मूव, हरकत करते रहें। कभी कभी आप एक जगह बैठे रहते हैं या स्टैटिक रहते हैं तो आपके शरीर में स्ट्रेस लेवल बिल्टअप होना शुरू हो जाता है। जब अपने हाथ पांव को हिलाते रहते हैं तो उससे फिर क्या है कि आपका स्ट्रेस कम होता है और माइंड आपका डाइवर्ट होता है बेसिकली। उसी के बाद नेक्स्ट पॉइंट है take care of your body, अपने शरीर की देखभाल करें। जैसा कि आपको मालूम है स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है। तो जब आपका शरीर स्वस्थ होगा तो आप कोई भी स्ट्रेस आएगा उसको आप आसानी से हैंडल कर सकते हैं। लेकिन जब आपका बॉडी ही हेल्दी नहीं होगा तो आप बीमार और डिप्रेस्ड फील करेंगे। तो सबसे जरूरी चीज है कि आप अपने शरीर को ध्यान दें और उसको देखभाल अच्छे तरीके से करें और स्वस्थ रहें। नेक्स्ट है लाफ। हंसी जो है एक बहुत बड़ा स्ट्रेस बस्टर माना जाता है। जब आप आपने देखा होगा कि बहुत सारे पार्क में, लॉन में जो है बहुत सारे ग्रुप इकट्ठा होकर एक सेंट्रलाइज हंसते हैं, या फिर हम कॉमेडी मूवी देखते हैं या लाफ्टर शो देखते हैं। तो ये सब जो चीजें हैं हमें कुछ समय के लिए हमारे स्ट्रेस को दूर करके और हमें एक दोबारा माइंड को फ्रेश कर देता है और स्ट्रेस से बाहर आने में मदद करता है। तो इसीलिए जिंदगी में हंसना हंसाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट आता है मैनेज योर टाइम। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
हर आदमी को अपने 24 घंटे को कैसे मैनेज करना है, कैसे टाइम को स्लॉट में देना है, कैसे मुझे टाइम को वेस्ट होने से बचाना है, प्रोडक्टिव कार्यों में लगाना है, तो टाइम मैनेजमेंट जो है ये बहुत ही ज़रूरी है। और आपको पता होना चाहिए कि आपके ncc के सिलेबस में ये अपने आप में एक चैप्टर है, तो इसी से आप समझ सकते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट जो है आपका है। नेक्स्ट है नो योर लिमिट्स। हर आदमी को मालूम है कि उसके प्लस क्या है, उसके माइनस क्या है, वो कितना परफॉर्मेंस कर सकता है। तो अगर आपको अपनी लिमिट मालूम है तो उसी के हिसाब से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। जैसा कि अभी इस बार आपको पता है कि ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, इसीलिए हमने सिर्फ पॉइंट लिखे हुए हैं, उसको डिटेल में डिस्क्रिप्शन नहीं लिखा है, क्योंकि उतना डिटेल में डिस्क्रिप्शन जानने की आपको विस्तृत जरूरी नहीं है। आपको ये पता होना चाहिए कि स्ट्रेस मैनेजमेंट के टेक्निक के ये ये पॉइंट है, आपको उस पॉइंट पे टिक करना है या उनमें से सिलेक्ट करके आपको आंसर देना है। उसके बाद नेक्स्ट है do you have to right always. क्या आपको हमेशा सही रहना है? ऐसा नहीं है। आपको मालूम है कि हम एक ह्यूमन हैं, तो ह्यूमन है तो हमारा एक अपना सोचने का नजरिया है, करने का एक तरीका है। कोई जरूरी नहीं है कि हम हमेशा सही ही हों। आदमी है, मिस्टेक हो सकता है, गलतियां हो सकती है। तो ये दिमाग में नहीं होना चाहिए कि अगर कोई एक चीज आपसे गलती हो जाती है तो आप तुरंत स्ट्रेस में आ जाते हैं कि अरे ये मेरे से कैसे हो गया ये गलती, ये तो होना नहीं चाहिए था। तो ऐसा नहीं है, हम आदमी हैं, आदमी से गलतियां होती हैं। जरूरत है कि उस गलती को एक्सेप्ट करना और सबक सीखना और फिर उसको रिपीट नहीं करना। तो कभी भी अगर ऐसा नहीं है कि we are not a robot कि भाई दो और तीन मिलके हमेशा पांच ही होगा। टोटल मैकेनाइज और उस तरह से डिजिटल नहीं है कि आपका हर बार एक मतलब जो उसमें एरर के जो चांसेस हैं वो नहीं है। आदमी है, माइंड है, तो एरर आ सकता है, कभी आपका डिसीजन गलत भी हो सकता है। तो जरूरी नहीं है कि अगर एक भी डिसीजन या एक भी एक्शन आपका गलत होता है तो आप उसके वजह से स्ट्रेस में आ जाए, डिप्रेशन में आ जाए, ये जरूरी नहीं है। हाँ, ये जरूरी है कि जो भी गलती हुई उसको नोट करना है, उस पर वर्कआउट करना है, उसका एनालिसिस करना है कि भाई क्यों हुआ, और फिर दर उसको इस तरह से प्रयास में लाना है कि वो गलतियां आपकी रिपीट नहीं हो। तो इससे क्या होगा कि जो राइट रहने की जो चीजें हैं वो आपकी जो उसकी परसेंटेज है वो बढ़ती जाएगी। नेक्स्ट है हैव ए गुड क्राई, रोकर दिल हल्का करें। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि जब हमारे जिंदगी में जब कुछ प्रेशर आता है, स्ट्रेस आता है, कोई दुख, दुख तकलीफें आती हैं, तो हम क्यों रोते हैं? रोना जो है एक ह्यूमन बॉडी का नेचुरल रिएक्शन है। जब आप रोते हैं तो आपके जो दिल के गुबार, दुख, तकलीफ जो है, भावनाएं जो है वो आपके आंसू से निकल जाते हैं और आप एक लाइट फील करते हैं, हल्का फील करते हैं। तो इसीलिए स्ट्रेस में अगर हैं आप, उस स्ट्रेस के वजह से आपको अगर रुलाई आ रही है, रोकिए मत, जी भर के रो लीजिए। रोने के बाद आप अपने आप को हल्का महसूस करेंगे। नेक्स्ट है look for the good thing around you. अपने आसपास की अच्छी और सकारात्मक चीजों को तलाशें।
जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि जिंदगी में जो चीज़ आप जैसा ढूंढोगे आपको वैसा ही मिलेगा। अगर आप अच्छा ही ढूंढने चलोगे तो आपको हर जगह अच्छा मिलेगा। अगर आप निगेटिव और गलत और डिस्ट्रक्टिव चीज़ें ढूंढने निकलोगे तो आपको हर जगह वही मिलेगा। तो स्ट्रेस को रिमूव करने का एक फैक्टर ये भी है कि आप जिंदगी में हमेशा अच्छी चीज़ों को तलाश करें, उसको देखें, समझें और उसको अपनी जिंदगी में शामिल करने का प्रयास करें। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है टॉक लेस लिसन मोर। ये एक बहुत ही वैलिड और इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बातें कम सुनो अधिक, मतलब आप बात कम करें और जो दूसरे कहते हैं उनको सुनने के लिए। एक अच्छा सुनने वाला व्यक्ति ही अंत में सफल होता है। आप सिर्फ बोलते जाएं और सामने वाले की बातें ना सुने तो फिर वो मतलब कम्युनिकेशन आपका नहीं होता है। एक अच्छा कम्युनिकेशन का जो तरीका है, एक पॉइंट है, वो है कि आप सामने वाले की बातें सुने और फिर अपनी बातें कहें। तो टॉक लेस लिसन मोर, बातें कम सुनो अधिक। तो ये एक आपके स्ट्रेस को कम करने में मदद होता है। अब आइए आपका नेक्स्ट जो है तेरह नंबर का जो प्रश्न है, what are the technique to how to change your mindset. आपका जो माइंडसेट है, जो मन स्थिति है, मानसिकता है, उसको कैसे हम बदलें, उसके कुछ टेक्निक है। तो ये सब चीजें जो है आप अपने व्यक्तिगत जिंदगी में ला सकते हैं और सीख सकते हैं। तो अब आते हैं कि उसमें क्या-क्या चीजें हैं। How to change your mindset, अपने जो मानसिकता है उसको कैसे बदल सकते हैं। तो आपको लेफ्ट साइड में English लिखा हुआ है, राइट साइड में हिंदी लिखा हुआ है। Get the best information only. अगर आपके पास इंफॉर्मेशन बेस्ट होगा तो नेचुरली आपके माइंडसेट में जो है जो भी होगा वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट है role model the best people. आपके जो समाज में अगल बगल स्कूल कॉलेज सोसाइटीज में जो अच्छे आदमी हैं उनको रोल मॉडल बनाएं। गुंडा, क्रिमिनल, दादा, वैसे आदमी को अगर आपने रोल मॉडल बनाया तो आपका विनाश निश्चित है। तो हमेशा आदमी को जो रोल मॉडल है वो अच्छे आदमी को बनाना चाहिए। जो भी आपके सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति हैं उनको प्रेरणा का स्रोत बनाएं। गलत और अपराधी प्रवृत्ति के लोगों को अपने प्रेरणा का स्रोत न बनाएं। नेक्स्ट है एग्जामिन योर करंट बिलीफ। आपके जो मन में बैठा हुआ है आपका विश्वास, उसको एग्जामिन करें कि क्या जो मैं सोच रहा हूं या जो मन में धारणा है क्या वो सही है। अगर सही है तो ठीक है, नहीं है तो उसको एनालाइज कीजिए और उसको करेक्ट कीजिए। क्योंकि कभी-कभी हमारे मान दिमाग के अंदर कुछ ऐसी भावनाएं जड़ जाती हैं, गलत भावनाएं, जिसको कि हमें पता नहीं होता, लेकिन वो हमारे निर्णय को प्रभावित करती हैं। तो ये जरूरी है कि आपके मन में जो बैठी हुई है धारणा उसको आप एग्जामिन करें, इंप्रूव करें और उसको और बेटर से बेटर करें। Shape your mindset with vision and goal. आप जो अपने माइंडसेट है उसको दूरदर्शिता और लक्ष्य के साथ अपने दिमाग में उसको आकार दें। नेक्स्ट है फाइंड योर वॉइस, आप अपनी आवाज खोजें। आप जहां पे भी रहें समाज में, स्कूल में, कॉलेज में, ncc में, तो आपकी अपनी आवाज होनी चाहिए। आप जो कहते हो उससे सामने वाले को सुनना चाहिए, तब जाके पता चलता है कि आपके माइंड में जो चल रहा है वो एक इफेक्टिव चीजें चल रही है। नेक्स्ट है प्रोटेक्ट योर माइंडसेट, अपने दिमाग को सुरक्षित रखें। आप देख सकते हैं आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, बहुत सी चीजें हैं जो आपके माइंडसेट को करप्ट कर देती हैं। आपको बहुत सी चीजें हैं जो उलूल जुलूल जो चीजें हैं वो आपके मस्तिष्क में घुस जाता है। तो जरूरी है कि अपने माइंडसेट को हम प्रोटेक्ट करें, उनमें सिर्फ वही चीजें, पॉजिटिव चीजें डालें, क्रिएटिव चीजें डालें जो हमारे लिए बेहतर हो। गलत चीजें अगर हैं, कुछ प्रोपेगेंडा मटेरियल है, तो हमें पता होना चाहिए कि किसको लेना है और किसको रिजेक्ट करना है। लेट गो फॉर कंपैरिजन, तुलना की जाने दो। आपके माइंडसेट के अंदर कंपैरिजन की कैपेबिलिटी होना चाहिए। जैसे कि अभी मैंने बताया सोशल मीडिया का जमाना है तो आपके पास बहुत सारे इंफॉर्मेशन आते हैं, उसमें कुछ अच्छे इंफॉर्मेशन भी होते हैं, कुछ मिसलीडिंग भी होते हैं, कुछ आपको भ्रम में डालने के लिए होते हैं। तो आपको बिल्कुल ये माइंड में क्लियर होना चाहिए कि मेरे पास जो इंफॉर्मेशन आ रही है, मेरे पास जो नॉलेज आ रहा है, वो क्या सही में जेन्युइन है, करेक्ट है, या वो हमें भड़काने के लिए या हमें भटकाने के लिए है। तो आपको ये कंपैरिजन आना चाहिए ताकि आप जो अच्छा चीज है, वो कहते हैं ना कि मट्ठे में से मक्खन निकालना है, आपको मक्खन एक्सेप्ट करना है और बाकी चीजें को निकाल देना है। तो सेम चीजें जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास आ रही है माइंड में, उनको कंपेयर करना है और कंपेयर करके जो बेस्ट चीजें हैं उसको माइंडसेट के अंदर डालना है और जो चीजें अच्छी नहीं है उनको रिजेक्ट कर देना है। Put an end to perfection, perfection का अंत करें। आपने देखा होगा कि कुछ आदमी को एक बीमारी टाइप की होती है कि वो हर चीज को परफेक्ट करना चाहता है, और आपको पता होना चाहिए कि एक बार में हर चीज परफेक्ट नहीं होता है। परफेक्शन जो है एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। आपने अगर कोई भी कलाकार हो, चाहे एक आर्टिस्ट हो या एक स्टूडेंट हो या कैडेट्स हो, तो एक बार में चाहे आप ड्रिल करते हैं तो ड्रिल करते हैं, कोई जरूरी नहीं है कि फर्स्ट गो में आप बेस्ट ड्रिल करेंगे। वो एक कंटिन्यूअस इवॉल्विंग सिस्टम है। आपने किसी चीज को सीखा, पहली बार आपने अटेम्प्ट किया, उसमें कुछ त्रुटियां होंगी या कुछ कमियां होंगी, आप उसको एनालाइज करेंगे, फिर नेक्स्ट टाइम जो है आप उसको फर्दर अच्छा करने करेंगे। सीतामढ़ी आर्मी लवर वेलकम। अभी हम तेरहवें क्वेश्चन पे पहुंच गए हैं। पिछले पिछले सेशन में हमने 10 क्वेश्चन सॉल्व किए थे और अभी हम ये कर रहे हैं। अगर आप लेट आए हैं तो आप बाद में इसको स्क्रॉल करके देख सकते हैं। और चूंकि अभी काफ़ी सारे लड़के जुट गए जुड़ जुड़ गए हैं इस चार्ट से, तो मैं अभी इसी को कंटिन्यू कर रहा हूँ। और इसको जब ये ख़त्म हो जाएगा सेशन तो उसके बाद भी ये वीडियो अवेलेबल होगा, तो आप वहाँ पे आप स्क्रॉल करके ये पूरे देख सकते हैं। उम्मीद है कि जो मैं आपको दिखा रहा हूँ वो आपको स्क्रीन पे क्लियर और अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा होगा, ताकि आप इसको बाद में अपने नोटबुक में नोट कर सकते हैं। लुक एट द एविडेंस, साक्ष्य को देखें। पुरानी कहावत है कि कौआ कान लेके गया और आप कौए के पीछे भाग गए। तो जरूरी है कि आपके पास कान है। अगर किसी ने बोला कि आपका कान लेके भाग रहा है तो सबसे पहले आप एविडेंस देखेंगे कि क्या सही में मेरा कान मेरे शरीर में है या वो कौआ लेके उड़ गया। तो कभी भी कोई भी घटना और इवेंट आपके सामने आता है, इंफॉर्मेशन आता है, न्यूज आता है, तो उसको आप अच्छे तरीके से एनालाइज करें, उसके एविडेंस को ध्यान से देखें। और ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो एविडेंस है क्या वो जेन्युइन है, फेक है, मॉर्फ्ड है या उसको मॉडिफाई किया हुआ है। तो ये बहुत जरूरी है कि आपका माइंडसेट में करेक्ट एविडेंस ही आपके माइंड में। अगर आप गलत चीजों को देख के अपने एविडेंस को एक्सेप्ट कर लिया तो फिर आपका माइंडसेट में वो एरर ला देगा और आपका माइंडसेट करप्ट हो जाएगा। रीडिफाइन व्हाट फेल्योर मीन्स, विफलता का महत्व बदले। वो कहते हैं कि एक पुरानी कहावत हमने हिंदी में पढ़ी थी, करत करत अभ्यास के जड़मती हो तो सुजान। तो एक बार में कोई जरूरी नहीं है कि हर आप सक्सेस अचीव करें, लेकिन आपका जो भी फेल हो रहे हैं आप उसको एनालाइज कीजिए, रीडिफाइन कीजिए, दोबारा रीवर्क कीजिए और फिर आप उस पर अटेम्प्ट कीजिए। तो अगर आपने लगातार कंटिन्यूअस करेक्ट वे में अटेम्प्ट किया तो आपका बिल्कुल सक्सेस मिलना ही मिलना है। तो जो भी फेल्योर है उसको रीडिफाइन करके दोबारा आप उस पर अटेम्प्ट करें। तो इस तरह से आपका क्रिएटिव और जो बोलते हैं ना प्रोग्रेसिव माइंडसेट रखें। Stop worrying about what people think, लोग क्या सोचते हैं ये आप सोचना बंद कर दें। आपको पूरी तरह से पता होना चाहिए कि आपको क्या करना है, जिंदगी में क्या हासिल करना है, उस पर आप फोकस रखें और उसके लिए कठिन परिश्रम करें और उसको हासिल करें। क्योंकि बहुत से चीजें लोग जो हैं पहला कदम बढ़ाने से डरते हैं, घबराते हैं कि लोग क्या कहेंगे। तो लोग क्या कहेंगे अगर आप ये सोचोगे तो आप अपने ककून, अपने सेल से बाहर नहीं आ पाएंगे। तो ये जरूरी है कि आप पहले एनालाइज करके, सोच समझ के, तैयारी करके और आप अपना कदम आगे बढ़ाएं। दुनिया क्या सोचेगी ये मत परवाह कीजिए। अगर आप सफल होंगे, आप अच्छा करेंगे, वही आदमी आपको बाद में अप्रिसिएट करेगा। ये सारे चीजें थी जो आपके माइंडसेट को अफेक्ट करती हैं, उनको इंप्रूव करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, टाइम मैनेजमेंट, आप टाइम मैनेजमेंट जो भी ऊपर में भी मैंने इस चीज़ को कवर किया था, टाइम मैनेजमेंट एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपके ज़िंदगी में आपके पर्सनालिटी को अफेक्ट करता है। टाइम मैनेजमेंट जो है वो आपको हेल्प करता है रिड्यूस और एलिमिनेट वेस्टेड टाइम। आपने देखा होगा कुछ एक लड़के या बच्चे या कैडेट्स जो होते हैं पूरे दिन बिजी रहते हैं, बट अगर आप आउटपुट देखो निल। इसका मतलब है कि उसने अपना टाइम मैनेजमेंट ठीक से नहीं किया है। इसीलिए हम कहते हैं कि जब आपकी अभी परीक्षा नजदीक आ रही है तो आप सबसे पहले एक शेड्यूल बनाएं, टाइम टेबल बनाएं कि भाई इस इतने घंटे, 24 घंटे में से इतने घंटे मैं सोऊंगा, इतने घंटे मैं अपना मनोरंजन करूंगा, इतने घंटे मैं पढ़ाई करूंगा। फिर जब आपने पढ़ाई का बना लिया सिलेबस, फिर उसको आप डिवाइड करोगे कि भाई इतने घंटे मैं अपने एकेडमिक्स पढ़ूंगा, इतने घंटे ncc पढ़ूंगा, इतने घंटे जनरल नॉलेज पढ़ूंगा। तो इस तरह से अगर आपने टाइम प्लान बना रखा है सही तरीके से, तो धीरे धीरे आपने जो अपना टारगेट सेट किया हुआ है, चाहे वो एकेडमिक एग्जाम हो चाहे ncc एग्जाम हो, वो आप उसको आसानी से हासिल कर सकते हैं। अगर आपने टाइम प्लान नहीं किया हुआ है, टाइम का मैनेजमेंट ठीक से नहीं किया हुआ है, तो उसका परिणाम ये होता है कि जो आपका टाइम है वो वेस्ट ज़्यादा होता है और वहां पे आप यूज कर लेते हैं जो प्रोडक्टिव नहीं है। जैसा कि मैंने बताया आपको, ये मेरे ऑनलाइन क्लास लेने का सेशन का जो सबसे बड़ा था कि मुझे मालूम है कि आपके पास टाइम की कमी है, तो हमने बोला कि जब अगर टाइम कम हो तो आदमी को कहां फोकस करना चाहिए, जहां से आप ज्यादा स्कोर कर सकते हैं। आप वैसे जगह अगर फोकस दे रहे हैं जिसका वेटेज, जिसके सिर्फ आपके एग्जामिनेशन में 5 नंबर या 10 नंबर आएंगे, तो आपने 5 नंबर में मालूम चला कि आपने अपने 24 घंटे में से 5 घंटे दिए, और जहां आपको लग रहा है कि आपको 25% या 20% आने हैं उसको आपने 5 मिनट दिया। तो आपने अगर सही टाइम का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया तो वो आपका जो एफर्ट है वो अनुपयोगी, अनप्रोडक्टिव एरिया में चला जाएगा और उससे आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा और वो टाइम आपका वेस्ट जाएगा। तो इस तरह से आप इस तरह से टाइम प्लान करें, टाइम का मैनेजमेंट करें कि आपका जो टाइम है वो वेस्ट ना हो, वो एलिमिनेट नहीं हो, रिड्यूस हो जाए, आप उसका मैक्सिमम यूज कर सकें। नेक्स्ट पॉइंट है इंप्रूव योर प्रोडक्टिविटी। आपकी जो उत्पादकता है उसमें आप सुधार लाएं और इंप्रूव करें। आपको पता है कि आप जब तैयारी करते हैं एग्जाम की तो किसी को पढ़ने में दिक्कत आ रही है, किसी को लिखने में दिक्कत आ रही है, किसी के हैंडराइटिंग ठीक नहीं है, किसी को समझने में दिक्कत आ रही है। तो अब आपको ये प्लान करना है कि किस तरह से मैं वर्कआउट करूं ताकि इन जो भी एरिया में आपकी कमी है उस कमी पे आपको वर्कआउट करना पड़ेगा और उसमें इंप्रूवमेंट लाना पड़ेगा। अगर आपकी राइटिंग स्पीड अगर कम है तो आप उसकी प्रैक्टिस करें, राइटिंग स्पीड को बढ़ाएं। अगर आपको समझने में दिक्कत आ रही है तो आप अपना एक ग्रुप बनाएं, दोस्तों से डिस्कस करें, नहीं होता है तो फिर टीचरों से डिस्कस करें, नहीं होता है तो ncc में आपके उस्ताद हैं उनसे डिस्कस करें, उनसे भी नहीं होता तो अभी आपके जैसे ये मैंने चैनल स्टार्ट किया है, तो ये सब चीजें आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए ही दिया गया है। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारी प्रोडक्टिविटी जो है वो किस वजह से अफेक्टेड हो रही है, आपको उस एरिया में वर्क करना है। वेलकम गौरव, आपका स्वागत है इस चैनल के ऊपर। उम्मीद है कि आपको ये सेशन से फायदा हो रहा होगा। आप और बाकी जो कैडेट्स हैं आएँ, देखें और इम्प्रूव करें। अभी हम आपको पर्सनालिटी डेवलपमेंट के ऊपर टोटल लगभग 30 प्रश्न करवाऊंगा। इस 30 प्रश्न में से जो पहले के 20 प्रश्न हैं वो ए, बी और सी तीनों के लिए कॉमन है, और जो आखिरी के 10 हैं वो सिर्फ बी और सी के लिए होंगे। तो अभी हम डिस्कस कर रहे थे टाइम मैनेजमेंट। उसके बाद नेक्स्ट आता है focus your time and energy. आपका पास, आपको पता है कि टाइम आपका फिक्स्ड है, आपको मालूम है कि आपकी एनर्जी भी फिक्स्ड है, एक दिन में आप इतना ही काम कर सकते हैं। तो जो टाइम और एनर्जी है उसको किस तरह से चैनलाइज करें, किस एरिया में फोकस करें, किस, किस टॉपिक पे कितना टाइम दें, ताकि हमें बेस्ट प्रोडक्टिव मिले, बेस्ट आउटपुट मिले। जैसा कि मैंने बताया कि अभी मैंने आपको सिर्फ पर्सनालिटी डेवलपमेंट से क्यों शुरू किया, और भी चीजें थी जो अट्रैक्टिव हैं, बच्चों को अच्छा लगता है, मैं वहां से भी शुरू कर सकता था, बट मकसद वो नहीं है। मकसद ये है कि मैं पहले वहां से शुरू करूं जहां पर आपको कम से कम टाइम में, कम से कम एनर्जी में आपको मैक्सिमम आउटपुट मिले, मैक्सिमम मार्क्स जनरेट हो। गौरव, सी सर्टिफिकेट का एग्जाम ऑब्जेक्टिव में होगा। यस, सी सर्टिफिकेट का एग्जाम ऑब्जेक्टिव में होगा और पूरे पैन इंडिया में एक ही दिन होगा, 19 फरवरी को, और क्वेश्चन पेपर जो होगा, प्रश्न पत्र होगा, पूरे पैन इंडिया में एक ही होगा। तो अभी आपको जो मैं ये बता रहा हूं तो इसमें जो बोल्ड किए हुए वर्ड हैं उस पर आप फोकस करें। जो भी आपके क्वेश्चन जनरेट होगा, बनेगा, वो इन्हीं शब्दों से मिलके बनेगा। और अभी हमारे पास क्वेश्चन बैंक भी आ चुका है। अभी मैं आने वाले क्लास में, अभी इसकी फ्रीक्वेंसी मुझे बढ़ानी पड़ेगी, संडे के अलावा मैं सोच रहा हूं कि बुधवार वेडनेसडे को भी मैं शाम को कोशिश करूंगा कि एक घंटे का आपके लिए क्लास लूं। वहां पे हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, जो कि आपको, आपको वर्कआउट हेल्प करेगा आपको एग्जाम में ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने के लिए। उसके बाद नेक्स्ट आता है improve your performance while reducing stress. आपका जो परफॉर्मेंस है, अभी क्या मैंने बताया कि ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, टाइम आपके फिक्स है, तो जैसे आप एग्जाम में अगर बैठते हैं तो आपको मालूम है कि कितने प्रश्न आने हैं, कितने टाइम है, तो एवरेज आपको पता चल गया कि एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में मुझे एक मिनट या डेढ़ मिनट देना है। तो आपके पास हाथ में घड़ी होती है, आपका एम होना चाहिए कि उसी हिसाब से हम उसको सॉल्व करें। और इसका एक बेस्ट टेक्निक ये है कि आपने तकरीबन मान लीजिए कि आपने टाइम और सारे जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है उसको डिवाइड कर लिया, तो लेट अस से एज्यूम कि आपका एक एक क्वेश्चन के ऊपर आपको डेढ़ मिनट आता है, तो आपको मालूम है कि एक मिनट के अंदर मुझे सॉल्व करना है और आगे बढ़ना है। तो फर्स्ट जब पेपर मिलता है तो जो जो प्रश्न के उत्तर आपको पूरी तरह से आपको आता है या जिसके ऊपर आप कॉन्फिडेंट हैं, फट एक मिनट के अंदर फटाफट उसको सॉल्व करते जाए। इससे क्या होगा कि जो थर्टी थर्टी सेकेंड आपने बचाए वो आखिरी में फिर जो प्रश्न आपको नहीं समझ में आ रहे थे या जिसमें दुविधा थी उसके ऊपर फिर दोबारा आइए और दोबारा उसको सेट कीजिए।
तो एग्जामिनेशन में जो होता है, ncc हो या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, वहाँ पे आपका रेस अगेंस्ट टाइम होता है। टाइम कम, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा होते हैं। तो जब नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा होते हैं तो ये नहीं होना चाहिए कि ये प्रश्न क्यों नहीं सॉल्व होगा, मैं करके छोड़ूँगा। पता चला कि उस प्रश्न में आपने पाँच मिनट ले लिया, रिजल्ट हुआ कि बाकी के चार क्वेश्चन के लिए आपके पास टाइम कम हो गया। तो ये जो आपका है कि आपका जो परफॉर्मेंस है कैसे इंप्रूव करना है, कैसे टाइम स्लॉट, तो ये सारी प्लानिंग के ऊपर डिपेंड करता है। और इस तरह से आप प्लान कीजिए, नहीं तो होगा क्या कि आप एक पार्ट या एक चैप्टर या एक सेक्शन में ज्यादा टाइम लगा दोगे, फिर मालूम चला कि दूसरा सेक्शन तो अरे टाइम खत्म हो रहा है, अभी तो वो बचा ही रह गया। तो ये फिर आपको एग्जामिनेशन सेंटर में हॉल के अंदर भी आपको स्ट्रेस जनरेट करेगा। तो आपको time slot, time planning, time management करना होगा कि इस सेक्शन में इतना टाइम देना, इस सेक्शन में इतना टाइम देना है, अकॉर्डिंगली आप टाइम प्लान करें और अपना परफॉर्मेंस को इंप्रूव करें, इससे आपका रिड्यूस भी घटेगा। नेक्स्ट है set and achieve your long term goal. हर आदमी ने अपने जीवन में एक लॉन्ग टर्म गोल बना रखा होता है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब करनी है, मुझे बिजनेस करना है, मुझे आरडीसी परेड करना है, मुझे बेस्ट कैडेट बनना है, मुझे फॉरेन कंट्री विजिट करनी है, मुझे मॉडलिंग करना है। तो हर बच्चे के अपने मन में होता है, आप अपना गोल जरूर सेट करें और उस गोल के लिए लगातार अथक परिश्रम करें, कंटिन्यूअस हार्डवर्क करें। क्योंकि एक चीज जान लीजिए, कोई भी लॉन्ग टर्म गोल जो होता है वो आपको क्विक झटके में शॉर्टकट तरीके से नहीं मिलता है। अगर कोई आपको ये बताता है तो वो आपको बेवकूफ बना रहा है। आप अपना गोल ऊँचा रखिए, अच्छा रखिए, हाई रखिए और उसको अचीव करने के लिए सतत लगातार कंटिन्यूअस उसके ऊपर वर्कआउट कीजिए। तो इस तरह से हमने देखा कि कैसे टाइम मैनेजमेंट जो है उसको करना चाहिए और ये किस तरह से आपको हेल्प करता है। अभी उसकी हिंदी में भी हमने यहाँ पे उसको लिख दिया है। जिन बच्चों को English में दिक्कत आ रही है वो इस हिंदी को देख सकते हैं। मैंने तकरीबन हर पॉइंट को एक्सप्लेन भी किया हुआ है ताकि आपको समझने में आसानी हो। आ, सर ncc में कौन सा बुक स्टडी करना होता है? आ, संजीव, अगर आप मेरे चैनल पे सब्सक्राइब किए हुए हैं और अगर आप इस पे बने हुए हैं तो किसी बुक की जरूरत नहीं होगी। जो है ये मैं जो पढ़ा रहा हूं वो आपके ऑथराइज और प्रेस्क्राइब बुक है, उसी से पढ़ा रहा हूं। आप इसी पे देखें, क्योंकि अभी इस बार का एग्जाम ऑब्जेक्टिव है तो कोई ज़्यादा डिटेल में आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। और मैं जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर जनरेट होता है वो मैं आपको यहाँ पे कवर कर रहा हूं। अगर आप इस पे बने रहेंगे तो आपको बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। वेलकम सुजान, जय हिंद। चलिए अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है प्रिंसिपल ऑफ टाइम मैनेजमेंट, समय प्रबंधन के सिद्धांत क्या हैं। इसके बारे में यहाँ पे आपके छह पॉइंट्स दिए हुए हैं, ये आपको पता होना चाहिए। Develop a personal sense of time, समय की एक व्यक्तिगत भावना विकास करनी चाहिए। आपको कोई भी काम को टाइम पे करना चाहिए और इसके लिए आपके अंदर होना चाहिए। अगर आपको बताया गया कि आपके क्लास दो बजे शुरू होंगे तो आप दो बजे उसको अटेंड करें। तो सबसे पहले टाइम की महत्ता जो होती है, टाइम का जो इंपॉर्टेंस है वो आपकी व्यक्तित्व में समाहित होना चाहिए। और खास करके आपको पता होगा कि आप एक ncc कैडेट हैं तो आपने एक चीज ncc में जरूर सीखा होगा कि टाइमिंग का बहुत बड़ा महत्व होता है। अगर आप ड्रिल कर रहे हैं और अगर आपके सारे दोस्तों की टाइमिंग सेम नहीं है तो वो ड्रिल एक भेड़ चाल में बदल जाती है। तो इसी तरह से आपको ये जो ncc है एक सिखाता है कि आपको कैसे पंक्चुअल होना है, हर चीज कैसे टाइम पे करनी है और उस टाइम का क्या महत्व है वो आपको ncc आपको बताता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आइडेंटिफाई लॉन्ग टर्म गोल, दीर्घकालीन लक्ष्य को पहचाने। जैसा कि हमने बोल रखा था पहले, इसके पहले प्रश्न में कि हर आदमी अपना एक लॉन्ग टर्म गोल, एक शॉर्ट टर्म गोल होता है। तो लॉन्ग टर्म गोल आपका एक मेन टारगेट है कि मुझे ये अचीव करना है और उसी को हासिल करने के लिए फिर हम छोटे-छोटे गोल रखते हैं कि अच्छा आज इस चैप्टर को खत्म करेंगे, कल उस चैप्टर को खत्म करेंगे। तो धीरे-धीरे छोटे-छोटे गोल से आप बड़े गोल को हासिल कर सकते हैं। अ, संजीव सर, डेली क्लास होता है? अ, नहीं, अ, डेली क्लास तो मैं नहीं ले पाता हूं। अ, संडे को दो बजे तो फिक्स है ये क्लास। बाकी मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं बुधवार को भी क्लास शुरू करूं। टाइमिंग क्या होगा जिससे कि आप सारे कैडेट्स जो है सब्सक्राइबर उसको अटेंड कर पाएं। अगर आप इस चैट में सजेस्ट करेंगे तो मैं एक और स्लॉट या एक से ज्यादा स्लॉट खोल सकता हूं। तो मैं चाहूंगा कि इस चैट में आप जो भी दिन और टाइमिंग आप सजेस्ट करेंगे तो अकॉर्डिंगली मैं इस चीज को और आगे बढ़ाऊंगा ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो जाए एग्जाम के लिए। और अगले जो नेक्स्ट स्लॉट बनेगा उसमें मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर आपको सॉल्व करवाऊंगा ज्यादा से ज्यादा, ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपके पास एक नोटबुक के अंदर आपके वो रेडीमेड आपके मटेरियल भी आपका रेडी होगा। नेक्स्ट पॉइंट है आपका high return activities, concentrate on high return activity. जिस चीज से सबसे ज्यादा फायदा हो पहले उस पे फोकस करें। जैसा कि मैंने अभी आपको इस ऑनलाइन क्लास में बताया कि पूरे थ्योरी, पूरे ncc exam का जो सबसे ज्यादा आपको वेटेज है, जहां पे सबसे ज्यादा नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, वो है आपका पर्सनालिटी डेवलपमेंट। इसीलिए हमने इस ऑनलाइन क्लास की शुरुआत वहीं पे की। तो हाई रिटर्न एक्टिविटीज, ये आपके लॉन्ग टर्म गोल जो आपने रखा है कि मुझे ncc के एग्जामिनेशन में अच्छे ग्रेडिंग से पास करना है, अल्फा ग्रेडिंग हासिल करना है, तो इसके लिए हमने आपका वर्कआउट कर किया हुआ है और मैं वहीं से शुरू किया हूं जहां से आपको हाई रिटर्न मिलने वाला है। अगर आपने आज दो तीन जो सेशन हमने ऑनलाइन क्लासेस किया, अगर आपने इसको किया तो आप तकरीबन 20 से 25% आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो इसीलिए ये जरूरी है कि आपको पता हो कि आपको पहले कहाँ फोकस करना है, किस चैप्टर पे फोकस करना है, किस चैप्टर से मुझे सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाएंगे। तो वो आपके ncc में A, B और C तीनों सर्टिफिकेट के एग्जामिनेशन में पर्सनालिटी डेवलपमेंट एक ऐसा चैप्टर है जिसमें से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, और इसीलिए जो ऑनलाइन मैंने क्लास है इसी चैप्टर से शुरुआत किया हुआ है। नेक्स्ट है वीकली एंड डेली प्लानिंग। जैसा कि मैंने बता रखा था कि अगर आपको गोल अचीव करना है तो आप अपना एक डेली का शेड्यूल बनाइए, एक अपने 24 घंटे का एक साइकिल बनाइए, उसमें हर काम के लिए अलग-अलग स्लॉट कीजिए और आपका ये प्लान जो होगा डेली होगा कि आज मैं, अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आज फिजिक्स पढ़ूंगा, कल केमिस्ट्री पढ़ूंगा, या सुबह फिजिक्स पढ़ूंगा, दोपहर को केमिस्ट्री पढ़ूंगा, रात को मैथ पढ़ूंगा। तो ये आपको प्लान करना है। और एक जो आपका वीक डे मिलता है संडे, वो आपको पता होना चाहिए कि संडे को मैं इन सब का रिवीजन करूंगा और इसके न्यूमेरिकल्स बनाऊंगा या इसको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करूंगा, और जो भी उसमें से निकलेगा, जो छूट गया हो या जो जिस चीज में मैं पीछे चल रहा हूं उसको कवर करने की कोशिश करूंगा। तो वीक डे जो होता है बेसिकली आपका ओवरऑल एनालिसिस करके आप उसको जो आपने जो छोटा उद्देश्य रखा है, गोल रखा है, उसको आप हासिल करते हैं। इसीलिए जैसे मैंने संडे को रखा हुआ है 2 बजे, ताकि आप संडे को फ्री होते हैं, आपने जो भी टाइम प्लान आपने कर रखा है अपनी पढ़ाई का, जन सोमवार से लेके शनिवार तक, तो चूंकि आपने, मैं ये मान के चल रहा हूं कि आप सोमवार से शनिवार तक आपने अपनी पढ़ाई कर रखी है टाइम मैनेजमेंट के मुताबिक, अपने शेड्यूल के मुताबिक, तो संडे मैंने आपका ये रखा है कि संडे आप रिवीजन कर सकते हैं, देख सकते हैं, और अगर कोई छूट गया होगा तो आप उसको इसमें जोड़ सकते हैं, उसको क्लियर कर सकते हैं। जय हिंद, आपका स्वागत है। आज थोड़ा सा लिंक का प्रॉब्लम हो गया था तो इस वजह से मुझे शिफ्ट करके दूसरे चैनल पे आना पड़ गया। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है और जैसे आप लाइव बटन दबाएंगे उस समय तो जो भी लिंक लाइव होगा वो आपको रेड आइकॉन में दिख जाएगा, उसको आप क्लिक कर लें और उसमें आप शामिल हो जाएं। तो थोड़ी सी ये तकनीकी समस्याएं आती हैं, बट हमारा काम होता है कि हम उस पर वर्कआउट करें और उसका सॉल्यूशन तुरंत निकालें। तो अच्छा है कि आप आ गई हैं, आप इस पे बने रहें। अभी हम अगला प्रश्न लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 है, व्हाट इज ए टीम? टीम क्या है? Two or more people who are interdependent, who share responsibility for outcome, who see themselves and are seen by other as a intact social entity in a larger social systems are called as team. तो ये एक टीम की डिफिनीशन है। इस टीम की डिफिनीशन में जो कीवर्ड है कि टीम दो या दो से ज्यादा लोगों का होगा, एक आदमी का टीम नहीं होगा।
अब दो से अगर ज्यादा हैं तो वो दोनों, दो या दो से अगर ज्यादा है टीम के मेंबर, तो इसका मतलब है कि वो दोनों इंटरडिपेंडेंट होंगे, दोनों जिम्मेदारी को शेयर करेंगे और बाकी लोग जो हैं वो भी उनको देखेंगे कि दोनों मिलके काम कर रहे हैं और उनकी एक जो सामाजिक एंटिटी है वो एक, एक मानी जाती है। तो ये सब टीम का डेफिनेशन का कैचवर्ड है, interdependent, share responsibility, intact social entity. तो ये सब अगर है तब जाके उसको टीम माना जाएगा। एक अच्छा जो टीम होता है वो उसके अंदर जो है हर चीजों का जो आपने गोल सेट किया है, जिस गोल के लिए आपने टीम बनाया है, उस टीम के अंतर्गत उस गोल को हासिल करने के लिए जो भी जरूरी अवयव जो है वो सही मात्रा में उसमें होना चाहिए। Right mix of complementary competency जो है वो होना चाहिए। अगर आपको मालूम है कि मुझे गोल हासिल करना है तो आपको अगर उससे एक्सपर्ट, उस आपके टीम में अगर वो एक्सपर्ट नहीं है तो नेचुरली आपको दिक्कत आएगी। तो टीम होता क्या है कि एक जो गोल आपको हासिल करना है उस गोल के जो भी सीक्वेंस है, जो भी स्टेज है, जो भी स्टेप है, तो आपको मालूम है कि हर स्टेप के लिए हमें अलग-अलग एक्सपर्ट चाहिए। तो आपके टीम में वो अलग-अलग एक्सपर्ट होने चाहिए ताकि आप एज ए टीम मिलके उस गोल को हासिल कर सकें। और सबसे बेस्ट इसका आपको एग्जाम्पल मिलेगा, मैं चाहूंगा कि हमारे सारे ncc कैडेट्स जो हैं वो आर्मी के लिए अप्लाई करें और एसएसबी में उनका सिलेक्शन हो। जब आप ncc में जाते हैं, जो एसएसबी में जो आपका टेस्ट होता है वहां पर आपका टीम को एक टास्क दिया जाएगा और आपको देख, देखोगे ध्यान से तो इस तरह का टास्क होगा जिसमें हर टीम के मेंबर का पार्टिसिपेशन होगा। तो किस तरह से एक अच्छा टीम लीडर अपने पूरे टीम को नेतृत्व करता हुआ, अलग-अलग टास्क देता हुआ उस गोल को अचीव करता है, फिर वही टीम विजयी होता है। तो आपके अंदर जो है टीम का मैंने बता दिया कि टीम क्या होता है, दो और दो से ज्यादा आदमी का होता है, वो इंटरडिपेंडेंट होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी को शेयर करता है, क्योंकि अगर टीम के अंदर कोई बोलता नहीं मैं तो काम नहीं करता, फिर वो टीम सक्सेस नहीं मिलेगा, वो टीम बिखर जाएगी। और उस टीम के अंतर्गत जितने भी हैं वे सब अपने अपने फील्ड के अंदर महारथी होना चाहिए, जो उस गोल को हासिल करने में जरूरी है। उसी चीज को देखिए यहां हिंदी में लिखा गया, टीम क्या है, दो या दो से अधिक लोग जो अन्योन्याश्रित एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट हो और जो परिणामों की साझा जिम्मेदारी लेती हो, चाहे पास हो फेल हो जो भी हो, सक्सेस हो या नहीं हो, तो वो टीम उसके लिए पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है और बाकियों को और खुद को भी वो एक अक्षुण्ण इकाई के तौर पे होती है, एक इंटैक्ट एंटिटी के तौर पे जानी जाती है। तो ये एक बहुत बड़ी जरूरी चीज है टीम के लिए। और टीम को जो लक्ष्य है दिया गया है वो तभी हासिल हो सकता है जब उसमें सही दक्षता वाले लोगों का मिश्रण हो।
अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला जो सत्रह नंबर का प्रश्न है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीम, अलग अलग विभिन्न प्रकार के टीम क्या होता है, किस तरह का होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि टीम का जो वैरायटी है, प्रकार है, वो चार प्रकार की टीम होता है। पहला बोलते हैं फंक्शनल टीम, कार्यात्मक टीम, जो किसी काम के लिए बनाई जाती है, किसी फंक्शन के लिए बनाई जाती है। दूसरा टाइप का जो टीम होता है वो होता है प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम। कोई एक प्रॉब्लम आया, समस्या आई, उसको सुलझाने के लिए आपने टीम बनाई, तो ये हो गया दूसरा प्रकार का टीम। तीसरा होता है cross functional team. Cross functional team का मतलब होता है एक दूसरे पे डिपेंडेंट, कि भाई इस टीम का आउटपुट जो होगा वो दूसरे टीम का इनपुट हो जाएगा। जैसे आपने देखा होगा स्पोर्ट्स के अंदर एक रिले रेस होता है, तो रिले रेस में क्या होता है कि एक जो एथलीट दौड़ता है वो बैटन पास करता है दूसरे को, फिर दूसरा तीसरे को करता है, तो वो एक का आउटपुट दूसरे के लिए इनपुट हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है सेल्फ मैनेज टीम, स्वप्रबंधित टीम, वो टीम जो अपने आप को मैनेज करती है। तो इस तरह से ये आपके चार प्रकार के टीम होते हैं, functional, problem solving, cross functional, self manage. Next जो आपका प्रश्न है वो है अठारह नंबर का, जिसको हम कहते हैं सीवी। जो आपने देखा होगा कि जब आप कहीं पर किसी चीज के लिए आप अप्लाई करते हैं, चाहे आप बेस्ट कैडेट के लिए हो या फिर आप आ, कहीं ओटीए या आईएमए जाने वाला हो, तो अक्सर हाँ बटालियन या कोई भी हो आपसे मांगती है कि आप अपना एक सीवी भेज दें, जिसको कि हम रिज्यूमे भी कहते हैं या कुछ लोग बायोडाटा भी कहते हैं। तो ये जो बेसिकली जो सीवी या रिज्यूमे जो होता है वो आपके एजुकेशनल एंड प्रोफेशनल हिस्ट्री होता है, आपका पूरा डिस्क्रिप्शन होता है। जो एक थर्ड पार्टी जिसके सामने आपकी सीवी या रिज्यूमे रखा हुआ है, वो सिर्फ एक बार अगर उसको देखता है तो आपके बारे में पूरा चीज उसके माइंड में क्लियर हो जाता है। तो इसीलिए जो आपका रिज्यूमे और सीवी है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से बना होना चाहिए, ताकि एक बार पढ़ने पे आपको जो भी जिस चीज के लिए आपने ये भेजा है रिज्यूमे और सीवी, उसमें वो सारी संबंधित जानकारी उपलब्ध होनी चाहिए। अगर आपने पूरी जानकारी नहीं डाला उसमें अच्छे से, तो वो फिर आपका वहां रिजेक्शन हो जाएगा और आपके जगह पे जिन्होंने अच्छे से लिखा होगा अपना रिज्यूमे और सीवी, उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो जनरली हम सीवी जो रिज्यूमे होता है वो जॉब की एप्लीकेशन के लिए देते हैं, या जहां पे हमें बहुत सारे कैडेट्स के बीच में से एक को लेना होता है, तो हम सबका रिज्यूमे मंगा लेते हैं, देखते हैं कि उनमें से किन के क्या क्या पैरामीटर हैं, फिर उसको हम अपने अपने रिक्वायरमेंट जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर देखते हैं, जो मोस्ट सुटेबल होता है फिर उसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इसीलिए जरूरी है कि अपने सीवी और रिज्यूमे में जो है डिटेल्स अच्छे से लिखें, सीक्वेंशियल लिखें, ताकि सामने वाले को वो समझने में, सेलेक्ट करने में आसानी हो। तो ये जो रिज्यूमे और सीवी है वो आपका एजुकेशनल और प्रोफेशनल हिस्ट्री को इंडिकेट करता है और जनरली हम इसको जॉब एप्लीकेशन के लिए तैयार करते हैं।
नेक्स्ट आ जाइए, क्या-क्या पॉइंट्स हैं जो आपको इंटरव्यू देने से पहले आपके दिमाग में होने चाहिए, या किन-किन बातों पे आपको बिंदुओं के ऊपर इंटरव्यू देने से पहले हमें ध्यान रखना चाहिए। अब जब रिज्यूमे हमारे पास या किसी के पास जब रिज्यूमे आता है तो हम क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए मुझे एक या दो या तीन या पांच सेलेक्ट करना है, तो जब हम रिज्यूमे मंगाते हैं, सीवी मंगाते हैं, तो वो हमारे पास बीस, पच्चीस, तीस बहुत सारे संख्या में आ जाता है। तो फिर उसमें से हम शॉर्ट लिस्टिंग करते हैं। तो शॉर्ट लिस्टिंग में जैसे मुझे अगर पांच कैडेट चाहिए तो हम पांच से ज्यादा दस या पंद्रह, दोगुना या तिगुना हम शॉर्ट लिस्टिंग करते हैं बेस्ड ऑन योर रिज्यूमे और सीवी के ऊपर। फिर उसके बाद कि भाई जो रिज्यूमे और सीवी में लिखा है क्या वो सही लिखा है, तो उसको कंफर्म करने के लिए अगला स्टेप आता है आपका जॉब में या कहीं पर भी, वो आता है इंटरव्यू। कि इंटरव्यू में क्या होता है कि उनके सामने आपका सीवी या रिज्यूमे रखा रहता है और फिर वो आपको इंटरव्यू लेते हैं। तो इंटरव्यू में पहला एम होता है कि जो आपने रिज्यूमे सबमिट किया है वो वो वेरीफाई कर लेते हैं कि जो भी रिज्यूमे में कैडेट्स ने लिखा है सही में वो कैडेट के अंदर वो चीजें, क्वालिटी और वो नॉलेज है कि नहीं है। और उसके बाद कुछ एडिशनल चीजें जो रिज्यूमे में नहीं है और उनकी जॉब की रिक्वायरमेंट है या उनकी क्यूआर के लिए चाहिए, वो फिर वहीं ऑन द स्पॉट कैडेट से पूछ के वो उसको अपना पूरा कर लेते हैं। और फिर एक फाइनल स्कोर बनाते हैं कि लेट से पांच अगर कैडेट सेलेक्ट करने हैं, पांच में से हमने तीन गुना पंद्रह बनाया तो पंद्रह के अंदर रिज्यूमे और इंटरव्यू मिला के टोटल मार्क्स निकाले और फिर उसमें से जो बेस्ट कैडेट है टॉप फाइव, फिर हम उनको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि कोई भी जब आप इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं किसी चीज के लिए, चाहे जॉब के लिए या सिलेक्शन के लिए, चाहे बेस्ट कैडेट के लिए, चाहे कोई भी चीज हो, तो क्या-क्या चीजें हैं जो आपको माइंड में ध्यान रखना चाहिए इंटरव्यू में जाने से पहले। तो सबसे पहला है डू योर होमवर्क. आप अपना वर्कआउट जो है, होमवर्क जो है, इंटरव्यू में जाने से पहले कर लें, क्योंकि जब आप होमवर्क करके गए हैं कि भाई क्या पूछ सकता है, कितना डिटेल में जा सकता है, तो उसकी जहां जिस चीज के लिए आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं उसके बारे में थोड़ी जानकारी हासिल कर लें। तो जितना ज्यादा आप नॉलेज और होमवर्क करके जाएंगे उतना ही आप कॉन्फिडेंट होंगे और इंटरव्यू में आप जो जवाब देंगे वो उसी के मुताबिक देंगे। आप उस समय लेफ्ट राइट नहीं देखेंगे, अरे यार ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं, इसके बारे में तो मैंने चेक ही नहीं किया। तो ये जरूरी है कि जिस चीज का आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं उसके बारे में पहले आप थोड़ा होमवर्क कर लें, थोड़ा स्टडी कर लें। इनफैक्ट अभी आपका जो मैं क्लास लेता हूं तो ये क्लास लेने से पहले मैं भी अपना होमवर्क करता हूं, क्योंकि बिना होमवर्क किए हुए कोई भी आदमी कहीं भी, भी कॉन्फिडेंट नहीं हो सकता है। तो आपको वर्कआउट होमवर्क करना चाहिए और जिस चीज के लिए आप जा रहे हैं उससे पहले उससे संबंधित होमवर्क करके वहां बैठे, तो उससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा। आप उनके इंटरव्यू में जो प्रश्न पूछेंगे उसका जवाब आप दृढ़ता से और अच्छे से आप दे सकते हैं। नेक्स्ट है डू सम रिसर्च.
इसी से जुड़ा हुआ है होमवर्क का ये पार्ट है कि जिस चीज़ के लिए आप इंटरव्यू दे जा, देने जा रहे हैं तो आप उसके बारे में थोड़ा सा अपना रिसर्च करके जाएं। आप वो रिसर्च आपके इंटरव्यू देने में काम आएगा। नेक्स्ट है रेपुटेशन। आप अगर इंटरव्यू देने गए हैं तो उसमें क्या होता है कि जो आपका आपका जो रेपुटेशन है, जो आपका इमेज है, वो इंटरव्यूअर को अफेक्ट करता है। तो उसके लिए आप अपना रेपुटेशन को इम्प्रूव करें, अच्छा बनाएं, ताकि जिसको, जैसे मैं बताया, रिज्यूमे को पढ़ते ही वो एक माइंड में अपना रेपुटेशन आपके लिए बना लेता है। तो वो प्लस अगर उससे भी ज़्यादा होगा तो वो आपके स्कूल कॉलेज के जो टीचर हैं उनसे पूछेगा आपके बारे में। तो वो सब मल्टीपल इनपुट्स जो जाते हैं उससे वो उसको डिसीजन लेने में ईजी होता है। तो आपका रेपुटेशन इंटरव्यूअर के सामने भी बने अच्छा, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपने रिसर्च किया हुआ है, होमवर्क किया हुआ है, आपका रिज्यूमे अच्छा से लिखा हुआ है, आपका जो सोशल रेपुटेशन है कॉलेज स्कूल समाज सोसाइटी में वो अच्छा अगर है तो वो इनपुट वहां से भी वो लेते हैं। तो इन सब का आपके इंटरव्यू पे असर पड़ता है। नेक्स्ट है know where you are going. आप जिस चीज़ के लिए इंटरव्यू देने गए हैं वो आपको पता होना चाहिए कि आप कहाँ जा रहे हैं, कहाँ आपको इंटरव्यू देना है। इंटरव्यू देने से एक दिन पहले या दो दिन पहले जाके जगह देख लिए, नहीं तो पता चला कि इंटरव्यू देना है एक लेफ्ट में, आप पहुंच गए राइट वाले किसी और जगह पे, तो आप अगर सही जगह पे नहीं पहुंचे तो नेचुरली आपका इंटरव्यू मिस हो जाएगा। तो जहां पर भी इंटरव्यू देने जाना है वो जगह आपको पता होना चाहिए, जिस बिल्डिंग में जाना है वो बिल्डिंग पता होना चाहिए, अगर किसी रूम या हॉल या कॉन्फ्रेंस हॉल में है उसके नंबर पता होना चाहिए, फ्लोर पता होना चाहिए किस फ्लोर पे है। और इसी से जुड़ा नेक्स्ट पॉइंट है कि कभी भी इंटरव्यू का जो टाइमिंग दिया गया है उससे पांच से पंद्रह मिनट पहले पहुंचे। अब इसी से है next, be prepare when you go for interview, bring extra copies of your resume. जब कभी आप जाते हैं इंटरव्यू देने के लिए तो जो रिज्यूमे और सीवी आपने सबमिट किया हुआ है उसकी कुछ एक्स्ट्रा कॉपी ले लेके जाएं, नोटबुक, आप पेन, ये सब चीज़ें लेके जाएं, क्योंकि हो सकता है कि वो बोलेंगे अच्छा ठीक है आप ये चीज़ ड्रॉ करके दिखाओ या इसके बारे में आप लिख के दिखाओ, तो वो आपकी चीज़ों को वहाँ पर बोल सकते हैं। तो वो आपके पास अगर नोटबुक, पेन, अगर पेपर है तो आप उसको लिख के दे सकते हैं। और रिज्यूमे की एक्स्ट्रा कॉपी इसलिए बताई जाती है कि जब आप इंटरव्यू आपका खत्म होता है तो मान लो इंटरव्यू लेने वाले दो या तीन हैं, तो आप अपना रिज्यूमे की कॉपी उनको बांट सकते हैं, ताकि हर जो इंटरव्यू लेने वाले तीन चार मेंबर हैं, हर मेंबर आपके रिज्यूमे पढ़ के आपको समझ सके और बाद में डिसीजन ले पाए कि क्या आपको बुलाना है कि नहीं बुलाना है। इसी से जुड़ा नेक्स्ट पॉइंट है ड्रेस फॉर सक्सेस। जो आपका टर्नआउट है, आपका जो ड्रेस है वो एक फॉर्मल ड्रेस होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए, क्योंकि जो ड्रेसिंग सेंस है वो आपकी पर्सनालिटी को इंडिकेट करता है। तो आप अगर सुटेबली और अच्छे से ड्रेस्ड होंगे तो आपका इंप्रेशन अच्छा बनेगा। उसी से ड्रेस फॉर सक्सेस का मतलब कि आप प्रॉपरली ड्रेस्ड हो इंटरव्यू जाने से पहले, जिसके अंदर आपके लिखा गया है कि आपके बाल जो हैं वो क्लीन होने चाहिए, प्रॉपरली कट किए हुए होना चाहिए, कंघी किया हुआ होना चाहिए, आपके नाखून वगैरह क्लीन होना चाहिए, आपने कोई परफ्यूम नहीं लगाया हुआ होना चाहिए, ठीक है ना, बहुत मिनिमल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि खूब ढेर सारा परफ्यूम डाल लिया हो। आपके टिथ वगैरह जो है, ब्रश वगैरह है, वो साफ होना चाहिए। और इसी में जो खास करके लिखा गया है, जो बताया गया है कि जो लड़कियां हैं, गर्ल्स हैं, वुमेन्स हैं, उनका क्या ड्रेस होना चाहिए। तो उनका ड्रेस के अंदर वो स्कर्ट भी पहन सकती हैं, बट वो स्कर्ट बहुत ज़्यादा छोटी नहीं होना चाहिए। पैंट पहन सकती हैं, ब्लाउज पहन सकती हैं, ब्लेजर भी पहन सकती हैं। नो एक्सेसिव ज्वेलरी, वो आपको बहुत ज़्यादा मेकअप <coughs> या ज्वेलरी पहन के नहीं जाना है और आपके बाल खुले नहीं होने चाहिए। तो आपको एक फॉर्मल ड्रेस में अच्छे से ड्रेस होके जाना है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जब आपको आईएमए या ओटीए के लिए या कहीं भेजा जाता है तो अक्सर हाँ आपको, अ, शर्ट पैंट और टाई या ब्लेजर जो है वो फॉर्मल ड्रेस में आपको बोला जाता है कि आप फॉर्मल ड्रेस में होके जाएं। उसी तरह से जो मैन हैं, जो मेल हैं, उनको चाहिए कि वो अच्छे से पैंट, कॉलर वाली शर्ट, टाई, उसके बाद ब्लेजर, शूज़ पहने रहें। और अगर जाड़े का दिन हुआ तो वो सूट भी पहन सकते हैं। ऐसा ना हो कि आप इंटरव्यू देने गए हैं और आपने जीन्स पहन लिया है, नीचे आपने हवाई चप्पल डाल रखा है, बाल बिखरे हुए हैं, दाढ़ी बढ़ी हुई है, कंघी आपने किया नहीं है, तो ये आपके पर्सनालिटी को बेसिकली इंडिकेट करता है और ये आपके इंटरव्यू में आपके परफॉर्मेंस को अफेक्ट करता है। तो आप प्रॉपरली ड्रेस्ड होके जाएं इंटरव्यू में, अच्छा ड्रेस होगा तो उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। अब आइए नेक्स्ट और फर्स्ट फेज का जो लास्ट क्वेश्चन है उसके बारे में। ड्यूरिंग इंटरव्यू आपको क्या-क्या चीजें हैं जो ध्यान में रखनी है। अभी तक मैंने जो कवर किया कि इंटरव्यू देने से पहले आपको क्या ध्यान में रखना है, और अभी जो मैं आपको बता रहा हूं कि इंटरव्यू के दौरान जो है आपको क्या-क्या ख्याल रखना है। सबसे पहला है try to remember person's name, call each person's by his और हर नेम। तो जो भी इंटरव्यू लेने वाला है, अगर उसने अपने इंट्रोडक्शन दिया कि I am so and so, मैं फलाना आदमी बोल रहा हूं, मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूं, तो आपको पता होना चाहिए कि उसके नाम क्या है और आप उनको सही तरीके से उनको बुलाएं और एड्रेस करें, कंफ्यूज न रहें, तो ये जरूरी है। साथ ही साथ always focus on person asking the questions. मान लीजिए कि आपको इंटरव्यू लेने वाले तीन चार व्यक्ति हैं, अब ऐसा ना हो कि प्रश्न पूछ रहा हो बीच वाला और आप देख रहे हो दाहिने या बाएं, या आपको लेफ्ट वाला प्रश्न पूछ रहा हो और आप देख रहे हैं राइट वाले को। तो जो भी इंटरव्यूअर आपका प्रश्न पूछ रहा है उसी के ऊपर ध्यान केंद्रित करें। If you don't have any answer to a specific question, respond honestly that you don't know much about that topic. अगर आपको कोई प्रश्न पूछा गया है और आपको वो प्रश्न नहीं आता है तो उसको गलत सलत उत्तर देके सट्टा ना मारे, क्योंकि अगर आपसे वो प्रश्न पूछा है इसका मतलब है कि वो आदमी को उसका प्रश्न का उत्तर मालूम है। और ये भी सत्य है, कटु सत्य है कि हर प्रश्न का उत्तर हर आदमी को नहीं आता है। तो आपको अगर किसी प्रश्न का उत्तर नहीं आता है तो सट्टे ना मारे, आप कह सकते हैं कि हाँ इस प्रश्न का उत्तर मुझे नहीं मालूम है। और अगर वो कहता है कि भैया प्रश्न का उत्तर आपको क्यों नहीं मालूम है, तो नेचुरली हर आदमी का जो इंटरेस्ट होता है उस फील्ड में वो पढ़ता है, उसके बारे में थोड़ी ज़्यादा नॉलेज रखता है। जिस फील्ड में उसको इंटरेस्ट नहीं है, जिसमें उसको एक्सपीरियंस नहीं है, तो वहाँ पर उतना वो डेप्थ में नॉलेज नहीं रखता है। तो आप फर्दर एक्सप्लेन कर सकते हैं कि भाई आप उस प्रश्न का उत्तर क्यों नहीं जानते, तो वो समझता है, वो आपको इस बात को समझ जाएगा कि भाई ठीक है, आपका बैकग्राउंड, आपका सब्जेक्ट, आपकी स्ट्रीम, आप साइंस के हैं, आर्ट्स के हैं, कहाँ के हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली फिर वो आगे समझ। लेकिन गलत ना बोले, क्योंकि गलत प्रश्न का जवाब देने से या सट्टे मारने से वो जान जाता है कि इस आदमी की क्रेडेंशियल जो है सत्यनिष्ठता इसमें नहीं है, ये झूठ कभी भी बोल सकता है, ये कभी भी धोखा दे सकता है। तो जो चीज सत्य है उसको एक्सेप्ट करना है और उसको बताना है और फिर एक्सप्लेन करना है कि आप उसको क्यों नहीं जानते हैं। नेक्स्ट है beware of your tone of voice and your body language. जब भी आप इंटरव्यू देते हैं तो आपकी आवाज और आपका जो बॉडी लैंग्वेज है वो आप उसको करेक्ट रखें, सही रखें। ऐसा ना हो कि आप इंटरव्यू देने गए हैं और पता चला कि आप इंटरव्यू देने वाले से लड़ने वाले टोन में बात कर रहे हैं, या आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो आपका एग्रेसिव है या थ्रेटनिंग भाषा में बात कर रहे हैं, तो नेचुरली आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। तो आपका लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज जो है वो और आपकी जो आवाज़ के उतार चढ़ाव है, जो आपका टोन है, पिच है, वो इंटरव्यू के मुताबिक होना चाहिए और उस आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होना चाहिए। और आपके जो स्ट्रेस या इमोशन है या आपका जो एंगर है वो न बॉडी लैंग्वेज में दिखना चाहिए, न ही आपके वॉइस में दिखना चाहिए। नेक्स्ट है don't try to answer a question immediately. जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा कि कभी-कभी इंटरव्यू लेने वाले का प्रश्न पूछ ही रहा है और वो अभी खत्म भी नहीं किया उसने अपना प्रश्न, तब तक आप बीच में ही तुरंत आंसर दे देते हैं। तो कृपया करके वो ना करें, क्योंकि आपने अगर हो सकता है कि वो प्रश्न पूरा समझ ही नहीं पाए हो और आपका उत्तर गलत हो जाए। तो जो भी प्रश्न वो पूछ रहा है, जो भी क्वेश्चन वो पूछ रहा है, उसको पहले पूरा सुने और उसके बाद आप टाइम लें। अगर थोड़ा सा अपने विचारों को आप एक सीक्वेंस में लाना चाहते हैं तो विचारों को थोड़ा टाइम लेके सीक्वेंस में लाके फिर उसमें आप अपना जवाब दे सकते हैं। Always answer each question honestly. प्रत्येक प्रश्न का उत्तर हमेशा ईमानदारी से दें। ये तो बिल्कुल यूनिवर्सल ट्रुथ है कि जो भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं उनके जो जवाब हैं वो आप बिल्कुल ईमानदारी से दीजिए। आता है तो आप बताएं उनके बारे में, नहीं आता तो आप ऑनेस्टली से कह सकते हैं कि मुझे नहीं आता, फिर आप नेक्स्ट क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। Display good knowledge of the subject. ये बहुत ही जरूरी है कि जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो आप उस सब्जेक्ट का, उस विषय के आप, आपको नॉलेज होना जरूरी है। और अगर आप में नॉलेज है तो आप उसको जरूर प्रदर्शन करें, दिखाएं, डिस्प्ले करें। और इस नॉलेज को दिखाने में कोई लैंग्वेज या किसी किस्म की हिचक नहीं होनी चाहिए। ये जरूरी है कि आपके और इंटरव्यूअर के बीच का जो कम्युनिकेशन है वो बेहतर हो, और at the end of interview ये मन में नहीं होना चाहिए कि मैं ठीक से उसको अपने उस प्रश्न का उत्तर दे नहीं पाया। जितनी आपके अंदर नॉलेज है, ज्ञान है, वो आप उसके मुताबिक बेहतर से बेहतर तरीके में उसको आंसर देने की कोशिश करें। नेक्स्ट है, don't argue if you disagree with opinion in with an interviewer. अगर कोई इंटरव्यू लेने वाला किसी पॉइंट पे, हो सकता है कि आपने कुछ प्रश्न का उत्तर दिया हो, बट इंटरव्यूअर कहता है कि नहीं, I think this should be done like this this this, तो आपसे बिल्कुल वो अपोजिट बोलता हो। तो जब वो अपोजिट बोलता हो तो इंटरव्यू में कभी भी उससे बहसा बहसी, जिसको बोलते हैं ना, आर्गुमेंट ना करें, क्योंकि आर्गुमेंट करने से क्या है, आपका इंटरव्यू में गलत इंप्रेशन बनता है। क्योंकि कभी-कभी इंटरव्यूअर जानबूझ के, जानते हुए भी कि आपने सही जवाब दिया, वो गलत पॉइंट बोलेगा। वो ये देखना चाहता है कि आप लॉजिकली कन्विंस कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, आप एग्रेसिव तो नहीं हो रहे हैं, आप बिल्कुल फोर्सफुली तो नहीं एग्री कराने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये सब चीजें देख, मतलब आपके जो पर्सनालिटी में जो कामनेस, जो गंभीरता है, वो यहाँ पे चेक हो जाता है। और खास करके मैं ये पॉइंट को बताना चाहूँगा कि जो हमारे बिहार झारखंड के जो लड़के हैं, ये थोड़े से आर्गुमेंट में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं, तो कृपया करके इस इंटरव्यू के दरमियान में जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो इन सब चीज़ों से बचें। आप कोई प्रश्न पूछा, आपने उसको जवाब दे देना है। अगर वो जवाब से इंटरव्यूअर डिसएग्री होता है तो वहाँ पे उसको बढ़ाना नहीं है, कन्फ्रंटेशन को बढ़ाना नहीं है, बल्कि ये बोल देना है कि भाई मेरे मुताबिक ये है, बट हो सकता है आपके मुताबिक जो आप बोल रहे हैं वो होगा। तो उससे क्या है कि आपने कन्फ्रंट भी नहीं किया और आपने उसको वहीं पे ब्लॉक करके वो पॉइंट को खत्म कर दिया। नेक्स्ट है, if you have material that would like the interviewer to review, don't hand, do not hand them out. अगर आपके पास कुछ ऐसा चीज है जो आप उसको दिखाना चाहते हो तो आप उसको दिखाएं, लेकिन फिर वापस ले लें, ऐसा ना कि उसी के पास आप छोड़ दें। जैसे आपने कोई प्रोजेक्ट किया है, कोई थीसिस किया है, कहीं कोई आपने आपको अवार्ड मिला हुआ है, सर्टिफिकेट मिला हुआ है, तो वो आप निकाल के दिखा सकते हैं कि मुझे फलाने फलाने इवेंट के अंदर ये ये मिला था प्राइज, या ये मैंने हासिल किया था। इंटरव्यूअर को दिखाएं, दिखाने के बाद फिर वापस लेके अपने पास रख लें, उसके पास न छोड़ें। और सबसे लास्ट में है ये, at the end make certain to certain to express your gratitude. जब लास्ट में जब आपका साक्षात्कार खत्म होने पे जाता है, उस समय आप इंटरव्यू लेने वाले का धन्यवाद और आभार व्यक्त करना ना भूलें। ये एक पॉजिटिव है, जब आप निकलते हैं तो जरूरी है कि आपका इम्पैक्ट उसके ऊपर पॉजिटिव पड़े। तो अंत में जो भी इंटरव्यू लेने वाला है उसको आप अपना आभार व्यक्त करें और उसको आप आ, उसके उसको आप आभार प्रकट करें ताकि वो आपके उसका उसके मन में जो है आपका इमेज अच्छा बने। और अंत में जो है, जो मैंने बोला था पहले भी कि इंटरव्यू लेने वाले जितने भी एक से अगर ज़्यादा व्यक्ति हैं तो आप सबको अपनी रिज्यूमे की एक एडिशनल जो कॉपी आप लेके आए थे वो उनको दे दें। और साथ ही साथ जो है नेक्स्ट पॉइंट है, इंटायर इंटरव्यू के अंदर जो आपका रिस्पॉन्स होना चाहिए वो सिंसियर होना चाहिए, टैक्ट होना चाहिए और हाई डिग्री ऑफ इंटरेस्ट होना चाहिए। आप जब इंटरव्यू के दरमियान में जो भी बातें बोलते हैं वो ईमानदारी से बोले, चतुरता के साथ बोले और आपका जो इंटरेस्ट है वो हाई स्टैंडर्ड का होना चाहिए। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जो भी इंटरव्यू लेने वाला व्यक्ति है उसको आप एक्टिव उसकी उसको सुने उसकी बातों को और उससे कोशिश करें आप जुड़ने की भावनात्मक तौर पे आप, क्योंकि इंटरव्यू लेने वाले का मतलब होता है दो पर्सनालिटी जो है एक दूसरे से इंटरेक्ट करती हैं, कम्युनिकेट करती हैं। जब आप उससे भावनात्मक तौर पे जुड़ जाते हैं तो फिर दोनों आदमी के बीच जो कम्युनिकेशन होता है वो अच्छे तरीके से होता है। जो आप बताना चाहते हैं वो अच्छे तरीके से समझता है, वो जो पूछना चाहता है वो आप अच्छे तरह से समझते हैं। तो ये है एक्टिव लिसनिंग में जो है वो आपको इंगेज करना है, उसके जो आपका टोन होना चाहिए वो इमोशनल होना चाहिए और इंटरव्यूअर से आप इमोशनली अटैच होने की कोशिश करें। उसके बाद लास्ट पॉइंट है most important throughout the entire interview situation, display live pep enthusiasm. आप पूरे साक्षात्कार के दौरान लगना चाहिए कि आपके अंदर फुल ऑफ एनर्जी है, जोश है, आपके अंदर डेडिकेशन है और आपकी जो पर्सनालिटी है उसके जो बेहतर और जो उसके अच्छे चीज हैं वो आप जरूर वहां डेमोन्स्ट्रेट करें, दिखाएं। तो इस तरह से हमने आपको 20 प्रश्न कवर कर लिया और आपका इस यहां पर ए, बी और सी तीनों के जो कॉमन सब्जेक्ट थे वो खत्म हो गया। अब इसके बाद के जो मैं प्रश्न लूंगा वो बी और सी के लिए होगा, तो ए वाले उसको छोड़ सकते हैं। अब आ जाइए हम देखते हैं बी और सी के लिए। अब ये जो आगे का जो प्रश्न है 21 के बाद जो है आगे के प्रश्न, ये सिर्फ बी और सी के लिए एक्सक्लूसिव है, ये ए सर्टिफिकेट के लिए नहीं है। तो ए सर्टिफिकेट वाले यहां से आगे स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट है सेल्फ अवेयरनेस। आपको पता होना चाहिए कि सेल्फ अवेयरनेस क्या होता है, आत्म जागरूकता। उसके अंतर्गत ये तीन पॉइंट्स हैं, perceive self, real self, ideal self. यहां पे मैंने English में और उसके नीचे ये हिंदी लिख रखा है, आप इसको आप पढ़ के समझ सकते हैं। इसमें जितने भी कीवर्ड हैं सेल्फ अवेयरनेस के अंदर, knowing our self and our personality and accepting one self. उसके बाद स्ट्रेंथ, वीकनेस, ये सारी एबिलिटी जो है वो आपकी सेल्फ अवेयरनेस में कंट्रीब्यूट करती हैं। Complete picture about one self, आपको अपने पूरी व्यक्तित्व के बारे में पिक्चर पता होना चाहिए, ये आपका सेल्फ अवेयरनेस कहलाता है। और सेल्फ अवेयरनेस के अंदर मोटा मोटी जो पहलू हैं वो ये तीन है, perceive self, real self and ideal self. उसी चीज को देखिए यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है, आत्म जागरूकता क्या होता है? खुद को और अपने व्यक्तित्व को जा, जानना ही आत्म जागरूकता कहलाता है। स्वयं को खामियों के बावजूद स्वीकार करना भी इसी में शामिल है। अब इस तरह से प्रत्येक व्यक्ति को जो ये तीन पहलू हैं उनको समझना चाहिए। स्वयं का अनुभव, वास्तविक आत्म जैसे हम वास्तव में हैं, सेल्फ रियलाइजेशन जिसको बोलते हैं, और तीसरा है आइडियल सेल्फ, आदर्श आत्मज्ञान, जिस तरह से हम उस क्षेत्र में होना चाहते हैं। तो ये आपके बी और सी के लिए चल रहे हैं अभी ये पॉइंट्स। नेक्स्ट है आपका difference between critical thinking and creative thinking. Critical thinking क्या है? The process of determining the authenticity, accuracy और वैल्यू ऑफ समथिंग। तो ये आपके हो गए क्रिटिकल थिंकिंग। क्रिटिकल थिंकिंग में क्या इन्वॉल्व होता है? लॉजिकल थिंकिंग एंड रीजनिंग। इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो ये है seek reason and alternative, perceive the total situation, change one's view based on evidence. अब इसी को हिंदी में यहां पर लिखा हुआ है आलोचनात्मक सोच क्या होता है? किसी चीज की प्रामाणिकता, सटीकता या मूल्य निर्धारण करने की यह प्रक्रिया है। इसमें तार्किक सोच और तर्क शामिल है। ये जो है उनके अंदर जो उनकी जो क्षमता होती है, क्षमता के हिसाब से कारण और विकल्पों की तलाश, कुल स्थिति को समझना, साक्ष्यों के आधार पर एक विचार बदलो। नेक्स्ट आपका आ जाता है कम्युनिकेशन कितने तरह के होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि कम्युनिकेशन जो होता है वो दो तरह का होता है, एक्टिव कम्युनिकेशन और passive communication. Active communication is more preferable. Active communication में क्या होता है कि दोनों पार्टिसिपेट करते हैं, तो जरूरी है कि आपका दोनों में से एक्टिव कम्युनिकेशन जो है वो मोर प्रेफरेबल है। और ये एक टू वे प्रोसेस है जिसमें फीडबैक भी आपको लिया जाता है ताकि आप बेहतर से बेहतर समझ सकें। आपका जो एक्टिव कम्युनिकेशन है उसको बोलते हैं सक्रिय संचार। नेक्स्ट है आपका व्हाट इज माइंडसेट। माइंडसेट जो होता है वो बेसिकली जो आपके जो क्वालिटी होते हैं इंटेलिजेंस और टैलेंट, उसके बारे में बताता है। आपके जो फिक्स्ड या चेंजेबल जो आपके ट्रेट्स हैं उसके बारे में बताता है। उसके बाद है next what is etiquettes. Etiquettes क्या है? Etiquettes is a code of behaviour. बाकी जो एटिकेट्स की वैरायटीज होती हैं वो आपको यहाँ लिखा हुआ है। ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं कि कौन कौन से एटिकेट्स के पार्ट्स हैं और कौन से नहीं हैं। तो इनमें से कोई तीन सेलेक्ट होगा, social etiquettes, bathroom etiquettes, corporate etiquettes, wedding etiquettes, meeting etiquettes, telephone etiquettes, eating etiquettes, business etiquettes.
इन सब चीज़ों को मैं डिटेल में नहीं बता रहा हूं, जस्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो आप सिर्फ इन पॉइंटों को नोट कर लें और इसी से मैच करता हुआ देखें। हिंदी में इसी चीज को सामाजिक शिष्टाचार, बाथरूम, कॉरपोरेट, शादी, बैठक, टेलीफोन, भोजन, व्यापार, ये सारे शिष्टाचार के वैरायटीज हैं, प्रकार हैं। नेक्स्ट आपका आता है ग्रुप। जो मैंने पहले, इससे पहले मैंने क्या कवर किया था, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीम, और अभी यहां पर है डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रुप। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो ग्रुप होता है वो जनरली आपके ये दो ग्रुप हैं, फ्रेंडशिप ग्रुप, दूसरा है टास्क ग्रुप। टास्क ग्रुप जो है फर्दर उसको हम डिवाइड करते हैं फॉर्मल ग्रुप, इनफॉर्मल ग्रुप और इनफैक्ट, इफेक्टिव ग्रुप। इसको हिंदी में आप कह सकते हैं फ्रेंडशिप ग्रुप को हम बोलते हैं मैत्री समूह, टास्क ग्रुप बोलते हैं कार्य समूह। उसके बाद जो इनके डिपेंड है, फॉर्मल ग्रुप को बोलते हैं औपचारिक समूह, इनफॉर्मल ग्रुप को बोलते हैं अनौपचारिक समूह, इफेक्टिव ग्रुप को बोलते हैं प्रभावी समूह। नेक्स्ट है आपका कैरियर काउंसलिंग। कैरियर काउंसलिंग जो है ये आपको कोई कोचिंग करता है या आपको मेंटरिंग करता है, issue related to an individual career, आपके कैरियर से संबंधित कोई भी कैरियर काउंसलिंग जो करता है, सलाह देता है किसी भी मुद्दे पे, वो आपका कैरियर काउंसलिंग कहलाता है। नेक्स्ट है आपका what is the difference between career counselling and career development. तो कैरियर काउंसलिंग और कैरियर डेवलपमेंट, इन दोनों में क्या फर्क है? तो आपको यहां पर बताया गया हुआ है जो आपका कैरियर काउंसलिंग है इसके अंदर जो है आपको नो एंड अंडरस्टैंड योरसेल्फ, आपको अपने बारे में जानने और समझने में मदद मिलता है। जबकि करियर डेवलपमेंट जो है वो आपको ये डिसाइड करने में मदद करता है कि किस सब्जेक्ट में कहां पे जॉब करना है, कैसे करना है, वो आपका करियर डेवलपमेंट कहलाता है। तो इस तरह से दोनों का अलग-अलग है। करियर काउंसलिंग और करियर डेवलपमेंट को बोलते हैं करियर परामर्श। नेक्स्ट है benefit of career counselling. Career counselling के क्या-क्या फायदे हैं? इसके जो फायदे हैं, help in determining a student's true potential. जो विद्यार्थी या छात्र है इनमें जो उनकी क्षमता है उसको सही तरीके से पहचानने में मदद मिलता है। नेक्स्ट है क्लियर डाउट्स, शंकाओं का निवारण होता है। सपोर्ट्स एंड मोटिवेशन, समर्थन और प्रेरणा मिलता है। गाइडेंस टू स्टूडेंट, छात्रों को इससे मार्गदर्शन मिलता है। नेक्स्ट है आपका पब्लिक स्पीकिंग। पब्लिक स्पीकिंग जो होता है बेसिकली प्रोसेस और act of performing a speech to a live audience. आप किसी भी पब्लिक के सामने जब आप भाषण देते हैं, स्पीच देते हैं, आप चाहे ऐसे बोलते हैं, चाहे डिबेट में भाग लेते हैं, ये सारे आपके पब्लिक स्पीकिंग का एक हिस्सा है जिसमें आप अपने ल-, जो लिसनर होते हैं उनसे फेस टू फेस बात करते हैं, चाहे उसमें वन टू वन भी हो सकता है, चाहे ग्रुप भी हो सकता है।
सार्वजनिक बोलना एक लाइव दर्शकों के लिए भाषण देने की प्रक्रिया या कार्य है। सार्वजनिक बोलना एक व्यक्ति को या श्रोताओं के समूह के सामने औपचारिक तौर पे बोलने को समझा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि हम अपने पब्लिक स्पीकिंग जो स्किल है उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो इसके जो इंप्रूव करने का जो पॉइंट्स हैं वो है, पहला है स्टेज प्रेजेंस। सार्वजनिक बोलने के लिए कौशल में सुधार के लिए निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। सबसे पहला स्टेज पे उपस्थिति। अच्छे सार्वजनिक वक्ता आत्मविश्वास, दोस्ताना, उत्साही और ऊर्जावान दिखाई देते हैं। Good public speakers appear confident, friendly, enthusiastic and energetic. अगर आपका स्टेज पर प्रेजेंस अच्छा होगा तो आप एक अच्छे पब्लिक स्पीकिंग में योगदान दे सकते हैं। नेक्स्ट है वॉइस कंट्रोल। जब आप बोलते हैं तो आपके अपने वॉइस के ऊपर कंट्रोल होना चाहिए। आपका टोन, आपका पिच और आपका वॉल्यूम, इन तीनों पे आपका कंट्रोल होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट आता है बॉडी लैंग्वेज। आप जब स्टेज पे खड़े होके आप जब एड्रेस करते हैं तो आपका जो खड़ा होने का तरीका है, बॉडी लैंग्वेज, वो भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालता है आपके पब्लिक स्पीकिंग में। उसके बाद नेक्स्ट है डिलीवरी। आप जब पब्लिक स्पीकिंग में जिस पॉइंट पे, जिस मुद्दे पे आप अपना डिलीवर कर रहे हैं स्पीच, तो उसमें आपको कैसे बोलना है। स्पीक स्लोली एंड डेलिबरेटली। आप धीरे और डिटेल में विस्तार से बात करें। नेक्स्ट है give the audience time to digest. ऐसा ना हो कि आप जल्दी जल्दी बोल जाएं, सामने वाले को ना समझ में आया ना ही उसको दिमाग के अंदर बिठा पाए। तो उनको जो ऑडियंस है उनको टाइम दीजिए ताकि जो आप बोल रहे हैं वो अपने दिमाग में बिठा सके। केयरफुली आर्टिकुलेट एंड प्रोनाउंस। जो भी आप उच्चारण कर रहे हैं वो सब साफ तरीके से करें और सही तरीके से करें ताकि जो ऑडियंस है उस चीज को समझ सके। अगर आपका उच्चारण स्पष्ट नहीं है, तरीका से ठीक नहीं कर पा रहे हैं, तो समझने वाले जो ऑडियंस है उनको दिक्कत आएगी कि आपने क्या बोला। नेक्स्ट है अवॉइड फिलर साउंड। आ, आ, अच्छा, तो इस तरह के जो शब्द होते हैं इससे अवॉइड करें, क्योंकि ये जो वर्ड होता है ये आपके लैक ऑफ कॉन्फिडेंस को इंडिकेट करता है। तो आप जब कभी स्पीच देते हैं उसकी प्रैक्टिस कर लें और उनमें इस तरह के जो फिलर साउंड्स हैं वो वैसे न जोड़ें। नेक्स्ट है vary the pitch and volume. जब आप स्पीच देते हैं तो जो आपका भाषण है या जो आपका स्पीच है उसके जो टोन है, पिच है और वॉल्यूम है, उनमें उतार चढ़ाव जरूरी है, क्योंकि ऐसा ना लगे कि वो रोबोटिक मशीन की तरह से चालू कर दिया, एक कांस्टेंट पिच और वॉल्यूम में आपने पूरा स्पीच पढ़ के सुना दिया, तो उससे क्या होगा कि आप अपने पब्लिक से या लिसनर से कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। तो कनेक्ट होने के लिए जरूरी है कि पिच और वॉल्यूम में बदलाव हो। इट इज समथिंग लाइक जैसे आप मूवी देखते हैं तो मूवी में जो कहते हैं ना डायलॉग डिलीवरी, तो डायलॉग डिलीवरी अगर इफेक्टिव नहीं होगा तब तक जो सिनेमा देखने वाले जो दर्शक हैं वो उसको नहीं एब्जॉर्ब कर पाएंगे।
तभी आपने देखा होगा कि कोई एक डायलॉग फेमस क्यों होता है, क्योंकि उसका पिच और वॉल्यूम और टोन जो होता है वो इस तरीके से होता है कि वो आपके माइंड में एक लॉन्ग लास्टिंग इंप्रेशन डालता है। नेक्स्ट, ऑडियंस रिलेशन। एक जरूरी है कि आप अपने ऑडियंस के साथ एक ऐसा संबंध बनाएं ताकि ऑडियंस जो है आपके सामने जो खड़ी है वो उसमें समझ सके अच्छे तरह से। तो नेचुरली जैसा ऑडियंस है, आपका भाषा, आपका डिलीवरी, आपका अंदाज उसी से होना चाहिए ताकि जो आप बोल रहे हैं ऑडियंस पूरे अच्छी तरह से उसको एब्जॉर्ब करे। तो इस तरह से आपके पर्सनालिटी डेवलपमेंट चैप्टर खत्म होता है। इसके अंतर्गत जैसा कि मैंने पहले बताया, सी सर्टिफिकेट का मैक्सिमम जो है आपका वेटेज है। ए सर्टिफिकेट में मैंने बताया था 14.3, बी में 18.3, सी में 21.1। तो इस तरह से आपके टोटल ncc के थ्योरी पेपर का जो मैंने अभी ये परसेंट बताया ए, बी और सी का, ये आपने पूरा कवर कर लिया। उम्मीद है कि इससे आपको फायदा मिलेगा। आपने नोट्स बना लिए होंगे, नहीं भी अगर बनाए होंगे तो आप इस चैनल से जुड़ें। इस चैनल में आपको ये वीडियो मिल अवेलेबल होगा, आप इसको देखें और इससे, इससे ही आपके ऑब्जेक्टिव जो पेपर होंगे वो बनेंगे। और आने वाले समय में मैं ऑब्जेक्टिव पेपर भी सॉल्व करवाऊंगा, तो उम्मीद है कि आप इनसे फायदा होंगे। और जो कैडेट्स या जो सब्सक्राइबर इससे नहीं अभी तक जुड़े हैं उनको इससे जोड़ने की कोशिश करें ताकि आप सभी लोग आने वाले एग्जाम में अच्छा से अच्छा स्कोर करें और एक अच्छी ग्रेडिंग के साथ पास हों। जय हिंद।